Hello everyone, welcome to IFAS. Good morning to all of you. कैसे हैं सब लोग? आई होप सब अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और अपना प्रिपरेशंस भी बहुत ही शानदार तरीके से कर रहे होंगे for the Maharashtra SET exams के लिए। तो जल्दी से फटाफट से सब कोई जुड़ जाइए सेशंस में, और जो भी जुड़ चुके हैं अपना प्रेजेंस कमेंट सेक्शन से मार्क करके बताइए कौन कौन यहाँ पे हमारे साथ जुड़ चुके हैं। जल्दी से सबको बताइए। Yes, good morning Ankush Bari, good morning Sachin, good morning Yogesh Pawar, good morning Akanksha Rathi. जल्दी से सबको जुड़ जाइए फटाफट से और जल्दी से बता दीजिए am I audible, am I visible to all of you. आज आपके लिए एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सेशन होने वाला है। ICT के क्वेश्चंस करेंगे, Logical Reasoning के क्वेश्चंस करेंगे और उसके साथ साथ मैं कुछ एक्स्ट्रा क्वेश्चंस लेके आया हूं आपके लिए। वेरियस सेट एग्जाम्स के जो पीवाईक्यूज है उसको भी आज हम डिस्कस करने वाले हैं। और आज का सेशन अगर आपने देख लिया, मतलब आज का सेशन से आपके जो 10 क्वेश्चंस आएंगे, मतलब ICT और जो Logical Reasoning के जो 10 क्वेश्चंस आएंगे वो आपके लिए पूरा का पूरा फिक्स है। मतलब 20 मार्क आज, आज के सेशन से आपके लिए 20 मार्क फिक्स्ड है। तो जल्दी से सबको जुड़ जाइए। देखिए बिल्कुल भी सेशंस को लेट मत होइए, जल्दी जल्दी सेशंस को शेयर कीजिए। और बस हमारे पास 3 दिन बचा है एग्जाम्स के लिए, तो इन 3 दिनों में हमें ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चंस प्रैक्टिस करना है। हम आपके लिए वो क्वेश्चंस भी लेके आ रहे हैं। बस आपको क्या करना है, आना है, बैठे रहना है और अपने साथ कॉपी किताब लेके बैठिए, नोट डाउन करते रहिए, खाना वाना साथ में रखिए एंड डेफिनेटली बहुत ही मजा आने वाला है और बहुत ही शानदार तरीके से सेशन चलने वाला है। क्या बोलते हैं सर?
जी, और इस सेशन के बाद आपको जो है याद रखना है कि मॉक टेस्ट भी, ऑल इंडिया मॉक टेस्ट जो है, फ्री मॉक टेस्ट आज ही है, जो लाइव हो चुका है एट ए एम से सुबह सुबह, राइट?
आज ही ये फ्री मॉक टेस्ट। यस यस, ये क्लास के बाद आपको जाके देना है टेस्ट, याद रखिए।
यस, ऐसा नहीं करना है कि ये क्लास छोड़ के आप टेस्ट देने भाग जाओ, अभी नहीं, अभी नहीं देना था तो पहले ही देना था।
हाँ हाँ, देखिए 8 बजे से शुरू है, रात के 8 बजे तक कभी भी कोई भी समय में दे सकते हैं।
<laughs>
अभी पहले ये क्लासेस को अटेंड कीजिए, क्लासेस से ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चंस को सॉल्व कीजिए, उसके बाद क्लास खत्म होने के बाद ही जाके आपको क्या करना है, टेस्ट देना है मॉक टेस्ट फ्री में। Yes, good morning Varsha, good morning Pooja, good morning Saurabh Jadhav. Yes, जल्दी जल्दी फटाफट से सेशंस को शेयर करेंगे, अपने अपने व्हाट्सएप स्टेटस में लगा लीजिए, अपने फ्रेंड, बॉयफ्रेंड, गर्लफ्रेंड सबके साथ ये सेशन को शेयर कीजिए, अपने फैमिली ग्रुप में भी सेशंस को शेयर कर दीजिए, अपने जितने भी फैमिली फ्रेंड्स हैं, फैमिली मेंबर्स हैं, सबको यहाँ पे लेके आइए। सब बहुत ही मजा आने वाला है। निमोनिक्स के जरिए पढ़ेंगे, कहानी के जरिए पढ़ेंगे एंड डेफिनेटली मैं गारंटी के साथ बता रहा हूं, आज का सेशन अगर आपने देख लिया मतलब महाराष्ट्र सेट में आपका 10 क्वेश्चन फिक्स्ड है। Yes, good morning Meenakshi Pawar. चलिए फटाफट से सेशन को शेयर करेंगे।
चलिए आगे क्या सारे अक्षता पोहोचल्या का सगळ्याकडे? करायची सुरुवात?
मेरे को तो कुछ समझ ही नहीं आया।
<laughs> महाराष्ट्र सेट के स्टूडेंट है सर, मराठी में तो बात करनी ही होगी।
<laughs> यस, देखिए सर यहाँ पे आपके लिए आज जुड़े भी हैं, खास करके मराठी में बात करने के लिए, तो मराठी में भी बात होगा, हिंदी में भी बात होगा, और अगर आपको और कोई लैंग्वेज की फरमाइश है तो वो भी बता सकते हैं, उसमें भी बात करेंगे, अगर अगर मेरे को आता होगा तो।
जी, तमिल में कर सकते हैं सर। <laughs>
Yes, 18 people are there, 18 people are there.
चलिए,
I want 30, at least 30 जन को लेके आइए। 21, 21 हो चुके हैं, 30 जन को लेके आइए जल्दी जल्दी फटाफट से।
यस, 21 हो गए। हाँ,
तब तक मैं सेशन स्टार्ट नहीं करूंगा जब तक मुझे 30 पीपल यहाँ पे नहीं दिखेंगे। Yes, very well done Sadha, Sadha, Sadhana.
इस
Yes,
sir Marathi नहीं आती,
Marathi, मराठी नहीं आती कोई बात नहीं, अब यहाँ पे हिंदी में भी
हिंदी भी मैंने तो हिंदी भी क्वेश्चन इंक्लूड किए हैं। सर ने पूरे मराठी और इंग्लिश में ले लिए हैं, लेकिन मैंने मराठी और हिंदी इंग्लिश तीनों में है।
देखिए। आज का क्वेश्चंस, आज का क्वेश्चंस जो आपको दिखेगा ना यहाँ पे पूरा एग्जाम टाइप होगा, क्योंकि यहाँ पे इंग्लिश के साथ साथ आपको मराठी में भी देखने को मिलेगा।
हाँ,
तो जितने भी आपके जो मराठी फ्रेंड्स हैं उनको बुलाइए, उनको लेके आइए। आज का सेशन बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। ओके, 19 पीपल जुड़ चुके हैं, जल्दी से सेशन को शेयर करेंगे फटाफट।
चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सर स्टूडेंट आते ही जाएंगे, ठीक है।
यस, आते जाएंगे, सेशन को शेयर करते जाएंगे।
हाँ,
और जो भी अभी तक लाइक नहीं किया है लाइक कर दीजिए, नहीं तो पाप लगेगा, और ये पाप गंगा नदी के पानी से भी नहीं धुलेगा, याद रखिए।
यस,
और ये पाप कैसे धुलेगा? आपको 2 बजे तक मेरे साथ यहाँ पे जुड़े रहना है, हमारे साथ जुड़े रहना है, तभी जाके ये पाप धुलेगा।
चल
चलिए आगे बढ़ते हैं। तो आज हम क्या टॉपिक कवर करने वाले हैं, ICT के क्वेश्चंस करेंगे और उसके साथ साथ बहुत सारे मैं Logical Reasoning से क्वेश्चंस करेंगे, टीचिंग रिसर्च के भी मैं क्वेश्चंस लेके आया हूं, खास करके आपके लिए ना भिन्न भिन्न जो सेट एग्जाम्स हुए हैं उसके पीवाईक्यूज लेके आया हूं।
Logical reasoning.
और set exam में सर क्या होता है पता है ना सर, ये सेट वाले बहुत चालाक होते हैं। ये क्या करते हैं ना, गुजरात सेट के क्वेश्चंस को लाके महाराष्ट्र सेट में डाल देंगे, वेस्ट बंगाल सेट का क्वेश्चंस को लाके महाराष्ट्र सेट में डाल देंगे। तो यहां पे मैं आपको वेरियस सेट एग्जाम्स के ही क्वेश्चंस करवाने वाला हूं।
जी जी, शुरू करा सर।
ओके, यस, शुरू करा, एकदम शुरू करा।
हाँ,
तो सेशन को स्टार्ट करने से पहले देखिए, जो भी महाराष्ट्र सेट 2024 को टारगेट कर रहे हैं उनके लिए फ्री में मॉक टेस्ट मिल रहा है यहाँ पे। अब यहाँ पे देखिए, जो भी मैनेजमेंट के स्टूडेंट्स हैं, PAPER1 के स्टूडेंट्स हैं, कंप्यूटर साइंस के स्टूडेंट्स हैं, English, geography, commerce, economics, free में आप मॉक टेस्ट यहाँ पे दे सकते हैं। आज ही के दिन 3 अप्रैल 2024 अभी स्टार्ट हो चुका है। क्लास खत्म होने के बाद आपको जाके मॉक टेस्ट दे देना है। ओके, चलिए, good morning to all of you जो भी यहाँ पे जुड़ते जा रहे हैं। तो पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन में ये रहा। तो देखिए हम थोड़े यस, और ये क्वेश्चंस जो सही करेगा उसको 1 रुपया मिलने वाला है।
पांच हजार के लिए।
अपना अपना गूगल अकाउंट नंबर बता दीजिए, हम भेज देंगे।
हाँ,
चलिए इसका आंसर बताएंगे।
What is the period of learning where no improvement in performance is made?
Yes,
शिकवण्याचा कालावधी कोणता आहे जिथे कामगिरीमध्ये कोणतीही सुधारणा होत नाही?
यहाँ पे देखिए, यहाँ पे आपके लिए मराठी में भी लिखा गया है, तो जो मराठी के मरा-, महाराष्ट्र के एस्पिरेंट्स हैं यहाँ पे आप मराठी में भी पढ़ सकते हैं। पूरा एग्जाम वाला आपको एग्जाम वाला एनवायरनमेंट यहाँ पे मिलेगा। आंसर्स करने का कोशिश कीजिए, इसी प्रकार के क्वेश्चंस, इसी प्रकार के क्वेश्चंस आपको एग्जाम में पूछे जाएंगे। क्विक एवरीवन, फटाफट से, I want everyone to respond और सेशन को शेयर करते जाइए। I want at least 50 students फटाफट से सेशंस को शेयर करेंगे, अपने अपने व्हाट्सएप स्टेटस में लगाइए। जो भी यहाँ पे क्लासेस देख रहे हैं, twenty four, 24 people are there, 24 जन अपने अपने व्हाट्सएप स्टेटस में इस क्लास का लिंक को लगाइए, क्योंकि मैं चेक करूंगा।
जी, एटलीस्ट वन वन फ्रेंड को तो लेके आइए, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए, उनको भी हेल्प हो जाएगी।
यस,
काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट सेशन रहने वाला है आज का।
चलिए आंसर्स आने शुरू हो गए हैं। यहाँ पे कल्पना बोल रहे हैं बी, वर्षा बोल रहे हैं बी, मीनाक्षी बोल रहे हैं बी, आकांक्षा बोल रहे हैं बी, गौरी जोशी बोल रहे हैं बी, सौरभ यादव बोल रहे हैं बी, प्रयाग बोल रहे हैं बी, स्नेहल बोल रहे हैं बी। इतना गलत कोई कैसे हो सकता है? हाँ? इतना गलत कोई कैसे हो सकता है?
ऑलरेडी
इतना गलत कोई कैसे कर सकता है? चलिए, तो क्या लगता है बी के साथ जाए हम? बी में ताला लगा दिया जाए, बी में ताला लगा दिया जाए। चलिए स्मार्ट बोर्ड भाई साहब, बी को ताला लगा दिया जाए। तो B is the right answer for this question, plateau of learning. अब देखिए यहां पे क्या बोल रहा है, अब ऐसा पीरियड ऑफ लर्निंग जहां पे no improvement, no improvement is performance is made. अब जितना भी मेहनत कर रहे हो, जितना भी पढ़ाई कर रहे हो, आपका कोई इंप्रूवमेंट देखने को नहीं मिल रहा है। तो आप कौन से स्टेज में आ चुके हो? प्लेट्यू। ये है प्लेट्यू, आपका ग्रोथ हो ही नहीं रहा है, आप बढ़ ही नहीं रहे हो, बस आप ऐसे ही रह जा रहे हो, फिक्स रह जा रहे हो। तो इसको हम क्या बोलते हैं? प्लेट्यू ऑफ लर्निंग बोल देते हैं। ओके, क्लियर हुआ सभी को? चलिए बहुत जल्दी से हम दूसरे क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। यहां पे इसका एक्सप्लेनेशन लिखा है, लर्निंग प्लेट्यू क्या है। अब ऐसा स्टेज आता है जहां पे आप मानसिक रूप में, फिजिकली, इमोशनली, मेंटली क्या होता है ना, एग्जॉस्ट हो जाते हो। इधर पढ़ाई कर करके एग्जॉस्ट हो जा रहे हो, एग्जाम देते जा रहे हो, देते जा रहे हो, देते जा रहे हो, बंटी तेरा साबुन स्लो है क्या, तो देते जा रहे हो, देते जा रहे हो, देते जा रहे हो और आपका एग्जाम क्लियर ही नहीं हो रहा है।
हाँ,
तो आप क्या बोलोगे, अरे यार मेरे से तो और ये होता ही नहीं है, मैं तो थक गई रे।
हम्म,
तो थकने के बाद, हाँ मैं तो थक गई भाई साहब, तो थकने के बाद आप क्या करते हो, आपका कोई इंप्रूवमेंट देखने को नहीं मिलता है, तो उसको हम बोलते हैं प्लेट्यू ऑफ लर्निंग।
मैं तो थक गई भाई साहब। नहीं,
ओके, हाँ, शिकनाचा पठार।
शिकण्याचा पठार, पठार शिकण्या,
चलिए आपके साथ साथ मैं भी यहाँ पे थोड़ा थोड़ा मराठी सीख लूंगा।
यस,
आगे बढ़ते हैं। अब देखिए बहुत ही शानदार जबरदस्त क्वेश्चन है यहाँ पे। Open learning system का मतलब क्या है?
ओके, चलिए अब Open learning system का मतलब क्या है?
खुली शिक्षण प्रणाली।
सिद्धार्थ सर जरा और फाड़ू बोलिए, <laughs> मजा आ रहा है क्लास में। ओके, अब शब्दों का भी सही उपयोग करना पड़ेगा। अब ये ऐसा नहीं है कि पूरा यहाँ पे हम आ जाएंगे पूरे छपरी लैंग्वेज यूज करने लग जाएंगे, ऐसा नहीं है।
हाँ। छपरी। हाँ, तो फिर फिर आप ही बोलोगे सर छपरी, हार्दिक पांड्या के जैसे।
हमें थोड़ा अब ऐसा नहीं, हाँ अब ऐसा नहीं होगा कि लास्ट में क्लास खत्म होने के बाद आप बोलोगे कि ये तो छपरी वाले थे यहाँ पे।
हाँ
चलिए, Open learning system का मतलब क्या है? सर साइड हो जाइए थोड़ा ताकि बच्चे देख ले।
हाँ,
Open learning system का मतलब क्या होता है? जल्दी से आंसर करेंगे। यस क्विक एवरीवन। तीस जन हो चुके हैं, तीस जन हो चुके हैं, जल्दी से सेशंस को लेके चलिए। पचास, पचास, सौ, सौ बच्चों को लेके आइए जल्दी से, quick quick everyone. Good morning Kajal, ज्यादा लेट नहीं हो आप, सिर्फ नौ मिनट लेट हो। अब ये क्वेश्चन अगर नहीं कर पाए तो कुछ नहीं करना है, अपना अपना पैसा मैं ट्रांसफर कर दे रहा हूं और बोलना हम तो फकीर आदमी है, झोला लेके चल पड़ेंगे जी। और कहां चलोगे? झोला लेके हिमालय के तरफ।
हिमालय।
Open learning system का मतलब क्या है? Students can take up any number of programs at a time, student can't can not join a program at any time, student can join any program at any time, student can appear in exam at any time. काश ये होता नहीं, हमारे बच्चे तो बहुत होशियार है, हम तो दस मिनट लेट आते, पंद्रह मिनट लेट आते हैं, जैसे अभी यहाँ पे लेट आ रहे हो, ये तो होगा नहीं, ये तो होगा नहीं।
हाँ
अब देखिए Open learning system का मतलब क्या है? स्टूडेंट कभी भी कोई भी समय में किसी भी प्रोग्राम को ज्वाइन कर सकते हैं। ओके, आपको फ्लेक्सिबल है, जैसे होता है ना बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड, हाँ ठीक है एक से ब्रेकअप हो गया तो क्या है, लाइन में और भी है, लाइन में और भी है, तो वही है ओपन, खुले विचार वाले इंसान, खुले विचार वाले इंसान। ओके, तो option number C is the right answer for this question. Okay, चलिए फटाफट से नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अब देखिए यहां पे Open learning system का मतलब क्या है? फ्लेक्सिबल। जैसे आप अपने जिंदगी में फ्लेक्सिबल हो ना, इसी तरीके से, इसी तरीके से यहां पे Open learning system का मतलब ही यही होता है कि फ्लेक्सिबल होता है। ओके, और यहां पे आप अपने हिसाब से, आप अपने हिसाब से पढ़ाई कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, जल्दी से आंसर बताएंगे, जल्दी से, जितना जल्दी जल्दी आंसर्स करेंगे उतना ही ज्यादा से ज्यादा हम क्वेश्चन सॉल्व करने का कोशिश करेंगे। यस, गर्दा मचा दो, गर्दा मचा दो, हल्ला बोल,
आपको गर्दा मचाना है कमेंट करके,
कमेंट करके कमेंट में आग लगा दो, पड़ोसी के घर में आग लगाना नहीं है, कमेंट सेक्शन में आग लगाना है।
आग लगा दो, आग लगा दो।
चलिए, A traditional teaching support system include what? Smart board, digital board, white board, 3D model. इसी प्रकार के सवाल आपको एग्जाम में पूछे जाएंगे आपके सेट एग्जाम्स में। ओके, इसी तरीके सा लफ्फू सा सवाल पूछा जाएगा।
क्या है ये क्वेश्चन? लफू सा तो है, आप भी एग्जाम हॉल में यही बोलोगे, क्या है ये क्वेश्चन, लफ्फू सा तो है। तो लफ्फू वाले सवाल को क्या करना है, जल्दी जल्दी आंसर्स करना है और झोला लेके चल पड़ना है। चलिए, ट्रेडिशनल टीचिंग सपोर्ट सिस्टम, पुराने पुराने टीचिंग सिस्टम में क्या होता था, एक व्हाइट बोर्ड होता था, ओके, टीचर आता था, डस्टर लेके आता था, चौक लेके आता था, ऐसे लिखता था यहाँ पे और उसी डस्टर से उसी चौक से फेंक के मारता था। ओके, तो ये है आपका traditional teaching support system. Clear है सभी को? चलिए 35 पीपल ज्वाइन कर चुके हैं, फटाफट से इस सेशंस को अपने जितने भी फ्रेंड्स हैं उनके साथ शेयर करो, क्विक एवरीवन। <clears throat> आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अब देखो सीबीसीएस क्वेश्चन दिया है, सीबीसीएस। मेरे प्यारे महान आत्माओं, आपको क्या करना है, सीबीसीएस का फुल फॉर्म याद रख के जाना है। डायरेक्ट क्वेश्चन आएंगे, फुल फॉर्म क्या है सीबीसीएस का? सीबीसीएस का फुल फॉर्म क्या है? Choice based credit system. अब ये जो चॉइस बेस्ड क्रेडिट सिस्टम होता है इसको क्या बोलते हैं? Teacher centric approach, student centric approach, both A and B, subject centric approach. Okay, अब आपके पास चॉइस है, आप किसी को भी चूज कर सकते हो, ये नहीं तो और कोई, ये नहीं तो और दूसरा कोई, तू नहीं तो और कोई, तो वही है।
हम्म, तू नहीं तो और कोई।
चॉइस बेस्ड क्रेडिट सिस्टम क्या है? चॉइस बेस्ड क्रेडिट सिस्टम क्या है? चुनने का मौका मिल रहा है, स्वयंवर रचाया जा रहा है, आप स्वयंवर में किसी को भी चूज कर सकते हो।
हम्म,
तो अगर आप स्वयंवर में किसी को भी चूज कर सकते हो तो वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। अगर वो आपके ऊपर डिपेंड करता है तो ये हो जाता है आपका स्टूडेंट सेंट्रिक अप्रोच, क्योंकि स्टूडेंट्स के ऊपर अप्रोच है। समझ रहे कि नहीं? It's like love marriage, mummy papa जोर जबरदस्ती नहीं कर रहे हैं, मम्मी पापा यहाँ पे नहीं बोल रहे कि नहीं तेरे को तो इसी लड़की से शादी करना है, इसी लड़के से शादी करना है। ये आपके ऊपर फ्लेक्सिबिलिटी है भाई, हम अपने मालिक खुद हैं, हमें जो पसंद है हम उसी को चुनेंगे। तो that is called a student centric approach. अब स्टूडेंट सेंट्रिक अप्रोच में होता क्या है? देखिए स्टूडेंट सेंट्रिक अप्रोच में बच्चे खुद से पढ़ाई करते हैं। ओके, अब ऐसा नहीं कि वहां पे उन, वो बैठे रहते हैं, कोई आएगा चम्मच लेके और स्पून फीड कर देगा, नहीं, बोलेंगे अपना भगवान हम खुद ही हैं। वो क्या डायलॉग है सर?
कभी कभी लगता है आप ही भगवान है।
हाँ, कभी कभी लगता है अपुनी ही भगवान है, तो अपुनी ही भगवान बन जाता है स्टूडेंट्स और खुद ही पढ़ाई करता है।
हाँ।
ओके, चलिए फटाफट से इसका आंसर बताइए, quick everyone.
Which of the following committees or commissions in their report recommended that science education and research should be, uh, should receive high priority to accelerate the national economy? किसने बताया था?
चलिए, जाना पहचाना लग रहा होगा, जाना पहचाना लग रहा होगा क्वेश्चन, क्विक एवरीवन, साइड हो जाइए सर थोड़ा।
हाँ, किसने बताया? हाँ जी, मराठीमध्ये पण वाचून घ्या. खालीलपैकी कोणत्या समित्या किंवा आयोगांनी त्यांच्या अहवालात राष्ट्रीय अर्थव्यवस्थेला गती देण्यासाठी विज्ञान शिक्षण आणि संशोधनाला उच्च प्राधान्य देण्यासाठी देण्याची शिफारस केली होती? चला,
और देखिए क्लास को बीच में कोई छोड़ के जाएगा नहीं। ओके ओके, कसम वसम तो मैं लगाऊंगा नहीं, प्यार का कसम लगा दूंगा, प्यार का, प्यार का कसम लगाऊंगा, पढ़ाई का कसम तो लगाऊंगा नहीं, प्यार का कसम है कोई अगर बीच में क्लास छोड़ के जाएगा।
नहीं जाएंगे सर. हाँ. <laughs> वो लगा सकते हैं. हाँ,
ओके चलिए, तो what will the answer for this question? चलिए आंसर्स आने शुरू हो गए। पूजा डी बता रहे हैं, वर्षा डी बता रहे हैं, सुरेखा डी बता रहे हैं, आकांक्षा डी बता रहे हैं, केमिस्ट्री हब डी बता रहे हैं, के टू डी बता बी बता रहे हैं, ओके प्रयाग डी बता रहे हैं, काजल डी बता रहे हैं। बहुत बढ़िया। तो करेक्ट आंसर क्या है? कोठारी कमीशन। याद रखिए कोठारी कमीशन, कोर्ट कचेरी वाला कमीशन जो हमने पढ़ा था, कोर्ट कचेरी वाला कमीशन 1964 में आया था। यहां पे कोठारी कमीशन में कॉपी में लिख लीजिए, साइंस के ऊपर बहुत ज्यादा फोकस किया गया था, साइंटिफिक एजुकेशन के ऊपर बहुत ज्यादा फोकस किया गया था। किसके ऊपर? साइंटिफिक एजुकेशन। याद रखिए, डायरेक्ट सवाल पूछे जाएंगे आपको एग्जाम में। ओके यस, क्लास के बीच में अगर कोई छोड़ के जाएगा ना, ब्रेकअप हो जाएगा, पहले ही बता दे रहा हूं मैं। हाँ, पैसा सिंह कोठारी, दौलत सिंह कोठारी, और इसके पास बहुत ही ज्यादा पैसा था। कैसे याद करवाने का तरीका बताया था, इसके पास बहुत ज्यादा पैसा था जो कि हर जगह में यूज कर रहा था, स्कूल से लेके Higher education तक, यूनिवर्सिटी लेवल तक पैसा ही पैसा खर्चा करता था।
बहुत सारा स्कूल लेवल से हाई, हाँ हायर. यस,
ओके चलिए, दौलत सिंह कोठारी।
दौलत सिंह कोठारी.
अब देखिए आप सबके लिए एक बहुत बड़ा सरप्राइज है, जो भी यहाँ पे महाराष्ट्र सेट के एस्पिरेंट्स हैं, 6 घंटा लगातार महा मैराथन होने वाला है, जहां पे हम प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस PAPER1 के एक ही क्लास मध्य खत्म करने वाले हैं।
हम्म, एक ही क्लास मध्ये बघा.
एक ही क्लास मध्य मतलब 6 घंटे में आपका पूरा का पूरा PAPER1 का जितना भी स्टार्टिंग से लेके एंड तक जितने भी पीवाईक्यूज पूछे गए हैं महाराष्ट्र सेट में, पूरा का पूरा करवा दिया जाएगा। अगर सर एक बच्चा ने अभी तक कुछ भी पढ़ाई नहीं की है, अगर ये 6 दिन भी हमारा क्लासेस को अटेंड करता है, फ्री का मॉक टेस्ट लगाता है, IFAS का टेस्ट सीरीज परचेज करता है, मैं गारंटी के साथ बता रहा हूं सर 50 में से 50 क्वेश्चन राइट करके आओगे।
हम्म, हाँ,
और ये आप 7 तारीख का जो एग्जाम है दे के आने के बाद यहीं पे ही आप मुझे बताओगे सर आपने जो जो जैसे जैसे पढ़ाया था डायरेक्ट क्वेश्चन आया था।
फोड़ के आएंगे जी,
6 तारीख को है, 6 तारीख को 6 बजे आपको, आपको 9 बजे से जुड़ना है, ज्यादा समय नहीं लेंगे हम आपका, 9 से जुड़ना है आपको, 6 घंटे के लिए, 6 आवर्स के लिए आपको जुड़ना है, 6 आवर्स के लिए जुड़ना है।
लास्ट मोमेंट में.
ओके, बहुत ही मजा आने वाला है, सबको जुड़ना है वहां पे, सबको जुड़ना है।
यस,
और अगर आपने अभी तक प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पढ़ा नहीं है तो वहां पे भी आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस लगा सकते हो, क्योंकि पीवाईक्यूज बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है। यस
हमारे स्टार फैकल्टीज भी आ चुके हैं।
अरे सर क्या
चल रहा है।
और यहाँ पे हमारे star faculty from computer science mister Chandan Kumar Jaiswal यहाँ पे जुड़ चुके हैं <laughs> आपको थोड़ा सा मोटिवेट करने के लिए।
yes.
और गाइस कैसे चल रहा है? मजे आ रही है? एकदम धुआँ धुआँ कर देना आज।
जी।
आज तो तीसरा डे है ना हमारा।
हाँ सर।
सो ऑब्वियसली बच्चे को तो पूरे मज, सारे के सारे को खूब मजे आ रहे।
सर आप लेके नहीं आ रहे हैं, बच्चे नहीं आ रहे हैं आज, रोज तो होते हैं,
अरे अरे
कसम वसम लगाइए सर।
अरे कसम तो मैंने शुरू में दे दिया है, कसम है आपको अपने एक्स करंट बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड की, एज वेल कसम है आपको महाराष्ट्र सेट और UGC NET exam की, जो कोई यहाँ से छोड़ के गया तो किन्हीं को नहीं जाने हैं।
यस, खूब क्या
ए, थर्टी फोर क्यों दिख रहे हैं सर? ये क्या है?
ये वही तो मैं सोच रहा हूँ सर, थर्टी फोर ही क्यों दिख रहे हैं यहाँ पे आज?
ये क्या है गाइस थर्टी फोर?
हम तो सोच रहे थे सर हंड्रेड आएँगे, हंड्रेड प्लस आ जाएँगे।
अरे फिर हमारे मेहनत का क्या फायदा सर? इतना मेहनत करने का क्या फायदा?
यस, इतना मेहनत, देखिए हम आपके लिए मेहनत कर रहे हैं तो थोड़ा सा
Very good morning to guys. हमें मिनिमम कम से कम सेवेंटी प्लस चाहिए हमें।
सेवेंटी प्लस लेके आइए, बहुत मजा आने वाला है, बहुत ही मजा आने वाला है। तो सेवेंटी प्लस क्रॉस करना है हमें कैसे भी करके।
अरे mh set में सर हर एक साल कितने लोग क्वालिफाई होते हैं?
बहुत सारे होते हैं सर।
तो क्या यहाँ पर थर्टी थर्टी थ्री लोग क्वालिफाई होने वाले हैं?
अब क्योंकि यहाँ पे mh set में जो है सर, UGC NET के भी स्टूडेंट होते हैं और CSIR NET वाले भी स्टूडेंट होते हैं।
तो तो फिर ये
नहीं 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 sir, thirty five, thirty five students are going to qualify sir.
हाँ ये तो हो जाएँगे,
ओनली थर्टी फाइव? नहीं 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 भाई, अरे हमें सौ प्लस चाहिए, हमें
Thirty five है, और भी बढ़ाइए, देखते हैं सर। यस,
वो कसम भूल गए हैं।
सौ प्लस चाहिए बच्चों को। यहाँ पे सौ प्लस को क्वालिफाई कराने हैं हमें सेट का।
यस, सब टीचर्स को लाओ सर, तो सब टीचर्स सिक्स ऑफ अप्रैल को आएँगे, जो कि सारे ही मिलकर आपको पढ़ाने वाले हैं, जिसका जिसका मतलब स्पेसिफिक सब्जेक्ट है।
हाँ हाँ।
जैसे कि अब हमारे चंदन सर है, ये तो सारे ही सब्जेक्ट पढ़ा देते हैं, लेकिन जैसे ICT हो गया, लॉजिकल, हाँ
ये हमारे फाइव स्टार चॉकलेट है, ओके, ये हमारे फाइव स्टार फैकल्टी नहीं है, ये फाइव स्टार चॉकलेट है।
<laughs> अरे
यस, IFAS के फाइव स्टार चॉकलेट है ये, ठीक है।
अरे अरे
और जैसे कि, अ, सिद्धार्थ सर हो गए, ये Logical Reasoning लेते हैं।
वो कसम भूल गए। काजल कसम कैसे भूल सकते हो आप?
हाँ सर,
कसम नहीं, अगेन कसम है आपको mh set और UGC NET की, एज वेल आपके ex as well the current boyfriend girlfriend की, किसी को छोड़ के नहीं जाने यहाँ पे।
मीनाक्षी कुठून आहेस तू? चलिए सर,
ठीक है सर।
चलिए आगे बढ़ते हैं।
ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं।
अब नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन में आने वाला है ICT से, ओके।
यस,
तो ये क्वेश्चंस आपको दिख रहा होगा यहाँ पे। तो पहले क्वेश्चंस का आंसर्स कीजिए, फिर उसके बाद यहाँ पे आपको एक्सप्लेन किया जाएगा यहाँ पे। चलिए जल्दी से इसका आंसर बताइए, क्विक एवरीवन, एक मिनट के अंदर कोशिश कीजिए सारे के सारे आंसर सॉल्व करने का, एक मिनट के अंदर, क्विक एवरीवन, एक मिनट के अंदर, quick everyone. Dash is a
बहुत बहुत नमस्कार Mansi ji.
Dash is a computer program that can invade computer and perform a variety of functions ranging from annoying, annoying, तुम आजकल मुझे बहुत सताने लगे हो, तो annoying से लेके popping up message जैसे joke to dangerous that is deleting files। तो क्या इसको क्या बोलते हैं? Computer virus, antivirus, MS Word या फिर MS Access?
मॉक टेस्ट दिया आपने, बहुत बढ़िया। देखिए जिन्होंने जो भी मॉक टेस्ट अभी तक नहीं दिए हैं, जल्दी से आपको क्लास खत्म होने के बाद जाना है, मॉक टेस्ट आपको देना है। ओके, सबको जो भी महाराष्ट्र सेट के एस्पिरेंट्स हैं, UGC NET के एस्पिरेंट्स हैं, एमपी सेट के एस्पिरेंट्स हैं, या फिर कोई भी सेट एग्जाम्स के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं, आपके लिए देखिए फ्री में भी मॉक टेस्ट है, तो फ्री का मॉक टेस्ट सभी को जाके ऐप में लगाना है। ओके, चलिए, what will the answer for this question?
So Sachin ji, आपका एक्सपीरियंस बताइए कैसा रहा, मतलब जो आपने टेस्ट दिया है मॉक टेस्ट, आपको अच्छा लगा, लेवल अच्छा था, कैसा रहा एक्सपीरियंस भी बताइए, और पॉजिटिव फीडबैक मतलब ये दीजिएगा, मतलब आपको अगर गलत लगता है कुछ, सर क्वेश्चन गलत थे ऐसा, तो वो भी बताइए, ठीक है, हम इम्प्रूवमेंट करेंगे उसमें।
गलत तो हो ही नहीं सकता सर।
यस, क्योंकि हमने बनाया है <laughs> और हम कभी गलत हो ही नहीं सकते हैं।
यस, ना होने देंगे किसी को।
हाँ जी,
चलिए ए आंसर आ रहे हैं यहाँ पे।
हेलो, सारों के ही ये आंसर है, कोई और यहाँ पे डाइवर्सिटी नहीं है क्या सर?
चलिए सेशन को शेयर कीजिए।
डाइवर्सिटी ज्यादा नहीं दिख रही है सर।
कैसे दिखेंगे सर?
मॉक टेस्ट प्रोसेस बताओ। आ, सर विकू तुम्ही, सॉरी विकू, आप अगर कंप्यूटर साइंस के चैनल पे जाकर चेक करेंगे तो वहां पे मैंने प्रोसेस भी डाला हुआ है कि कैसे आपको वहां तक जाना है सर, मॉक टेस्ट तक, या फिर PAPER1 पे भी होगा, ठीक है। PAPER1 के चैनल पे भी एक वीडियो बनाकर डाला हुआ है, 9 मिनट का वीडियो है, वो जरूर चेक कर लेना, ठीक है, बड़ा मजा आएगा। ओके, बड़ा मजा आया, बढ़िया था सर। चलिए, मैंने भी लगाया सर मॉक टेस्ट। ओके, तो क्या आंसर होगा? सारों का ही ये है, करेक्ट आंसर है। चलिए आगे बढ़ते हैं। कंप्यूटर वायरस, यस, उसी के बारे में बात हो रही है सर कि आज 3 तारीख है, आज सेट के लिए, यस यस यस, वही उसी के बारे में बात हो रही है।
आज तो, आज तो हमारा, आज तो हमारा ऑलरेडी मॉक टेस्ट लाइव है ना,
ये दूसरा क्वेश्चन है, Multimedia comprises of, Multimedia में शामिल है, क्या क्या होते हैं Multimedia में, क्या क्या शामिल होते हैं बताओ जी।
जो मिस
मीनाक्षी जी तुमचं कसं राहिलं अनुभव? मॉक टेस्ट चांगली राहिली? किसी का डी है, किसी का ए है, और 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 स्नेहल, सौरभ, मोनिका, मीनाक्षी, गौरी, पूजा, कल्पना, केमिस्ट्री, ओंकार, Shubhangi, Varsha, text, audio and video, very good, very good. सारों का ही करेक्ट आंसर आ रहे हैं, सारे फटाफट से आंसर करना है, ठीक है, क्योंकि हम जल्द से जल्द आगे बढ़ सके। सारों का ही करेक्ट आंसर है।
अरे तो यहाँ पर गलत कैसे हो सकता है, यहाँ सारे लोग इंटेलिजेंट महारथी लोग बैठे हैं हमारे,
यस यस सर, टीचर ही इंटेलिजेंट होंगे तो स्टूडेंट तो इंटेलिजेंट होंगे ही होंगे।
तो वही ना, क्वेश्चन कैसे गलत होगा?
यस, आ गए सारे के आंसर।
सब के सब हमारे फ्यूचर महाराष्ट्र सेट के मतलब
मस्त राहिला सर, खूप एक्झामसाठी मदत होणार आहे मला। ओके, सचिन जी म-, अ, सचिन जी बोल रहे हैं कि मस्त रहा सर एग्जाम, मॉक टेस्ट जो दिया है और एग्जाम में काफी ज्यादा हेल्प भी होने वाली है उनके।
मतलब क्या होता है सी मॉक टेस्ट क्यों सर, और टेस्ट सीरीज कौन लगाएगा?
टेस्ट सीरीज भी है, हाँ, एक रुपए में आपको टेस्ट सीरीज भी दिया जा रहा है।
टेस्ट सीरीज सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है गाइस। वन रुपी में आपको टेस्ट सीरीज मिल रहा है।
यस,
अभी आपका आज कितना तीन है ना, सात को एग्जाम है, हमारे पास फोर डे थ्री डे टाइम है, तो आप कम से कम उसको लगाइए दो तीन, आपको अच्छा एक्सपीरियंस मिलेगा वहाँ पे।
हाँ, यस यस यस, ओके मीनाक्षी जी, मीनाक्षी जी का भी आंसर, अ, आ, मतलब उन्होंने भी मॉक टेस्ट लगाया है, उनको भी काफी अच्छा अनुभव रहा है। तो आंसर आपका सारों का करेक्ट है, ठीक है। टेक्स्ट, ऑडियो एंड वीडियो, किसी ने जो है यहाँ पे ए बोला था, तो Multimedia में आपका सिर्फ टेक्स्ट और ऑडियो नहीं होता है, तो वहां पे वीडियो भी होता है, ठीक है, Multimedia में पता है ना आपको।
अब देखिए, अगर आपको Multimedia जो है ना, बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे भी होते हैं जो कि जिनको ICT के बारे में कम ज्ञान होता है, तो शुद्ध देसी भाषा में मैं आपको बता देता हूँ, इंस्टाग्राम चलाते हो, व्हाट्सएप चलाते हो, और वो क्या है, वो सब क्या है, Multimedia ही है ना।
सब हमारा Multimedia, Multimedia.
अगर भूल जाओगे कि Multimedia का Multimedia क्या होता है, तो याद रखो जब व्हाट्सएप चलाते हो सहेली सहेलियों के साथ बात करने के लिए, तो वो Multimedia ही यूज कर रहे हो आप यहाँ पे।
अरे सर अभी क्या है, हम लोग पढ़ा रहे हैं, ये लोग हमें वॉच कर रहे हैं, तो यहाँ पे हमारे साउंड को भी सुन रहे हैं, वीडियो भी देख रहे हैं, text भी देख रहे हैं, ये भी तो एक Multimedia है हमारा, रियल एग्जाम्पल है।
हाँ यस, तो this is this is this is also a type of, यस, ये भी आपका Multimedia ही हो रहा है।
<laughs>
चलिए अब देखिए यहाँ पे जो भी UGC NET exams को टारगेट कर रहे हैं, UGC NET exams को टारगेट कर रहे हैं, आपके लिए एक्सक्लूसिव कोर्सेस अवेलेबल है, recorded courses, test series, paper 1। अब देखिए यहाँ पे आपका set exam क्लियर हो जाने से शांत बैठ नहीं जाना है, आपको टारगेट करना है जून एग्जाम्स को, क्योंकि ये तो बड़ा भाई है ना भाई, ये तो बड़े मियाँ है, छोटे मियाँ को खत्म करने के बाद बड़े मियाँ को भी चलना है, तो बड़े मियाँ को भी, बड़े मियाँ को भी आपको पढ़ना है।
नहीं सर
UGC NET के लिए रिकॉर्डेड कोर्सेस है, टेस्ट सीरीज है, PAPER1 का लाइव बैचेस चल रहा है, फ्लैट 30% ऑफ चल रहा है, आपको प्रोमो कोड यूज करना है IFS 30। ओके चलिए आगे बढ़ते हैं। यस, mh set टारगेट करो, mh set के बाद, mh set के बाद आपको टारगेट करना है UGC NET. Okay, mh set clear करने के बाद आपको UGC NET को भी खत्म करना है, क्लियर करना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है, लिस्ट 1 को लिस्ट 2 के साथ मैच करना है। लफ्फू सा सवाल है, एकदम लफ्फू सा सवाल है। Web browser, operating system, secondary memory, application software क्या होता है? जी
बताओ भाई।
इसमें अगर गलत कर दिया ना तो फिर तो गलत है, फिर तो
देखिए डायरेक्ट क्वेश्चन आएगा यहाँ से, मैं लिख के दे रहा हूँ, डायरेक्ट सवाल पूछे जाएंगे यहाँ से, तो बिल्कुल भी मतलब लाइटली मत लो। एक भी क्वेश्चन आपके लिए आपका जिंदगी बना सकता है, ये हमेशा याद रखो।
यस
ओके, एक एक क्वेश्चन आपका जिंदगी बना सकता है, क्या पता यही क्वेश्चन आपको एग्जाम में डायरेक्ट पूछ लिया जाएगा। तो इसी के लिए ना कभी भी अगर गलत हो रहे हैं तो सेशंस को बीच में छोड़ के जाना नहीं है। ओके, क्या पता नेक्स्ट आपके जो 20 क्वेश्चंस 25 क्वेश्चंस आएंगे, क्या पता वो सारे के सारे राइट हो जाए। तो इसी के लिए ना कभी भी अगर क्वेश्चंस गलत हो रहे हैं एग्जाम के टाइम में या फिर मॉक टेस्ट लगा रहे हो तो डिमोटिवेशन नहीं होना है, डिमोटिवेटेड नहीं होना है, डेफिनेटली आपके बाकी के क्वेश्चन सही होंगे।
जी।
ओके, चलिए आगे बताइए।
जी।
अरे ये तो बहुत इजी क्वेश्चन है सर, अगर ध्यान से कोई एक क्वेश्चन को देखे ना यहाँ पे तो उसे आंसर मिल जाएगा फटाक से।
हम्म
यस,
आगे देखिए कितना ट्रिकी क्वेश्चन है, ऑप्शन कितना ट्रिकी है इसके,
जी सर, सारों के ही आंसर सही आ रहे हैं, सारे ही इंटेलिजेंट है।
लग रहा है ना, सब इंटेलिजेंट है यहाँ पे।
कुछ एक या दो बच्चे ऐसे हैं जिनका गलत हुआ है, वो भी अब सुधर जाएंगे, उनका आंसर भी अब सुधर जाएगा बहुत जल्द। चलिए, तो सारों के ही बी है। सर हम भी आंसर करेक्ट कर रहे हैं, हमारा भी नाम लेते ही नहीं है आप।
अरे एकदम बीजे,
बीजे, ठीक है बीजे जी, हाँ,
अरे बीजे नहीं बाजीगर, ये हमारे बाजीगर है लोग, बाजीगर, उन्हें बाजीगर कहते हैं।
जो हार के जीतते हैं उनका, उनको बाजीगर कहा जाता है, वैसे ही बीजे, ठीक है।
बीजे नहीं बिया बाजीगर, बाजीगर।
निकिता, पूजा, केमिस्ट्री, शुभांगी, मीनाक्षी, बबीता, स्नेहल, सुरेखा, ओंकार, सुरेखा, मानसी, विकू, सौरभ, केमिस्ट्री, केमिस्ट्री। चलो ठीक है, सारों का भी आंसर आ रहा है। तो देखिए आपको पता है वेब ब्राउजर मतलब क्या है। वेब ब्राउजर मतलब आपका क्रोम हो गया, आपका जो, अ, फायरफॉक्स हो गया, ये क्या है एग्जांपल्स ऑफ ब्रेव हो गया जो नया नया मार्केट में आया है, राइट। ये जो है आपके ब्राउजर हैं जो कि आपके, अ, वेब पेजेस जो है लोड करने में आपको हेल्प करते हैं, राइट। आपको वहां पे वेब कंटेंट दिखता है वेब ब्राउजर की हेल्प से। और उसका एग्जाम्पल क्या है फिर, क्रोम, आप बहुत ज्यादा यूज करते होंगे क्रोम, राइट। और गूगल क्या है, गूगल क्या है, एक सर्च इंजिन है, ठीक है, वो आपका वेब ब्राउजर नहीं है। आप बहुत से ऐसे होते हैं जो वेब ब्राउजर देख के गूगल को जो है वहां पे जोड़ी लगा देते हैं गूगल के साथ, तो ये गलत नहीं करना है आपको, ठीक है। सर आप ही स्टूडेंट हैं, आपके ही स्टूडेंट है। यस, ऑपरेटिंग सिस्टम, तो ऑपरेटिंग सिस्टम कौन सा है, सारे ही यूज करते हैं आप, right. Operating system DOS, DOS, disk operating system, ये भी आपको मतलब पूछा जा सकता है। इसका लॉन्ग फॉर्म क्या है, डिस्क ऑपरेटिंग सिस्टम, इसका लॉन्ग फॉर्म पूछा जा सकता है आपको, ठीक है, तो इसका हो गया ये सेकेंडरी मेमोरी। तो इनमें से सेकेंडरी मेमोरी कौन सी है पता है आपको? Hard disk, H D D, hard disk drive, right, H D D. और प्राइमरी मेमोरी कौन सी होती है? प्राइमरी, प्राइमरी मेमोरी कौन कौन सी होती है? प्राइमरी मेमोरी होती है रैम, रोम, कैशे, जो सीपीयू के साथ डायरेक्टली कनेक्टेड होते हैं। याद आ रहा है कुछ? यस, ओपेरा मिनी भी आपका एक, अ, वेब ब्राउजर ही है, राइट, वेब ब्राउजर ही है। चलिए अगला है एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर। तो एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर क्या होगा इसमें से? एमएस वर्ड, राइट। अगर यहां पे एमएस विंडोज होता तो क्या होता, वो वो एस होता, राइट। एमएस वर्ड और एमएस विंडोज में फर्क समझिए, समझे? रोम, रैम, ठीक है। शेयर करो जल्दी से जल्दी, हाँ जल्दी से जल्दी शेयर करो। तो क्या बना, ए का टू, ए का टू, यहाँ एक से ही बन जाता आपका, आपको ज्यादा टेंशन लेने की जरूरत नहीं है।
क्या होता है ना एग्जाम हॉल में, क्या होता है ना, बहुत सारे बच्चे ना क्या होता है ना, जब इजी क्वेश्चन गिर जाता है ना, थोड़ा सा इमोशनली खुद को बैलेंस नहीं कर पाते हैं, तो बहुत ना देखते हैं अरे ये क्वेश्चन पूछा है, तो पहले थोड़ा मुस्कुराएंगे, थोड़ा हंसेंगे थोड़ा, फिर जाके इन्विजिलेटर को थोड़ा बोलेंगे अरे सर सर सुनते हो कितना इजी क्वेश्चन पूछा है।
यस,
अब ये सब करने मत बैठ जाना एग्जाम हॉल में। देखा ए का टू है, ए का आपको पता है वेब ब्राउजर क्रोम है, और यहाँ पे देखिए ए का टू दिया है, ऑप्शन नंबर टू को टिक करना है और आगे निकल जाना है, ऐसा नहीं कि उसी क्वेश्चन में बैठे रहना है। समझ आ गया? यस, आगे बढ़ते हैं। अब इसका आंसर क्या है? Option number two is the right answer for this question. Okay, तो आपको क्या करना है, जो देखिए जो फर्स्ट टाइम पढ़ रहे हो, जो फर्स्ट टाइम देख रहे हो, आपको क्या करना है, वेब ब्राउजर क्या होता है, इसको गूगल बाबा के शरण में जाना है। किसके शरण में जाना है? गूगल बाबा के शरण में जाना है। गूगल बाबा को जाके पूछोगे बाबा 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 मुझे बताइए वेब ब्राउजर क्या होता है, तो बाबा आपको संपूर्ण ज्ञान देंगे। उसी तरीके से एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर क्या होता है, सेकेंडरी मेमोरी क्या होता है, ऑपरेटिंग सिस्टम क्या है। ज्यादा समय नहीं लगेगा, एक मिनट का समय लगेगा अगर बाबा के शरण में जाओगे तो। ओके, अच्छे वाले बाबा हैं वो, सबका मदद करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है, which of the following statement are correct. अब देखिए बहुत ही इजी, शानदार, जबरदस्त, जिंदाबाद वाला सवाल है। एनकेएन का मतलब क्या है, मूक क्या है, ऑफलाइन कोर्सेस है, national super computing mission is a government of India initiative है, clock rate of CPU is measured in gigabyte, Param Shivay का एक सुपर कंप्यूटर है। आपके आपके पास एक मिनट का समय है, जल्दी से इसका आंसर बताइए अपने अपने कमेंट सेक्शन में, क्विक एवरीवन। और सेशन अगर मजा आ रहा है तो ये मजा सबके साथ बांटिए। भंडारा बट रहा है, प्रसादी मिल रहा है फ्री का, तो ये प्रसादी सबको मिलना चाहिए। अब क्या होता है, जब हमें प्रसादी मिलता है, कहीं पे पता चल जाता है कि आज वहां पे पार्टी है तो फ्री में खाना मिल रहा है, तो सब कोई भाग जाते हैं। थ्री इडियट्स मूवी देखा है कि नहीं?
आज साइंस डे, हम साइंस की तरफ से हैं।
यस,
किसकी तरफ से है? साइंस की तरफ से।
साइंस की तरफ से। चलो, physics makes me happy, teaching physics makes me happy, very good. चलो, पूजा, पूजा, मीनाक्षी, प्रयाग, काजल, बबीता, कल्पना, पूजा, केतकी, मोनिका, नैना, सौरभ, विकू।
अब देखिए, अब ये जो क्वेश्चन है ना, ये जो क्वेश्चन है ना बहुत बढ़िया क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन से ना देखो, जो एग्जाम क्लियर करते हैं ना वो ना क्वेश्चन से भी बहुत सारे इंफॉर्मेशन निकालते हैं।
हम्म,
तो सबसे पहले देखिए, जो परम शिवाय है एक सुपर कंप्यूटर है, कॉपी में लिख लो, परम शिवाय क्या है? एक सुपर कंप्यूटर है, ये तो आएगा ही आएगा। अब देखो ई कहां पे दिया है, ई यहां पे दिया है, ई यहां पे दिया है, तो ये दो ऑप्शंस को क्या करोगे, मार नहीं रहे मुक्ति दिला रहे हैं। देखे हो कि नहीं लूडो मूवी देखे हो कि नहीं, मार नहीं रहे मुक्त कर रहे हैं, तो टू और थर्ड को मुक्त कर दो।
हाँ,
अब देखो यहाँ पे हम, हमारा काम आसान हो गया। अब हमें सी और ए को देखना है, किसको देखना है, सी और ए को देखना है। अब सी भाई साहब क्या दिया है, सी में दिया है national super computing mission is a government of India initiative है, और ए में दिया है एनकेएन। अब एनकेएन का फुल फॉर्म क्या है, नेशनल, हाँ कमेंट सेक्शन में बताओ एनकेएन का फुल फॉर्म क्या है।
वो कमेंट सेक्शन में बताएंगे।
और देखो नेशनल सुपर कंप्यूटिंग मिशन क्या है, ये भारत सरकार का एक इनिशिएटिव है। तो आपका आंसर क्या हो जाना चाहिए था, option number one is the right answer for this question. Option number one is the correct answer for this question. Okay, नहीं प्रयाग फोर नहीं होगा, निकिता नहीं थर्ड नहीं होगा, केमिस्ट्री हब फोर नहीं होगा। ओके हाँ,
तो वन बाय वन बताते हैं क्यों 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 गलत है, ठीक है। तो एनकेएन का लॉन्ग फॉर्म कौन बताएगा भाई, कौन बताएगा पहले तो बताओ एनकेएन का लॉन्ग फॉर्म। ये देखिए काजल देवी ने बता दिया है कि न्यू नॉलेज नेटवर्क नहीं है, नेशनल नॉलेज नेटवर्क है। ये तो करेक्ट हो गया, मतलब ये गलत हो गया, राइट। यहाँ पे क्या होना चाहिए था, यहाँ पे नेशनल नॉलेज नेटवर्क होना चाहिए था, ये गलत हो गया, राइट। हम यहाँ पे इसको टिक कर देंगे। अब मूक, अब मूक का भी हमें लॉन्ग फॉर्म बताइए, कौन बताएगा मूक का लॉन्ग फॉर्म बताइए, उसमें ही आपको आंसर मिल जाएगा, उसमें ही आपको आंसर मिल जाएगा, बताइए। नेशनल, हाँ नेशनल, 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 सारों का ही आंसर नेशनल ही है। तो मूक का क्या है, massive open online courses, right. तो वहां भी उसके अंदर ही ऑनलाइन है भाई साहब, उसके अंदर ऑनलाइन है, तो ऑफलाइन कैसे होगा वो, तो ये भी गलत है, राइट। आपका ए बी दोनों गलत हो गया। ये सर ने जैसे कि बताया, ये क्या है, ये सही है, राइट। ये national super computing mission is a government of India initiative, ये तो सही है। अब इसकी बात करें तो क्लॉक रेट किसमें मेजर किया जाता है, किसमें मेजर किया जाता है वर्षा जी, कंप्यूटर साइंस के स्टूडेंट बताओ, कंप्यूटर साइंस के स्टूडेंट बताएंगे,
कंप्यूटर साइंस के स्टूडेंट क्यों सर सभी बता सकते हैं किसमें मेजर होता है।
बताओ।
Clock rate of CPU is measure in
Measured in बाइट्स में क्या मेजर किया जाता है? बाइट्स में हम मेमोरी में मेजर करते हैं, राइट। एक बाइट, दो byte, megabyte, gigabyte, terabyte, right. लेकिन हम क्लॉक स्पीड किसमें मेजर करते हैं? सीपीयू क्लॉक स्पीड कौन बताएगा भाई? अब यहां पे इस बार गीगाबाइट्स के बारे में पूछा है, अगली बार आपको क्लॉक स्पीड के बारे में पूछा जाएगा कि इसमें से बताओ कौन सा है, किसमें मेजर किया जाता है, तब आप क्या बो-, आप क्या बोलोगे, क्या बताओगे वहां पे? मुझे नहीं पता है, नहीं पता सर। गीगा हर्ट्ज में देखिए हमारे कंप्यूटर साइंस के स्टूडेंट ने आंसर कर दिया है, गीगा हर्ट्ज में मेजर किया जाता है। हर्ट्ज तो पता है ना, फिजिक्स के स्टूडेंट्स, फिजिक्स के स्टूडेंट्स, गीगा हर्ट्ज, राइट। और उसको दर्शाया कैसे जाता है? ऐसे एच जेड। आपका जो, अ, मतलब, अ, अभी नए नए जो मोबाइल आ रहे हैं उसकी भी स्पीड जो है, अ, कौन सा होता है वो सर, स्क्रीन का स्पीड वो 90 गीगा हर्ट्ज। यस, सारों का ही आंसर आ रहा है अब, giga hertz, giga hertz, giga hertz, yes. और ऐसे उसको डिनोट किया जाता है। चलिए सर अगला क्वेश्चन।
अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन में, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन में करने से पहले अब देखिए महाराष्ट्र set exam होने वाला है, जैसे आप सबको पता है सात तारीख एग्जाम होने वाला है। तो महाराष्ट्र सेट का जो पेपर एनालिसिस हम करने वाले हैं, पेपर डिस्कशन करने वाले हैं, तो इसके लिए आपको जुड़ना है हमारे साथ सात तारीख को, सात तारीख को थ्री पी एम को जुड़ना है।
नहीं सर, पहले एक टास्क दे दीजिए इन लोगों को।
कितना बजे जुड़ना है? थ्री पी एम को जुड़ना है। और जो भी एग्जाम देने जा रहे हो ना महाराष्ट्र सेट का एग्जाम, आपको हम, हमारे साथ क्वेश्चन पेपर शेयर करना है।
यस, that's
क्वेश्चन पेपर बहुत इंपॉर्टेंट है। जल्दी से जैसे ही एग्जाम खत्म हुआ आपको क्या करना है, पेपर शेयर करना है, स्क्रीनशॉट लेना है, ओके, उसको स्कैन करके हमें शेयर कर देना है, ताकि जैसे ही एग्जाम खत्म होगा हम आते साथ ही आपका PAPER1 के पचास में से आपके कितने क्वेश्चन सही है, कितने क्वेश्चन गलत है, वो आपको पता चल जाएगा। ओके, क्लियर है? तो ये आपको महाराष्ट्र सेट का पेपर डिस्कशन भी हम करने वाले हैं। चलिए अब देखिए बहुत ही शानदार जबरदस्त जिंदाबाद वाला लफ्फू सा सवाल है यहाँ पे, यूआरएल का फुल फॉर्म क्या है?
अरे अरे अरे
अब ऐसे ही टाइप के क्वेश्चंस आपको एग्जाम में पूछे जाते हैं। यूआरएल का फुल फॉर्म तो लेस देन थर्टी सेकंड वाला सवाल है, थर्टी सेकंड वाला।
दस सेकेंड।
हाँ, अगर नहीं कर पाओगे तो नंगे पांव हिमालय की तरफ प्रस्थान करना, नंगे पांव हिमालय की तरफ प्रस्थान करना। हाँ, लाइफ साइंस वाले भी सबको सबको ही शेयर कर देना। अगर मेरे को लाइफ साइंस का आएगा तो मैं भी, वो भी आंसर बता दूंगा। अरे बेटा लाइफ साइंस में PAPER1 भी होता है ना, तो PAPER1 का क्वेश्चन शेयर करना हमारे साथ।
तो सर फिर भी लाइफ हमने फिजिक्स वाले को भी पूछा था, अगर आपका लाइफ साइंस भी हो तो आपने कम से कम इलेवेंथ ट्वेल्थ में फिजिक्स तो किया होगा ना भाई, तो हर्ट्ज नहीं पता है आपको वहां पे हर्ट्ज क्या होता है? यस, सारों का ही D D D D D D four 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 four, सारे ही फोर बोल रहे हैं।
सब फोड़ रहे हैं,
यस, फोड़ रहे हैं क्या
सब फोड़ रहे हैं क्वेश्चन।
चलिए the correct answer for this question है Resource locator.
ji? Resource locator, yes.
Okay, option number 4 is the right answer for this question.
चलिए लप्पू सा क्वेश्चन था, आगे बढ़ जाते हैं।
Next,
इसका बताओ।
अब नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है हेफा के बारे में पूछा है आपको। ओके, किसके बारे में पूछा है? हेफा, हेमा नहीं, हेफा,
चलो गई।
हेमा नहीं, हेफा है। ओके, हेफा का फुल फॉर्म क्या है यहाँ पे लिखा है। अब हमारे लिए काम और भी आसान कर देता है एग्जाम में क्वेश्चन पेपर। तो सबसे पहले देखिए इसका फुल फॉर्म क्या है, higher education finance agency. Higher education finance education finance agency जो कि फाइनेंशियल सपोर्ट प्रोवाइड करता है। क्या करता है? फाइनेंशियल सपोर्ट प्रोवाइड करता है। किसके लिए फाइनेंशियल सपोर्ट प्रोवाइड करता है? जल्दी से आंसर बताएंगे। और कोई सेशंस को बीच में छोड़ के नहीं जाएगा, पहले से मैं बता रहा हूं, पाप लगेगा, पाप चढ़ेगा, और मेरा पाप रह जाता है लंबे समय तक। और सेशंस को कोई बीच में छोड़ के जाएगा नहीं। अगर सेशन को छोड़ के जा रहे हो एटलीस्ट 20 जन के साथ शेयर करके जाओ। अगर आपको सेशंस अच्छा नहीं लग रहा है तो एटलीस्ट दूसरे लोगों के साथ शेयर करो, क्या पता आपके एक शेयरिंग से किसी का जिंदगी बन जाए। तो इसी के लिए कभी भी शेयरिंग करने से कतराना नहीं है, शेयरिंग करते रहना है। लोगों का जितना ज्यादा भला सोचोगे भगवान उतना ही आपका भला करेगा, क्योंकि लॉ ऑफ कर्मा होता है। तो इसी के लिए जो भी नीडी है उनके साथ हमेशा शेयर करते रहना है आपको, आइदर वो पढ़ाई हो या फिर कोई भी चीज हो। मुझे एटलीस्ट, एटलीस्ट मुझे 60 बच्चे यहाँ पे चाहिए, सिक्सटी, 60 तक मेरा टारगेट है, 60। आप जितने भी आपके फ्रेंड हैं उनके साथ शेयर कीजिए, आपके घर में जो भी है family friends, family members, mummy papa, boyfriend के साथ भी शेयर कर दो, अपने अपने गर्लफ्रेंड के साथ भी शेयर कर दो। और मुझे 60 बच्चे चाहिए अभी, जल्दी से जल्दी से। देखिए आपके लिए हम मेहनत कर रहे हैं, तो हमें भी थोड़ा सा आपसे उम्मीद ये है कि आप सेशंस को शेयर करोगे, आप दूसरों को लेके आओगे। ये दो तरफा प्यार होना चाहिए, समझ रहे हो नहीं? अब दो तरफा प्यार ही तो ज-, लंबे समय तक टिकता है, अब एक तरफा प्यार से कुछ नहीं मिलता है। अब ये वो वाला मूवी नहीं है, ये दिल है मुश्किल, ओके, एक तरफा प्यार की ताकत तुम क्या जानो, हमें जानना भी नहीं है, हमें दो तरफा प्यार करना है।
यस।
चलिए, higher education finance education finance agency to provide financial support for what? Infrastructure को इंप्रूव करना है। किसको इंप्रूव करना है? इंफ्रास्ट्रक्चर को इंप्रूव करना है। भारत में जितने भी प्रीमियर इंस्टीट्यूशंस हैं उनके इंफ्रास्ट्रक्चर को इंप्रूव करना है। तो option number A will be the correct answer. बहुत बढ़िया, चलिए आगे बढ़ते हैं। अब देखो हेफा क्या है, हेफा के बारे में आपको थोड़ा सा जानना है। तो सबसे पहले तो इसका फुल फॉर्म, सबसे पहला चीज आपका काम यह है फुल फॉर्म याद रखो। और ये एक जॉइंट इनिशिएटिव है, ये भी याद रखो किसके बीच में जॉइंट इनिशिएटिव है, मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन और कैनरा बैंक। अब पैसा आएगा कहां से? अपने जेब से थोड़ी ना आएगा, बैंक से आएगा। तो किसके बीच में इनिशिएटिव है? मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन और कैनरा बैंक के बीच में इनिशिएटिव है, जो कि पैसा देता, पैसा पैसा सबके पास होता है, देता कोई नहीं है। तो ये देता है पैसा। क्यों देता है पैसा? क्योंकि एक्सपांड करना है, एक्सपांड करना है, इंफ्रास्ट्रक्चर के ऊपर फोकस करना है। किसके ऊपर फोकस करना है? इंफ्रास्ट्रक्चर के ऊपर। तो ये हो गया आपका हेफा के बारे में। ओके, समझ आ रहा है? How is the जोश गाइस, how is the जोश? मुझे थोड़ा सा थमा हुआ लग रहा है, सबको थक गए, हार गए, थक गए, हार गए सब कोई। 3 डेज आर लेफ्ट, 3 दिन बचा है बच्चों, 3 दिन। अब ये 3 दिन आपके लिए बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। मुझे तो सब कुछ थके हुए लग रहे हैं। अब देखो हम तो थके नहीं हैं, मैं तो इतना जो इतना बकबक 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 कर रहा हूं, तो आपको तो सिंपली बैठना है, क्लासेस देखना है, नोट डाउन करते जाना है। चलो मुझे गलत साबित करो, मुझे तो बहुत ही डिमोटिवेटेड लग रहे हैं, सबको ही डिमोटिवेटेड लग रहे हैं। 35 स्टूडेंट्स आर देयर। क्यों भाई, क्यों सिर्फ 35 स्टूडेंट्स को ही एग्जाम देना है? 35 स्टूडेंट्स को एग्जाम देना है, 35 स्टूडेंट्स को एग्जाम देना है। बाकी बच्चे क्यों नहीं आ रहे हैं, क्यों नहीं जुड़ रहे हैं? इतना खराब पढ़ा रहे हैं हम, या फिर PAPER1 में सीरियस नहीं हो आप? PAPER1 में सीरियस नहीं हो? चलिए आगे बढ़ते हैं। अब देखो, which universities was establish by parliament. Parliament के द्वारा कौन से यूनिवर्सिटीज को एस्टेब्लिश किया जाता है? पार्लियामेंट के द्वारा कौन से यूनिवर्सिटीज को एस्टेब्लिश किया जाता है? State university, central university, private university, deemed to universities. वो गाना सुने हो ना, बड़ा पछताओगे, अब मैं गाऊंगा नहीं, वो आपको पता चल जाएगा एग्जाम हॉल में। जो बच्चे क्लास छोड़ के जा रहे हैं ना वो, और वो वाला गाना भी सुना होगा, इसमें तेरा घाटा हमारा कुछ नहीं जाता, वही है। हाँ, हमें थोड़ा सा दुख होगा कि बच्चे ने बहुत अच्छे से प्रिपेयर किया था, क्लियर नहीं हो पाया, बट इसमें आपका ही घाटा होगा। और वो वाला तो आपने सुना ही होगा, हमेशा मैं बोलता हूं, एग्जाम क्लियर नहीं होगा, फेल हो जाओगे, लोग आएंगे बोलेंगे एग्जाम क्लियर इसलिए नहीं हो पाया क्योंकि कॉम्पिटेंट था नहीं। लेकिन वो कोई नहीं देखेगा कि आपने कितना मेहनत किया है, आपने कितना स्ट्रगल किया है, वो कोई नहीं बोलेगा, कोई नहीं देखेगा। रिश्तेदार आएंगे बोलेंगे कि ये कॉम्पिटेंट था नहीं, पढ़ाई कर नहीं रहा था, इसी के लिए फेल हो गया। समझ रहे कि नहीं? तो इसी के लिए उनको गलत साबित करने के लिए 3 डेज, ये 3 दिन करो या मरो वाला सिचुएशन है। करो, आइदर करोगे तो एक सरकारी नौकरी मिलेगा महाराष्ट्र में, अगर नहीं करोगे तो दोबारा फिर से 6 महीना का वेट करना पड़ेगा या फिर 1 साल का वेट करना पड़ेगा। क्या पता एग्जाम पैटर्न चेंज हो जाएगा, क्या पता नेगेटिव मार्किंग आ जाएगा। इसी के लिए कोई भी क्लासेस को लाइटली लेना नहीं है, कोई भी क्वेश्चंस को लाइटली लेना नहीं है। और क्लासेस अगर जुड़े हो तो स्टार्टिंग से देखो, एंड तक देखो। बीच में अगर छोड़ के जा रहे हो, बोरिंग लग रहा है, इतना बकबक हो रहा है। अब देखो, मैं यहाँ पे मेरा को कोई मन नहीं है कि मैं आके चिल्लाते रहूं आपके लिए, मैं आपके लिए कर रहा हूं। आपका कर्तव्य, आपका, आपका ड्यूटी ये है कि यहाँ पे जोश के साथ पढ़ना है, मोटिवेशन के साथ पढ़ते रहना है। समझ रहे हो कि नहीं? तो which universities was establish by parliament, parliament के द्वारा सेंट्रल यूनिवर्सिटीज को एस्टेब्लिश किया जाता है। याद रखो, पार्लियामेंट के द्वारा सेंट्रल यूनिवर्सिटीज को एस्टेब्लिश किया जाता है। स्टेट यूनिवर्सिटीज किसके द्वारा एस्टेब्लिश होता है? विधानसभा, जो स्टेट लेजिस्लेटिव बॉडी होते हैं वो स्टेट यूनिवर्सिटीज को एस्टेब्लिश करते हैं।
तो देखो सेंट्रल यूनिवर्सिटीज के दूसरे नेम क्या है। आपका काम है जो भी महाराष्ट्र सेट के एग्जाम्स के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं, मुझे कमेंट सेक्शन में, मुझे कमेंट सेक्शन में आपका होमवर्क है, आपके स्टेट में, आपके स्टेट में कितने सेंट्रल यूनिवर्सिटीज हैं, कितने सेंट्रल यूनिवर्सिटीज हैं, कितने स्टेट यूनिवर्सिटीज हैं, कितने प्राइवेट यूनिवर्सिटीज हैं, मुझे सबके कमेंट चाहिए। अगर आप सीरियस हो एग्जाम्स को लेके, अगर आप चाह रहे हो कि मैं सात तारीख एग्जाम क्लियर करूंगा, तो आपको कमेंट सेक्शन में बताना है कितने सेंट्रल है, कितने स्टेट है और कितने प्राइवेट यूनिवर्सिटीज हैं। तो सेंट्रल यूनिवर्सिटीज, यूनियन यूनिवर्सिटीज क्या होते हैं? ये पब्लिक यूनिवर्सिटीज हैं जो कि विधान, sorry, by the act of parliament इसको बनाया जाता है। और ये किस, कौन से डिपार्टमेंट के अंदर आते हैं? Department of higher education, department of higher education MHRD के अंडर आता है। एमएचआरडी के अंदर एक डिपार्टमेंट ऑफ हायर एजुकेशन होता है, उसके अंडर में आपका सेंट्रल यूनिवर्सिटीज आ जाते हैं। नेक्स्ट, बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल है, मैं लिख के दे रहा हूं यहां पे, पूछे जा सकते हैं। किसके बारे में है? डीम्ड यूनिवर्सिटीज के बारे में। किसके बारे में क्वेश्चन पूछा गया है? डीम्ड यूनिवर्सिटीज के बारे में पूछा है। यहां पे आपको बताना है what will be the right answer for this question. मैं फिर से बता देना चाहता हूं कि सेशंस को बीच में कोई छोड़ के जाएगा नहीं, सेशंस को शेयर करते रहो, आप अपना ड्यूटी करते रहो, आप अपना कर्तव्य करते रहो, लोग आएंगे, जुड़ेंगे। ओके, चलिए बताइए what will be the answer for this question. देखो जो मेरे साथ स्टार्टिंग से जुड़े हुए हैं ना, स्टार्टिंग से IFAS के साथ जुड़े हैं, क्लासेस रेगुलर बेसिस में अटेंड कर रहे हैं ना, उनका तो गलत कभी होगा नहीं, उनका कभी गलत होगा ही नहीं यहाँ पे। और मुझे वो दिख भी रहा है, मुझे वो दिख भी रहा है जो स्टूडेंट्स हमारे साथ स्टार्टिंग से जुड़े हैं, उनको, मेरे को तो उनका नाम भी याद हो चुका है, मेरे को तो उनका नाम भी याद हो चुका है। देखिए जिनसे मुझे उम्मीद है वही आंसर इसका सही कर रहे हैं, जिनसे मुझे उम्मीद है, जो स्टार्टिंग से मेरे साथ जुड़े हुए हैं, IFAS के साथ जुड़े हुए हैं, उन्हीं का ही आंसर यहाँ पे सही आ रहा है। चलिए very well done Saurabh, Kalpana, Kajal, Pooja, बहुत बढ़िया। एटलीस्ट टेन इयर्स, टेन इयर्स के लिए होना चाहिए, एटलीस्ट यहाँ पे ट्वेंटी इयर्स के लिए होना चाहिए, बीस साल के लिए होना चाहिए यहाँ पे। तो ये तो गलत हो गया ना। और अगर आपको डीम्ड यूनिवर्सिटी का स्टेटस ओहदा चाहिए तो एटलीस्ट आपके पांच पीजी डिपार्टमेंट होने चाहिए, five PG department, five PG department. Direct सवाल आ जाएगा, समझ रहे हो कि नहीं? डायरेक्ट सवाल पूछे जा सकते हैं। तो करेक्ट आंसर है आपका option number D is the right answer for this question. Okay, अब देखो अब ये जो मैं बोल रहा हूं कॉपी में, कॉपी में सबको नोट डाउन करो। जो पहले क्लासेस देखे हो मुझे पता है आपने तो अच्छे से इसको पढ़ लिया होगा, याद कर लिया होगा, नोट्स बना लिया होगा। जो अभी क्लास देख रहे हो ना, एक चीज नोट करो, बहुत इंपॉर्टेंट है, एटलीस्ट ट्वेंटी इयर्स का होना चाहिए। उसका उम्र कितना होना चाहिए? बीस साल होना चाहिए। अब जैसे किसी किसी को शादी करने से पहले, अब ऐसे थोड़ी ना है कि किसी से भी शादी कर लोगे, किसी से तो शादी नहीं करोगे। अब उसी तरीके से डीम्ड यूनिवर्सिटी बनने के लिए भी कुछ क्राइटेरिया होते हैं। तो सबसे पहले क्राइटेरिया क्या है? बीस साल होना चाहिए, नंबर वन, ठीक है, हमने मान लिया। उसके बाद उसका एक्रीडेशन होना चाहिए। अब उसका एक्रीडेशन करेगा कौन, उसको इवालुएट करेगा कौन? नैक करेगा, नैक। ये भी याद रखो, इसका फुल फॉर्म, इसका फुल फॉर्म याद रखो, फुल फॉर्म पूछे जाएंगे एग्जाम में। नैक का फुल फॉर्म क्या है? National assessment and accreditation council. और उसका सीजीपीए कितना होना चाहिए? 3.26, ओके, 3.26। अब किसी, किसी लड़के से या फिर किसी लड़की से शादी करने से पहले उसका पैकेज पूछते हो ना, कितना पैकेज है, कितना पैसा कमाता है आपका बेटा बेटी, तो वही चीज है, कितना होना चाहिए? 3.26 सीजीपीए होना चाहिए उसका, ओके। फिर उसके बाद अगर मान लो वो एक टेक्निकल इंस्टीट्यूशन है, अगर मान लो वो एक टेक्निकल इंस्टीट्यूशन है, तो उसके दो तिहाई, दो तिहाई टेक्निकल प्रोग्राम्स होने चाहिए। और उसको एक्रीडेट कौन करेगा? एनबीए के द्वारा एक्रीडेट होगा। अब देखो, याद रखो, जितने भी भारत के, भारत में जितने भी टेक्निकल कॉलेजेस हैं, टेक्निकल यूनिवर्सिटीज हैं, उनको एक्रीडेट करता कौन है? National board of accreditation, NBA. मैंने लास्ट क्लास में बताया था, एनबीए और नैक दो भाई हैं जिनका जन्म 1994 में हुआ था। नैक आपका यूजीसी के अंडर में आता है, एनबीए आपका एआईसीटी के अंडर में आता है। और एआईसीटी का फुल फॉर्म क्या है? All India council for technical education, okay. NIRF का रैंकिंग, फुल फॉर्म याद रखो, एनआईआरएफ का रैंकिंग। और एक आपका होमवर्क है, आपका होमवर्क यह है, एनआईआरएफ रैंकिंग देख के जाना है। एनआईआरएफ रैंकिंग, एनआईआरएफ रैंकिंग के देख के जाना है। और इसका फुल फॉर्म क्या है? National institute of ranking framework, national institutional ranking framework इसका फुल फॉर्म। और अगर मान लो वहां के जो फैकल्टी मेंबर्स काम कर रहे हैं, वहां के जो फैकल्टी मेंबर्स काम कर रहे हैं, तो एटलीस्ट दो एनुअल पब्लिकेशंस तो होना ही चाहिए। कहां पे होना चाहिए? अब एरा गैरा में पब्लिश नहीं करना है, आपको पब्लिश करना है स्कोपस में, वेब ऑफ साइंस में, पीयर रिव्यू जर्नल्स में, रिकॉग्नाइज होना चाहिए यूजीसी के द्वारा। एटलीस्ट दो एनुअल पब्लिकेशंस तो होना ही चाहिए। तो ये कुछ क्राइटेरिया है। उसके साथ साथ और क्या क्राइटेरिया है? टीचर स्टूडेंट रेशियो, मतलब एक टीचर, एक टीचर कितने बच्चों को पढ़ाएगा? याद रखो 20 बच्चों को पढ़ाएगा, एक टीचर 20 बच्चों को पढ़ाएगा। और यहां पे number of faculty should not be less than 100, 100 से कम नहीं होने चाहिए, नॉट लेस देन 2000, और स्टूडेंट 2000 से कम नहीं होने चाहिए। ये भी क्राइटेरिया याद रखो।
One third should be PG research student, PhD भी होना चाहिए, पीएचडी भी होना चाहिए। One third should be post graduate या फिर रिसर्च स्टूडेंट होने चाहिए। फाइव पीजी डिपार्टमेंट होना चाहिए, पाँच पीजी डिपार्टमेंट होना चाहिए। ओके, और एग्जिस्टेंस में कितने साल से होना चाहिए? एटलीस्ट थ्री इयर्स, और उसके साथ साथ रिसर्च प्रोग्राम भी होने चाहिए, मतलब पीएचडी के बारे में बात कर रहा है यहाँ पे। ओके, और उसके साथ साथ यहाँ पे एकेडमिक के साथ साथ फिजिकल इंफ्रास्ट्रक्चर भी होने चाहिए, एकेडमिक के साथ साथ फिजिकल इंफ्रास्ट्रक्चर भी होने चाहिए। और कितने स्क्वायर फुट में, स्क्वायर मीटर में फैला होना चाहिए? At least thirty square metre पर स्टूडेंट होना चाहिए, जहाँ पे academic, administrative, common and recreational facilities भी मिलना चाहिए। ये कुछ क्राइटेरिया है, very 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 लगा लो, इंपॉर्टेंट है। क्लियर है? आगे बढ़ते हैं। वही है, मॉक टेस्ट शुरू हो चुका है, क्लास खत्म होने के बाद अभी कोई नहीं जाएगा, मैं पहले ही बता रहा हूं, क्योंकि यहीं से आपको डायरेक्ट क्वेश्चंस पूछे जाने वाले हैं आपके एग्जाम में, डायरेक्ट सवाल पूछे जाने वाले हैं, तो अभी क्लास कोई छोड़ के जाएगा नहीं। क्लास खत्म होने के बाद मतलब दो बजे के बाद आप एग्जाम फ्री के मॉक टेस्ट लगा सकते हो। तो जो भी स्टूडेंट्स मैनेजमेंट के हैं, PAPER1 के हैं, कंप्यूटर साइंस के हैं, इंग्लिश के हैं, ज्योग्राफी के हैं, कॉमर्स के हैं, इकोनॉमिक्स के हैं, आप सबके लिए फ्री के मॉक टेस्ट चल रहे हैं। तो PAPER1 तो सभी का कॉमन है, तो PAPER1 तो एटलीस्ट मुझे, मुझे आपसे यही एक्सपेक्टेशन है, इट्स अ हम्बल रिक्वेस्ट, मैं रिक्वेस्ट कर रहा हूं आपके भला, भले ही के लिए वो बोल रहा हूं, PAPER1 का जाके तो आप मॉक टेस्ट लगाओ लगाओ जैसे भी करके। शुरू हो चुका है आठ बजे से लेके रात तक, आराम से आप एग्जाम को दे सकते हो। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है जो आपका एनईपी, एनईपी 2020, मैं लिख के दे रहा हूं, यहां से क्वेश्चन आएगा। नेशनल एजुकेशन पॉलिसी 2020 से सवाल पूछे जाएँगे। जो एनईपी 2020 आया था, इसके ड्राफ्टिंग चेयरमैन कौन थे? चेयरमैन, इसका चेयरमैन कौन थे? Drafting chairman, option number A, B, C और डी। जल्दी से इसका आंसर बताइए, क्विक एवरीवन, इसका आंसर बताइए, क्विक एवरीवन, फटाफट से इसका आंसर बताइए। चेयरमैन कौन था drafting committee of national education policy 2020? चलिए सिक्सटी, सिक्सटी सीसी को लेके चलिए, 60 स्टूडेंट्स को लेके आइए यहाँ पे, 46 स्टूडेंट्स आर देयर, 46 स्टूडेंट्स आर देयर, और 14 जन को ऐड करो, 14 जन को ऐड करो, 60 तक लेके चलो, 60 तक इसको लेके चलो जल्दी से, क्विक एवरीवन। कस्तूरी रंजन, याद रखो, Kasturi Rangan, Kasturi Rangan is the right answer for this question. Okay, चलिए बी को ताला लगा दिया जाए, वेरी वेल डन। तो देखो कस्तूरी रंजन थे चेयरमैन, कहां पे बना था ये कमिटी? ये कमिटी बना कहां पे था? नई दिल्ली में बना था। ओके, और यहाँ पे जो कमिटी जो मेंबर बने थे इन्हीं को दिया गया था task of framing national education policy 2020। Okay, और जो कस्तूरी रंजन थे वो फॉर्मर चीफ भी रह चुके थे इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन के, इसरो के।
रिसर्च क्या है? व्हाट इज रिसर्च? जल्दी से बताइए, रिसर्च का मतलब क्या है? गोल डायरेक्टेड एक्टिविटी है, ये एक एफर्ट है जिससे आप नए लॉस फॉर्मुलेट करते हो, प्रिंसिपल बनाते हो, एप्लीकेशंस बनाते हो। रिसर्च के माध्यम से आप लोकल और यूनिवर्सल प्रॉब्लम को सॉल्व करते हो, या फिर तीनों के तीनों सही होंगे। जल्दी से इसका आंसर बताइए, क्विक एवरीवन। रिसर्च क्या है? चलिए फटाफट से सेशंस को शेयर करते जाइए। 47 स्टूडेंट्स आर देयर, जल्दी से इसको 60 तक लेके चलिए। जितने भी आपके फ्रेंड्स हैं, फैमिली मेंबर्स हैं, सबके साथ सेशंस को शेयर करो। यस, 50 हो गए, 50 स्टूडेंट्स आर देयर, 60 लेके चलो, 60, 60 तक लेके चलो, क्विक एवरीवन। रिसर्च क्या है? क्विक एवरीवन, रिसर्च क्या है आपका?
हाफ सेंचुरी बन गई।
यस, हाफ सेंचुरी हो गया है, अभी फुल सेंचुरी मारना है। संशोधन का का है आहे, देखो मैं भी थोड़ा थोड़ा मराठी बोल दे रहा हूं। संशोधन का, संशोधन आहे क्या, क्या है? देखो ये मैं पढ़, ये मैं पढ़ सकता हूं, आणी लिखा है, आणी, ओके, आनी, ओके, आनी, आनी लिखा है।
<laughs> आनी, जैसे पानी होता है वैसे आनी।
स, हाँ, सत्य आहेत, सत्य आहेत मैं पढ़ सकता हूं, ओके। चलिए, तो रिसर्च क्या है? रिसर्च आपका तीनों के तीनों है। अब रिसर्च आप क्यों कर रहे हो? ऐसे मुंह उठा के थोड़ी ना रिसर्च करने बैठ जाओगे। अब रिसर्च थोड़ी ना ऐसे पीएचडी करने का मन कर रहा है, मम्मी मम्मी मुझे पीएचडी करने का मन कर रहा है, चलो चलो मैं पीएचडी करने जाता हूं, नहीं कर सकते ना। अब ये रिसर्च क्या है? फॉर्मुलेट न्यू लॉस बनाते हो, न्यू लॉस, प्रिंसिपल और देयर एप्लीकेशन, सॉल्यूशन टू लोकल और यूनिवर्सल प्रॉब्लम, अप्लाइड रिसर्च हो गया, एक्शन रिसर्च हो गया। अब ये क्या है? यूनिवर्सल और लोकल प्रॉब्लम को आप सॉल्व करते हो। चलिए आगे बढ़ते हैं। Variables and categories are specified in, variables और कैटेगरीज को किसमें स्पेसिफाइड करते हो? डायरेक्ट सवाल पूछा गया था आपके सेट में। अब कौन सा सेट है ये नहीं बताऊंगा, बट वेरिएबल्स एंड कैटेगरीज को किसमें स्पेसिफाई किया जाता है, क्या बताइए, क्वेश्चन ही आपको डायरेक्ट पूछ दिया जाए। First stage of the content analysis, second stage of content analysis, third stage of content analysis, या फिर फाइनल। फाइनल तो होगा नहीं, फाइनल तो होगा नहीं। वेरिएबल्स और कैटेगरीज को कहां पे आप स्पेसिफाई करते हो? अगर एक्स को बुलाएंगे तो वाई आएगा, अगर एक्स को भूलेंगे तो आईएस बनेंगे। तो ये एक्स एंड वाई वाले कहां पे आते हैं वेरिएबल्स और categories? Third stage of content analysis, देखो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा आपका first stage, first stage of the content analysis में, फर्स्ट स्टेज में, पहला ही स्टेज में तो आप लिखोगे ना। अब देखो, आप इंडिपेंडेंट वेरिएबल होता है, एक डिपेंडेंट वेरिएबल होता है। जब आप रिसर्च करने जाओगे, इंडिपेंडेंट वेरिएबल्स को जब आप मैनिपुलेट करोगे, जब इंडिपेंडेंट वेरिएबल्स को मैनिपुलेट करोगे, उसका असर किसके ऊपर दिखेगा? डिपेंडेंट वेरिएबल्स के ऊपर दिखेगा। समझ रहे हो कि नहीं? अगर, अगर गर्लफ्रेंड को मैनिपुलेट करोगे तभी तो जाके प्यार बढ़ेगा। तो इंडिपेंडेंट वेरिएबल्स को आपको मैनिपुलेट करना पड़ेगा, तभी उसका असर जाके डिपेंडेंट वेरिएबल में देखने को मिलेगा। तो ये पहला स्टेज में आता है आपका कंटेंट एनालिसिस में। चलिए,
यस, अब आ गया है ICT इन द पिक्चर। चलिए तो इसका आंसर कीजिए। हिंदी में भी है, जो बच्चे महाराष्ट्र से बाहर के हैं, जो नेट के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं या फिर किसी और स्टेट की सेट के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं, उनके लिए मैंने हिंदी में भी क्वेश्चंस इंक्लूड किए हैं, क्योंकि हमें पता है महाराष्ट्र के स्टूडेंट तो बहुत ज़्यादा इंटेलिजेंट होते हैं, जैसे कि आप मुझे ही देख सकते हैं एग्जाम्पल, राइट। तो उन्हें हिंदी भी आता है, तो इसीलिए मराठी में ना डाल के मैं हिंदी में लेके आया हूँ क्वेश्चंस। चलिए आंसर कीजिए फास्ट, किसी का भी आंसर नहीं आया अब तक। नीचे दो कथन दिए गए हैं, cache memory random access memory से तेज है। Statement 1, cache memory is faster than random access memory. क्या कैश मेमोरी आपकी रैम से फास्टर है? क्या कैश मेमोरी रैम रैम से फास्टर है? स्टेटमेंट 1 करेक्ट है या रॉन्ग है? हाँ, एनर्जी डाउन लग रहा है, थोड़ा सा तो डाउन है, बरोबर आए सर, होशियार आए। एग्जाम्पल देखिए ना, सामने मैं खड़ा हूं ना, होशियार तो होंगे ही। चलिए तो स्टेटमेंट 2 है, random access memory is closer to processor than cache memory. तो इसमें से आंसर क्या होगा? अरे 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 अरे, इतना गलत कैसे हो सकते हो भाई, इतना गलत कैसे हो सकते हैं? सौरभ, पूजा, कल्पना, आकांक्षा, बबीता, काजल, शुभांगी, फिर से क्वेश्चन रीड कीजिए, फिर से क्वेश्चन रीड कीजिए, फिर से समझिए। जो जो ए बोल रहे हैं फिर से क्वेश्चन रीड करो भाई, सेकंड स्टेटमेंट फिर से रीड करो, जिन्होंने जिन्होंने ए दिया है फिर से रीड करो। स्टेटमेंट 2 जो है फिर से रीड करो। और आंसर क्यों नहीं कर रहे हैं? पाप लगेगा, नहीं आंसर करेंगे तो पाप लगेगा। Okay, A A A three B, Sheetal, Snehal, Mansi, Surekha, teaching physics makes me happy. और कोई? वर्षा, और कोई?
सारे ही कंफ्यूज लग रहे हैं यहाँ पे। क्यों भाई, क्यों भाई? कोई ए बोल रहा है, कोई बी बोल रहा है, कोई सी बोल रहा है, कोई डी बोल रहा है। सर देख रहे हैं वेरिएशंस, वेरिएशंस देख रहे हैं, डाइवर्सिटी। ये क्वेश्चन फर्स्ट क्वेश्चन ऐसा है, सबसे इजियर है आज की क्लास का, सबसे इजियर क्वेश्चन है, फिर भी सारे बच्चे डाइवर्स आंसर दे रहे हैं। ए से लेकर डी तक सारे आंसर आ चुके हैं। देखिए ए से पहले तो ए आ रहे थे, बाद में बी आने शुरू हो गए, तीन आने शुरू हो गए, चार आने शुरू हो गए। ठीक है, हो गए सारों के आंसर, हो गए, हो गए क्या? हम स्टार्ट करें तो ये तो किसी को कंफ्यूजन होना ही नहीं चाहिए। कैश मेमोरी आपकी फास्टर होती है ना भाई, cache memory random access memory से फास्टर होती है, क्योंकि आपको अगर बा-, अ, यहाँ पे जगह नहीं है यहाँ पे, ठीक है, अगर यहाँ पे मैं मान लेता हूं कि मेरे पास यहाँ पे ये मेरा सीपीयू है, ठीक है, ये मेरा सीपीयू है, दिख रहा है सीपीयू मेरा? नहीं दिख रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे रैम है, और रैम और सीपीयू इन दोनों के बीच में एक छोटी सी मेमोरी होती है, उसको हम क्या बोलते हैं? Cache memory. और ये कैश मेमोरी क्या करता है, जो यहां से हमें मेन मेमोरी मतलब रैम से जो बार-बार डेटा हमें सीपीयू की ओर लाना होता है, उसे हम क्या करते हैं, उनमें से थोड़ा सा डेटा, क्योंकि इसकी साइज कम होती है, इस कैश मेमोरी की जो है साइज कम होती है, इसलिए इसमें से जो बार-बार हमें एक्सेस करना पड़ रहा है सेकेंडरी मेमोरी से, इसे हम क्या करते हैं, यहाँ पे कैश मेमोरी में स्टोर करके रख लेते हैं, ताकि हम इसे जल्द से जल्द एक्सेस कर सके। हर बार जो डेटा हम एक्सेस करते हैं उसे जल्द से जल्द एक्सेस करने के लिए हम यहाँ पे कुछ डेटा स्टोर कर लेते हैं, क्योंकि ये क्या होता है, कैश मेमोरी फास्टर होता है as compare to, as compare to RAM. और यहाँ पे आपको दिख रहा है ऐसा ही स्ट्रक्चर होता है आपके कैशे, उसके बाद रैम और सीपीयू का। तो यहाँ पे क्या पास क्या दिख रहा है आपको, यहाँ पे क्या लिखा है, random access memory is closer to the processor than cache memory. लेकिन ये तो गलत है भाई, पास क्या है, क्लोजर क्या है, कैशे मेमोरी है, ना कि रैंडम एक्सेस मेमोरी। समझे, समझे? गोली खा के माना हो गया क्या?
अरे सुनो, और, और ना देसी लैंग्वेज में, और भी देसी लैंग्वेज में आपको आपके अपने भाषाओं में मैं आपको समझा देता हूँ। अब एबीसीडी तो सबको आता ही होगा। अब ऐसा कोई है आप में से जिसको एबीसीडी नहीं आता है? कोई है जिसको एबीसीडी आता नहीं है? एबीसीडी तो सबको आता होगा। अब देखो, अगर आप एबीसीडी का अल्फाबेट में देखोगे तो सी पहले आता है, फिर उसके बाद आर आता है। ओके, तो याद रखो जो कैश मेमोरी होता है, ओके, वो फास्टर होता है। और कैसे याद रख सकते हो, और कैसे याद रख सकते हो, पैसा से याद रखो, पैसा, कैश, कैश जो होता है ना आज के समय में, जिसके पास जितना कैश वो उतना ज्यादा ऐश, उसकी जिंदगी उतना ज्यादा ऐश। तो ऐसे याद रखो, cache memory faster than RAM है, okay, random access memory.
अब फास्टर क्यों है? क्योंकि प्रोसेसर के पास है। जितना नजदीक एटीएम के पास रहोगे, जितना ज्यादा प्रोसेसिंग कर पा रहे हो पैसा, उतना ही तो जल्दी जल्दी पैसा उठाओगे। आप पैसा, पैसा छापने का मशीन है आपके पास, आपके पास पैसा छापने का मशीन है।
जितना ज्यादा आपके पास कैश होगा उतना ज्यादा काम ज्यादा फास्ट होगा आपका। यस।
तो जितना, जो जितना नजदीक प्रोसेसर के जितना नजदीक रहेगा वो उतना तेजी से फास्ट तरीके से काम कर पाएगा। समझ आया मेरे प्यारे नॉन ICT बच्चे जो कंप्यूटर साइंस से बिलोंग नहीं करते हैं, जो लाइफ साइंस से बिलोंग करते हैं, मेरे जैसे, मेरे जैसे नॉन कंप्यूटर साइंस सब्जेक्ट से बिलोंग करते हैं।
फिजिक्स।
अब मैं तो जब मैं पढ़ता था ना, मैं ऐसे ही समझता था, मुझे ये कैश मेमोरी क्या है, रैम क्या है, मुझे पता नहीं भाई। मैं तो अपना लॉजिक लगाता था, यहाँ पे अपना जुगाड़ लगाता था। अब जुगाड़ जो मैंने जुगाड़ लगाया था मैंने यहीं पे आपको बता दिया, समझ आया? चलिए आगे बढ़ते हैं। चलिए तो स्टेटमेंट वन तो सही है, बट स्टेटमेंट टू जो है वो गलत हो जा रहा है आपका।
और वहां पे आपको डायग्राम भी दिया गया है कोने में, दिख नहीं रहा होगा।
हाँ यस, ये कोने वाला।
हाँ एक मिनट। तो ये है माइक्रो प्रोसेसर, देखिए ये है हमारा प्रोसेसर, ये है कैश मेमोरी और ये है मेन मेमोरी यानी कि रैम, ठीक है। तो जब हमें कोई डेटा बार-बार एक्सेस करने का काम पड़ता है तो हम उसको, सॉरी ये उल्टा हो गया, मेन मेमोरी से थोड़ा सा डेटा कैश मेमोरी में स्टोर कर लेते हैं ताकि उसे जल्द से जल्द एक्सेस कर पाए। चलिए आगे बढ़ते हैं, ठीक है। तो रफ्तार सीरीज 10 मिनट में 10 प्रश्न, यस सर। चलिए
अब देखिए ये रफ्तार सीरीज का करने का फायदा क्या है। तो देखिए जो भी हमारे जून, जून अटेम्प्ट के लिए टारगेट कर रहे हैं, हमारे UGC NET के महान आत्माएं जो है यहाँ पे है, उनके लिए हम लेके आ रहे हैं रफ्तार सीरीज, जहां पे 10 मिनट में 10 क्वेश्चन हम करेंगे, ज्यादा नहीं करेंगे, 10 क्वेश्चंस करेंगे। हर यूनिट से एक एक क्वेश्चंस मैं उठाने वाला हूं, जो कि डेफिनेटली आपके एग्जाम्स में पूछे जाएंगे। आपको ज्यादा मेहनत करने का नहीं है कि एक घंटा बैठना है, दो घंटा बैठना है। डेली बेसिस में आपको क्या करना है, 10 मिनट के लिए हमारे साथ जुड़ना है और 10 मिनट में जो क्वेश्चंस हम करवाएंगे, ओके, उसको अच्छे से देखना है और उसी में से ही क्वेश्चंस आपको एग्जाम में पूछे जाएंगे। क्या ये सेट के लिए बेनिफिशियल है? यस, UGC NET के साथ साथ ये सेट के लिए भी बेनिफिशियल है। कभी मत ये सोचना कि ये UGC NET के क्वेश्चन है, ये हमारे लिए फायदे नहीं है, ये सेट के क्वेश्चन है, ये हमारे लिए फायदेमंद नहीं है। यहाँ पे पेपर तो सबका सेम ही है, PAPER 1 में सिलेबस सेम है, बस फर्क इतना पड़ता है कि क्वेश्चंस का स्टैंडर्ड थोड़ा हाई होता है, बट कंसेप्ट तो सेम हो पढ़ेंगे ना, तो कंसेप्ट यहाँ पे हम सेम पढ़ेंगे बट क्वेश्चन का स्टैंडर्ड थोड़ा सा हाई रहेगा। यस, लाइव क्लासेस होंगे बरसा, ओके, 10 मिनट के लिए, 10 मिनट के लिए फैकल्टीज यहाँ पे आपके साथ जुड़ेंगे और 10 क्वेश्चंस आपको करेंगे। पूरा एग्जाम वाला आपके लिए टाइमर होगा, पोल क्रिएट किया जाएगा, बस आपको पोल में आंसर्स करना होगा। आगे बढ़ते हैं।
अब देखिए ये क्वेश्चन जो दिया है एलएमएस के बारे में पूछा है। मेरे प्यारे महान महाराष्ट्र सेट वालों, एलएमएस का फुल फॉर्म पूछे जाएंगे आपको कि बताइए एलएमएस का फुल फॉर्म क्या है। जो, जो बच्चे छोड़ के चले गए ना, अब देखना भगवान करे यही क्वेश्चन गिरे। मेरा भगवान से प्रार्थना यह है, जोर जोर से भगवान से प्रे कर रहा हूं, यही क्वेश्चन गिरे, एलएमएस का फुल फॉर्म। जो छोड़ के गए ना उनके लिए ये क्वेश्चन गिरेगा, देखना मैं लिख के दे रहा हूं, यही क्वेश्चन गिरेगा। एलएमएस का मतलब क्या है? एलएमएस एक सॉफ्टवेयर है, एलएमएस एक सॉफ्टवेयर है। LMS can be used for virtual teacher student group. क्या एलएमएस एक हार्डवेयर है? यहां पे बोल रहा है सॉफ्टवेयर, यहां पे बोल रहा है हार्डवेयर।
दोनों में से तो एक सही होगा।
हाँ, अब यहाँ पे ये पत्नी बोल रही है तुम सही, मैं सही हूं, तुम झूठे हो। यहाँ पे पति बोल रहा है मैं सही हूं, तुम झूठे हो। LMS can be used for online quizzes, LMS can be used for making institutional websites. तो आपको बताना है what will be the right answer for this question. चलिए देखते हैं कितने, कितने प्रतिशत भारतीय इस क्वेश्चन का आंसर सही बता रहे हैं। अब लॉजिक कौन लगा पा रहा है देखते हैं,
ये प्योर लॉजिक बेस्ड क्वेश्चन है।
लॉजिक बेस्ड क्वेश्चन है।
हाँ
अब देखो पति पत्नी तो कभी <laughs> सेम नहीं हो सकते, कोई एक पेज में तो कभी हो नहीं सकते।
हाँ, एक पेज पे तो नहीं हो सकते।
कोई अगर सच बोल रहा है तो कोई दूसरा झूठ ही बोल रहा है, समझ रहे हो कि नहीं? तो देखो ये दोनों में से अब देखो ए और सी कभी भी एक साथ नहीं हो सकते, ए और सी एक साथ कभी हो नहीं सकते, बट हमें ए और सी साथ साथ दिया नहीं है। तो देखो यहां पे दिया है एलएमएस। एलएमएस क्या है? एक सॉफ्टवेयर है, याद रखो एलएमएस क्या है? एक सॉफ्टवेयर है। तो एलएमएस सॉफ्टवेयर है, ऑब्वियसली बात है। ए यहां पे दिया है, ए यहां पे दिया है, ए यहां पे दिया है। तो डायलॉग क्या है? मार नहीं रहे, मुक्त कर रहे हैं, तो इसे मुक्ति दिला दो। ओके, अब देखो, अब देखो ये भाई साहब देखो बी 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 बी, ये भाई साहब ना बिन बुलाए मेहमान है जो कि हर शादी में चले आते हैं, तो बी तो आएगा ही आएगा। अब ए के साथ बी आएगा। अब देखो सी तो होगा नहीं, अगर ए आ गया तो सी तो होगा नहीं, तो सी को मारो गोली, सी को गोली मार, सी को गोली मार चुके हैं ऑलरेडी। अब देखो एलएमएस जो होता है, याद रखिए एलएमएस लर्निंग मैनेजमेंट सॉफ्टवेयर है, ये एक लर्निंग मैनेजमेंट सिस्टम है, तो ये क्विजेस करने के लिए भी होता है। ए बी डी आएगा, अब ए बी डी साथ साथ कहां पे दिया है? यहां पे नहीं दिया है। ई को देखो, एलएमएस को यूज किया जाता है इंस्टीट्यूशनल वेबसाइट्स बनाने के लिए भी, तो A B D E is the right answer for this question. इस प्रश्न से, इस क्वेश्चन से आपको एलएमएस के बारे में पता चल चुका होगा। एलएमएस क्या है? सबसे पहला चीज आपको याद रखना है क्या है सर? सॉफ्टवेयर है।
यस,
एलएमएस क्या है? ऑनलाइन क्विजेस करने के लिए होता है। एलएमएस क्या होता है? ऑनलाइन मैट्रिमोनियल साइट है।
मैट्रिमोनियल साइट नहीं है, ये इंस्टीट्यूशनल के वेबसाइट्स बनाने के लिए काम आते हैं, ऑनलाइन क्विजेस करने के लिए काम आते हैं।
बेटिंग साइट।
ये एक सॉफ्टवेयर है जहां पे टीचर स्टूडेंट बात कर सकते हैं। ओके, पढ़ाई के रिलेटेड, प्यार भरे बात नहीं करेंगे, पढ़ाई रिलेटेड बात करेंगे। तो A B D E is the right answer for this question. चलिए आगे बढ़ते हैं। ओके, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका A B D E is the right answer for this question. चलिए इसका आंसर बताइए।
मिस अनीता। हम्म, अगला क्वेश्चन। आंसर तो चार पांच जन ही दे रहे हैं, क्यों भाई? बाकी क्या मतलब यहाँ पे एग्जाम का वेट कर रहे हैं क्या?
बाकी सब एग्जाम का वेट कर रहे हैं।
एग्जाम में डायरेक्ट आंसर करने वाले हैं जी?
ये, ये तो ऐसे, ऐसे स्टूडेंट्स हैं जो बिना प्रैक्टिस किए जाने, जाना चाहते हैं फाइनल मैच खेलने के लिए।
हाँ
अब फाइनल में क्या हालत हुआ था पता है ना सबको, अब मैं बोल, बोलूंगा नहीं। वर्ल्ड कप का फाइनल में क्या हुआ था अब मैं बोलूंगा नहीं। तो वही चीज को ध्यान में रख के प्रैक्टिस कीजिए और आंसर्स कीजिए यहाँ पे।
हाँ, यस। एक गोविंदा का डायलॉग है सर, पुरानी मूवीज का। जब नई गाड़ी लेते हैं तो डायरेक्ट हम नई गाड़ी पे नहीं ट्राई करते हैं, हम पुरानी गाड़ी पे सीखते हैं। जैसे कि आज हम सीख रहे हैं, यहाँ पे गलत हो गया है तो कोई दिक्कत नहीं है। जब आप पुरानी गाड़ी पे सीखते हैं वहां पे कोई एक्सीडेंट छोटा मोटा हो जाएगा तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन जब आप नई गाड़ी लेके वहीं से स्टार्ट करोगे, वहां पे सीखोगे, तो वहां पे अगर थोड़ा, थोड़ा सा भी उसमें कोई जो स्क्रैचेस वगैरह आ गया तो बहुत ज्यादा दिक्कत हो जाएगा, राइट। तो इसलिए यहाँ पे आंसर कर सकते हैं, गलत हो जाएगा कोई दिक्कत नहीं है। Teaching physics makes me happy B, Mansi B lock कर दिया जाए। सुरेखा, वर्षा, मीनाक्षी, पूजा, हाँ जी। Miss Anita excited to use a new software which is freely available to download but cannot be modified or change the source code Anita is using. क्या है अनीता, क्या यूज कर रही है? फ्रीवेयर यूज कर रही है, ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर यूज कर रही है, फर्मवेयर यूज कर रही है, लाइववेयर यूज कर रही है? बताइए। अभी तक एक भी आंसर करेक्ट नहीं है, अभी तक एक भी आंसर करेक्ट नहीं है। फिर से सोचिए, और इन दोनों में क्या अंतर है ये भी सोचिए, फिर से सोचिए, इन दोनों में अंतर क्या है ये भी सोचिए। मिस अनीता एक नए सॉफ्टवेयर का उपयोग करने, करने के लिए उत्साहित है जो कि डाउनलोड करने के लिए स्वतंत्र रूप से उपलब्ध है, लेकिन वह स्रोत कोड को संशोधित या बदल नहीं कर सकती है। अनीता प्रयोग कर रही है।
जी। अब थोड़े थोड़े करेक्ट आंसर आने लगे हैं, थोड़े थोड़े छोटे छोटे, बहुत कम आंसर करेक्ट है, बहुत ही कम, ठीक है। कुछ गिने चुने जो उंगली, उंगलियों पे भी गिन ले सकते हैं हम, और उंगलियां फिर भी एक हाथ की बच जाएगी, ठीक है। ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर वो बच्चे हैं जिसे कोई भी आकर मार के चले जाता है। यस, क्या ये ओपन सोर्स है जिसको कोई भी आकर मार, मार के चले जाता है? क्या ये ओपन सोर्स है? अरे रे रे रे, अभी भी आंसर नहीं आ रहा है आपको समझ में। तो फ्रीवेयर और ओपन सोर्स में क्या अंतर है ये समझिए। यहां पे ओपन सोर्स मतलब क्या है? ओपन है, उसका सोर्स कोड ओपन है। सोर्स कोड मतलब उसका जो कोडिंग है, उसका जो प्रोग्राम है वो ओपन है आपके लिए, आप उसे देख सकते हैं, उसमें चेंजेस कर सकते हैं, आपके जो भी नीड है आपको चाहिए। जैसे कि आप IFAS का ऐप डाउनलोड करते हैं, ठीक है, तो वो आपको फ्रीवेयर है। IFAS का ऐप आपके लिए फ्रीवेयर है जिसे आप डाउनलोड कर सकते हैं, फ्री में यूज कर सकते हैं, कोई भी पैसा आपको पे नहीं करना होता है, उसे आप कहते हैं फ्रीवेयर। लेकिन ओपन सोर्स किसे कहते हैं? जैसे कि कोई ऐप्स होते हैं जिसे आप डाउनलोड कर सकते हैं, उसमें अगर आपको चाहिए कि IFAS के ऐप में आपको मॉडिफाई करना है, कि आपको वहां पे आपका फोटो लगाना है, जहां पे किसी सर का फोटो लगा होता है वहां पे आपको अपना फोटो लगाना है, तो वो भी कर सकते हैं आप, ठीक है। तो ऐसे सॉफ्टवेयर को आप क्या कहते हैं? ऐसे सॉफ्टवेयर को आप ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर कहते हैं, जिसका कोड आपके लिए ओपन होता है, उसमें आप चेंजेस कर सकते हैं या मॉडिफाई कर सकते हैं, कुछ भी कर सकते हैं आपके नीड के अकॉर्डिंग, ठीक है। मॉडिफाई कर सकते हैं मानसी जी करेक्ट, मतलब यूज मॉडिफाई कर सकते हैं। फ्री वाले बच्चे, वो बच्चे, हाँ समझे। तो कल की जी फिर से समझिए, तो ये ओपन सोर्स नहीं है क्योंकि उसमें कैन नॉट मॉडिफाई, उसमें चेंज नहीं किया जा सकता है। मतलब ये क्या है, सिर्फ फ्रीवेयर है जिसको आप डाउनलोड कर सकते हैं फ्री में और फ्री में यूज कर सकते हैं। समझे? अब समझे? अब सारे आंसर कीजिए, आप तो करेक्ट कीजिए आंसर, अब सारे आंसर करेंगे करेक्ट। फ्रीवेयर समझे?
चलिए और थोड़ा मैं देसी भाषा में सर थोड़ा सा बता देता हूँ।
हाँ
फ्रीवेयर मतलब वो है जो कि फ्री में तो देता ही देता है, बट कुछ कुछ टाइम के बाद ना आपको पैसा मांगना शुरू हो जाता है, समझ रहे कि नहीं? तो वो पैसा मांगना शुरू कर देगा, हो गया, बहुत आपने उपयोग कर लिया, अब आपका संतुष्टि हो गया, चलिए आप पैसा देना शुरू कर दीजिए। और बट ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर वो है, मतलब आपको जिंदगी भर के लिए वो ओपन है। अब उसमें आपको मॉडिफाई करना है, जो करना है, रिक्रिएट करना है, जो करना है आप ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर में कर सकते हो। ये है दो डिफरेंस, फ्रीवेयर और ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर के बीच में।
चलिए समझे, ठीक है। अ वाह, हाँ तो चलिए आगे बढ़ते हैं। और फर्मवेयर, किसी ने फर्मवेयर आंसर किया था। फर्मवेयर क्या होता है? फर्मवेयर ऐसा सॉफ्टवेयर होता है, सॉरी प्रोग्राम होता है जो कि आपके रोम में स्टोर होता है। जब आप प्रोग्राम, सॉरी कंप्यूटर ऑन करते हैं, जो फर्स्ट प्रोग्राम एग्जीक्यूट होगा उसे हम फर्मवेयर कहते हैं। समझे नहीं समझे? समझे नहीं समझे? नहीं, तू नहीं समझा। चलिए आगे बढ़ते हैं। इसका आंसर बताओ भाई। The binary equivalent of decimal number 19 with base 10 is 10101 with base 2। और दूसरा कथन है, दूसरा स्टेटमेंट है 1011, uh, with base 2 plus one zero one one two with base 2 is equal to 101012 so, with base 2। बताओ, इसके लिए हम टाइम भी देंगे क्योंकि ये आपको कैलकुलेट करने में समय लग सकता है। चलो बताओ। सी, ओके, हाँ जी, सी आंसर आ रहा है। बहुत जल्द। Teaching physics makes me happy. आपका सही नाम बता दीजिए, मतलब ओरिजिनल नाम क्या है? इतना बड़ा नाम रखा है आपने आपके चैनल का। हाँ जी सर, मुझे ये क्यों नहीं समझा? ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, अब समझ जाएगा। Firmware is a form of microcode और program embedded into hardware devices to help them operate efficiently. Hardware like cameras, mobile phones, network cards, optical drivers, printers, routers. Yes, आपके जो, अ, ये डिवाइसेस हैं, एम्बेडेड डिवाइसेस, जिसमें थोड़ा सा एक छोटा सा रोम होता है, उसके अंदर ये प्रोग्राम होता है, उसे हम फर्मवेयर कहते हैं। और हमारे कंप्यूटर में कहाँ होता है? कंप्यूटर में भी तो हमारे रोम में होता है, जो कि फर्स्ट प्रोग्राम एग्जीक्यूट होता है। चलो सर, ये नहीं आता है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। Chemistry, Saurabh Jadhav, both false, option 2। Miss Prachi, sir firmware भी तो मॉडिफाइड नहीं होते हैं यूजर्स के द्वारा, क्या फर्मवेयर को आप डा-, डाउनलोड कर सकते हैं फ्री में? बताओ। हमने ये बोला था कि वो डाउनलोड करने वाली है फ्री से, फ्री में। फर्मवेयर को कैसे डाउनलोड करेंगे आप? वो तो एम्बेडेड आते हैं पहले से ही। समझे नहीं समझे?
मॉडिफाइड तो वो भी नहीं होते हैं, मॉडिफाइड तो वो भी नहीं होते हैं, लेकिन वो आप फ्री में डाउनलोड नहीं करते, मतलब वो एम्बेडेड आते हैं पहले से ही। क्या आप कैमरा में एम्बेडेड सॉफ्टवेयर डालते हैं डाउनलोड करके? समझे नहीं समझे वर्षा जी? आपका आंसर मतलब ये तो करेक्ट है कि वो मॉडिफाई नहीं होते हैं। चलो बन रहे हैं आंसर। कल्कि जी C, Pooja B, Kajal D, Shubhangi two, Varsha yes got it, okay. कल्कि ओके सर, ठीक। बाकियों के आंसर नहीं बन रहे हैं। क्या आपको यहाँ पे आ, हमारा जो मैजिक नंबर का कॉन्सेप्ट है पता है? मैजिक नंबर, नए बच्चे ज्वाइन हुए हैं शायद आज, तो उनको भी मोबाइल के गिफ्टेड ऐप्स, हाँ फर्मवेयर तो एडेड फीचर्स है जो मिल आ, मिल जाए तो लाइफ झिंगा लाला। हम्म ठीक है। और कोई? Two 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 two, Sadhana two. तो यहाँ पे एक नंबर लिख रहा हूं मैं, मैजिक नंबर बोलते हैं इसे, वन टू फोर एट सिक्सटीन, काफी है, ठीक है, सही है, यहीं तक है। One two four eight sixteen magic number लिखा है। जिसको जिसको पता है, जिसको जिसको पता है बताइए। मैजिक नंबर 51, सर शुभ आंकड़ा आ गया है, 51 स्टूडेंट्स आर देयर. लाइक्स कितने हैं? लाइक्स भी देखो, अगर लाइक्स कम हुए हैं तो फिर तो दिक्कत है। 51 स्टूडेंट्स देख रहे हैं और 47 लाइक्स है। क्या शोभा देता है आपको? क्या शोभा देता है जिन्होंने लाइक नहीं किया है? आपको अच्छा लग रहा है? 53 students are there and 47 student like the video, नहीं शोभा देता है, ठीक है। तो चलिए, तो पहले तो हम 19 को कन्वर्ट कराते हैं इस बाइनरी लैंग्वेज में, या फिर बाइनरी को कन्वर्ट कराते हैं 19 में, ओके। हाँ, टू फोर जो one two four eight sixteen thirty two, उसके बाद जो भी इसके टू के पावर में आएगा, ठीक है, ऐसे आपको जाते जाना है। तो यहां पे क्या करना है मीनाक्षी जी, आपको अगर इस नंबर को कन्वर्ट कराना है 19 में, ठीक है, अगर आपके पास बाइनरी नंबर है और उसको कन्वर्ट कराना है आपको डेसिमल में, तो क्या करना है पता है? तो ऐसा एक मैजिक नंबर लिख लेना है। यहाँ पे आप 32 भी लिख सकते थे, लेकिन हमें उतनी जरूरत नहीं है इसलिए हमने नहीं लिखा। तो ये मैजिक नंबर हमने लिख लिया, और ये जो नंबर है हमारा, इसे इसके नीचे ऐसे मार्क कर लेना है, जैसे कि वन जीरो, उसके बाद वन जीरो वन, समझे? ऐसे आपने लिख लेना है। अब क्या करना है, जहां जहां वन है, जैसे कि यहां वन है, यहां वन है, यहां वन है, तो इन नंबर्स को आपको ऐड कर देना है। जैसे कि यहां पे किसको किसको ऐड करना है, 16 प्लस फोर प्लस वन कितना बना, 21 बना शायद, राइट, इसका 20 और ये 21, तो इस नंबर का क्या बनता है 21, राइट। क्या ये इक्वल टू 19 है? क्या ये इक्वल टू 19 है? ये इक्वल टू 19 है नहीं। हाँ, स्टेटमेंट 1 फॉल्स हो गया, समझे कैसे हुआ? स्टेटमेंट 1 फॉल्स हो गया, समझे? ऐसे ही आप इसे भी कन्वर्ट कराइए, इसको भी कन्वर्ट कराइए और इसको कन्वर्ट कराइए, इन दोनों का एडिशन करके फिर चेक कीजिएगा। या फिर दूसरा वे है, आप डायरेक्ट बाइनरी भी चेक कर सकते हैं। डायरेक्ट बाइनरी नहीं समझे आकांक्षा जी, इतना डिफिकल्ट सेट में नहीं आता है। हाँ, डिफिकल्टी तो नहीं आता है, लेकिन आपको पता होना बहुत जरूरी है। ऐसा थोड़ी है कि नहीं आएगा, ऐसा थोड़ी है, इतना डिफिकल्ट नहीं आएगा, लेकिन अगर छोटा भी आया तो आपको आना चाहिए। अगर हम रेडी रहेंगे, एक लाख फो, एक मतलब ऐसा हो कि आपका युद्ध होने जा रहा है और आप 1 लाख फौज के लिए रेडी है, वहां पे 10,000 अगर आपसे आगे से दुश्मन लेके आया तो आप तो जीत ही जाओगे। तो ऐसा आपको तैयारी करना है कि आप 1 लाख फौज के लिए ही तैयारी कीजिए, तो अगर 10,000 आ गए तो कोई दिक्कत नहीं होगा। ठीक है, समझे नहीं समझे? हाँ मानसी जी कोई दिक्कत है, नहीं समझा क्या? ये सिंपली है कि आपको ऐसे जो है ये मैजिक नंबर लिख लेना है, 1 2 4 8 16 32 एंड then जो भी है, ठीक है, 32 64 ऐसे लिखते जाना है। और जहां जहां आपका 1 है और उन नंबर्स के नीचे आपको ऐसे पीछे से, जैसे इस 1 के नीचे हमने इस 1 को रखा, इस 2 के नीचे 0 को रखा, 4 के नीचे 1 को रखा, 8 के नीचे 0 को, 16 के नीचे 1 को, और जहां जहां 1 है, जैसे कि यहां 1 था, यहां 1 था और यहां 1 था, तो इन 1 के रिगार्डिंग जो भी नंबर्स है, जैसे 16 है, 14 है और 1 है, इनको आपको सिंपली ऐड कर देना है। इनकी एडिशन कितनी हुई, 16 प्लस 4 प्लस 1 कितना हुआ ना, 21, राइट। क्या 21 इक्वल टू 19 है? तो नहीं है। समझे भाई, युद्ध क्यों करेंगे, एग्जाम देने जा रहे हैं। हाँ भाई एग्जाम ही देने जा रहे हैं, लेकिन एग्जाम्पल समझो यार, भावनाओं को समझो, लिटरली मीनिंग मत लो, ठीक है। समझे यहाँ पे, यहाँ पे समझे या नहीं समझे? यहां तक समझे रोहन जी, समझे क्या स्टेटमेंट? हाँ, स्टेटमेंट 2 भी समझाएंगे। तो आप सिंपली इसी मेथड से भी कर सकते हैं, जैसे हमने ये मेथड किया तो दोनों मेथड से करते हैं, ठीक है। इसको मैं मिटा दूं अब, इसका आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए, मैं इसको मिटाने जा रहा हूं, ठीक है। अब हम इस, इसको मिटाते हैं, ये समझ गए होंगे तो, अगर नहीं समझे तो फिर से बताएंगे, ऐसा कुछ नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है। जब तक आखिरी का बच्चा हमारा क्वालिफाई नहीं होगा तो हम तब तक जो है आगे नहीं बढ़ने वाले हैं, ठीक है। सारों को ही क्वालिफाई कराएंगे महाराष्ट्र सेट इस बार। शब्दों पर नहीं मीनिंग पर जाइए, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए, पहले तो आप इस मेथड से कीजिएगा कि पहले तो हम इस मेथड से करते हैं जैसे हमने अभी अभी चेंज किया था। तो मैंने लिखा यहाँ पे वन जीरो, दिख रहा है काफी ज्यादा छोटा हो गया, देखो वन जीरो वन वन, इस नंबर को मैंने यहाँ पे लिख लिया। तो इसको क्या करना है, मैजिक नंबर हमारा जो था वो ऐसे ही लिखना है। वन के नीचे वन आएगा, इसके नीचे टू आएगा, इसके नीचे फोर, इसके नीचे एट, और जहां जहां वन है, जैसे कि यहां वन है, यहां वन है, यहां वन है, तो इसके रिगार्डिंग जो वर्ड, सॉरी नंबर है उसको हम ऐड करते जाएंगे। तो यहाँ पे इसका आंसर कितना बन रहा है, eight plus two plus one, मतलब ये बना इलेवन, राइट। इसका कितना बना, इलेवन बन गया, समझे। अब ऐसे ही आपको क्या करना है, ऐसे ही आपको इसको कन्वर्ट कराना है। इसका कितना बनेगा, one one zero, one one zero. तो इसको कन्वर्ट करने के बाद वन टू फोर, तो फोर और टू इसका एडिशन कितना होगा, इसका एडिशन होगा सिक्स, राइट। और जब हम इलेवन और सिक्स की एडिशन करेंगे तो टोटल हमें कितना मिलेगा, इसका एडिशन मिलेगा हमें सेवनटीन, करेक्ट। अब हमें चेक करना है कि क्या इसकी जो, इसका जो डेसिमल नंबर है वो सेवनटीन था, इसका कितना था, ये और ये, सॉरी ये और ये सेम है, इसका कितना था, ट्वेंटी वन था ना, ट्वेंटी वन था। तो क्या ये करेक्ट है, क्या ये करेक्ट है, करेक्ट है या नहीं है? अरे भाई सिद्धार्थ सर कोई ट्रिक, सिद्धार्थ सर इसमें क्या ट्रिक देंगे, ये कंप्यूटर साइंस का सब मतलब क्वेश्चन है। अगर मैं आपको एक हार्ड ट्रिक बता दूं ना भाई, तो आप वहीं पे चक्कर खा, खा लोगे, राइट। ट्वेंटी वन था, राइट। तो ये तो गलत हो गया, ये अभी भी नहीं समझ आया आपको, ये अभी भी समझ नहीं आया आपको। किसी ने बोला है Siddharth sir trick, Saurabh sir wrong, क्या रॉन्ग, मैं गलत हूं, क्या गलत है इसमें भाई, क्लियर बताइए।
क्लियर है? ओके, समझ गए सर, दिमाग घूम गया सर। अरे भाई साहब इतना इजी ट्रिक, इसमें दिमाग घूम रहा है आपका। अब एक, एक दूसरा ट्रिक बताता हूं, मतलब दूसरा मतलब मेथड है, ये ट्रिक नहीं है, ये मेथड है, ओरिजिनल मेथड। अब यहाँ पे आपका दिमाग घूमेगा, लेकिन मैं इसीलिए नहीं बता रहा था क्योंकि जो नॉन मतलब कंप्यूटर साइंस फिजिक्स के स्टूडेंट है उनका तो पहले से ही दिमाग घूम जाएगा, इसीलिए नहीं समझा रहा था। तो इसको दूसरे मेथड से कैसे सॉल्व करते हैं, देखिए। अब यहाँ पे अगर हमारे पास ये नंबर है, कौन सा नंबर है ये, अब छोटा नंबर लेते हैं वन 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 जीरो, तो आपको इसको क्या करना होता है, इसको मल्टीपल करना होता है टू से, ओके, और टू के पावर में देना होता है आपको जीरो वन टू, और यहाँ पे अगर और ज्यादा नंबर्स है तो ऐसे आपको पावर्स बढ़ते जाएंगे। इसकी करनी है आपको एडिशन, इसकी करनी है एडिशन, तो क्या होगा, तो यहाँ पे क्या होगा, इसका टू टू दी पावर टू मतलब four, four one into four four, four plus two to the power one कितना टू, टू इंटू वन टू, और ये टू टू दी पावर जीरो मतलब वन, वन इंटू वन वन, तो ये कितना हो गया, सॉरी यहाँ पे जीरो है ना कि वन, ठीक है, तो ये जीरो इंटू वन क्या जीरो, इसका भी आंसर सिक्स हुआ। तो ये लंबा मेथड होता है, इसीलिए मैंने ये सिंपली मेथड आपको बताया था। यहाँ पे कोई मल्टीप्लीकेशन नहीं करना है, सिंपली आपको एडिशन करना है। सर मत बताओ <laughs> मत बताओ, ठीक है, इसीलिए नहीं बता रहा था कि वो हार्ड मेथड होता है। आपको सिंपली ये मेथड अगर कन्वर्ट कराना है, कोई भी नंबर कन्वर्ट करना है, कितना भी बड़ा हो, आप इस मेथड से इसे कन्वर्ट कर सकते हैं। अब एडिशन की बात करें आप, ठीक है, इसको आप एडिशन करके ऐसे भी कर सकते हैं दोनों का, पहले तो डेसिमल ले लीजिए और उसके बाद डेसिमल को ऐड करके आप चेक कर सकते हैं, या फिर अगर आपको ऐसे ही पूछा जाए कि आपको बाइनरी से ही सॉल्व करना है या फिर बाइनरी ही पूछा जाए तो आप क्या कर, करेंगे, वहां पे इसे भी मैं मिटा रहा हूं थोड़ी देर के लिए। देखिए कुछ रूल्स होते हैं काफी ज्यादा, मतलब आ, ये ना हो जाए कि आपके सर के ऊपर से चले जाए सारा, ठीक है।
एक ट्रिक है सर, एक बेसिक ट्रिक हम अपना सकते हैं यहाँ पे।
हाँ यस यस सर,
जैसे मान लो अब डेसिमल तो सबको पता ही होगा, एच सी एफ एल सी एम तो सबको पता ही होगा, तो मैं लिख कर रहा हूँ सर, मेरे को जितना आइडिया है मैं वो कर रहा हूँ, आप मेरे को बताना।
हाँ जी,
जैसे 19 है, अब देखो 19 को जब आपको कन्वर्ट करना होगा तो इसको डिवाइड करते जाओ, टू नाइन टू जा एटीन, नाइन टू जा एटीन, तो बच क्या रहा है, वन बच रहा है, तो यहाँ पे वन लिख दो, यहाँ पे वन लिख दो।
हाँ हाँ
फिर उसके बाद देखो टू फोर टू जा एट, फोर टू जा एट, एक बच रहा है तो यहाँ पे एक लिख लो। ओके, अब देखो यहाँ पे टू टू जा फोर, अब एच सी एफ एल सी एम तो सबको पता ही होगा, तो टू टू जा फोर, यहाँ पे रिमाइंडर क्या बच रहा है, जीरो बच रहा है, कट जा रहा है, तो जीरो लिख दो। अब यहाँ पे क्या बच रहा है, टू वन या टू, अब यहाँ पे क्या रिमाइंडर बच रहा है, जीरो बच रहा है। तो आपको ना नीचे तरफ से स्टार्ट करना है, नीचे तरफ से ऊपर जाना है। अब देखो यहाँ पे हो गया वन जीरो ठीक है ना सर, वन जीरो जीरो वन वन होना चाहिए, ये होना चाहिए one zero zero one zero zero one one होना चाहिए।
हाँ हाँ करेक्ट,
क्या ये सही है? ये तो गलत हो गया ना। क्या ये सही है? ये गलत हो गया। ये सबको समझ आ गया? ये सबको समझ आया कि नहीं आया? एचसीएफ एलसीएम तो सबको आता ही होगा, जो साइंस बैकग्राउंड से है एचसीएफ एलसीएम तो सबको आता ही होगा। समझ आया ये वाला? मैंने कैसे किया, 19 दिया था, टू नाइन जा एटीन किया तो ये रिमाइंडर 1 आया तो यहाँ पे 1 लिख दिया। टू फोर टू जा एट लिखा तो रिमाइंडर 1 आया तो 1 लिख दिया। टू टू जा फोर पूरा कट जा रहा है तो जीरो, टू वन जा टू, जीरो, तो वन जीरो जीरो वन वन। ये सबको समझ आया? आया कि नहीं? हाँ या ना भाई, ये तो बताओ। अगर गिर जाएगा एग्जाम में तो इस तरीके से आपको करना है। जो नॉन साइंस बैकग्राउंड से हैं, जो लाइफ साइंस से हैं, जो फिजिकल साइंस से है, केमिकल साइंस से है, मैं खुद ICT से नहीं हूं तो मैं अपने तरफ से बता रहा हूं। ये पहला प्रोसेस हो गया, ये पहला प्रोसेस हो गया। अब देखो, अब यहां पे देखो, अब यहां पे क्या दिया है, अब देखो पहला देखो वन, अब यहां पे देखो वन जीरो वन वन दिया है, वन जीरो वन वन दिया है। अब देखो उल्टा, उल्टा नंबर आना चाहिए हमें। उल्टा नंबर क्या है हमें पता है, जीरो वन टू थ्री फोर, ऐसे याद रखो जीरो वन टू थ्री फोर। अब उल्टा स्टार्ट करो, इधर से स्टार्ट करना, इधर से स्टार्ट करना। हम ऐसे जाएंगे, हम कैसे जाएंगे, ऐसे जाएंगे, उल्टा जाएंगे। अब पहले क्या करो, देखो one into zero, two to the power zero आएगा, one into two to the power zero आएगा। फिर यहाँ पे प्लस कर दो, प्लस कर दो, जैसे उर्दू में उल्टा लिखते हैं ना उसी तरीके से उल्टा जाएंगे। फिर one into two to the power one करो, वन करो, फिर प्लस करो यहाँ पे, फिर यहाँ पे जीरो है, zero into two to the power zero है, ओके। फिर प्लस करो यहाँ पे one into two to the power कितना आ जाएगा, सॉरी ये टू आएगा और ये आएगा आपका थ्री।
जीरो नहीं होगा।
अब क्या करना है, two to the power zero, two to the power zero जो होता है वो वन होता है, तो वन आ गया। फिर प्लस करो, टू टू द पावर वन हो गया क्या, टू, तो टू, टू वन जा two plus two to the power four, four into zero है जीरो हो गया, two to the power eight, eight आ गया। अब इसको ऐड कर दो, आठ दो दस और ग्यारह, बस ऐसे ही तो करना है आपको, आठ दस एक ग्यारह। ये तो और भी कंफ्यूजन है।
हाँ वही तो, ये, ये ओरिजिनल मेथड है, लेकिन इसीलिए नहीं बताया था कि यहाँ पे।
ये, ये और ये मेथड जो होता है ना, ये नॉन साइंस, देखिए अगर, अगर आप कंप्यूटर साइंस स्टूडेंट को पूछोगे तो वो अपने तरफ से बताएगा।
हाँ हाँ हाँ
ये मेथड हमने समझा था, देखिए मैं कंप्यूटर साइंस से नहीं हूं तो ये मेथड से हमने समझा था, ओके।
जी जी जी
अब क्लास सेवन क्लास एट में हमें इसी मेथड से पढ़ाया जाता था।
हाँ ये, ये और भी कंफ्यूजिंग है।
देखिए टेंशन मत लीजिए, टेंशन मत लीजिए, ये जो mh set के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं ना, ऐसे क्वेश्चंस नहीं पूछा जाएगा आपको, इतना मतलब छोटे छोटे क्वेश्चन पूछे जाएंगे।
हाँ ये मतलब छोटे छोटे क्वेश्चन आएंगे। हाँ
जैसे मान लो 19 का पूछेंगे क्या है, तो ये आप कर सकते हो, और या फिर इस तरीके से पूछेंगे, इतना डिफिकल्ट नहीं जाएगा।
हाँ
चलिए टेंशन मत लीजिए, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं।
ठीक है, ठीक है। तो मैजिक नंबर वाला समझ नहीं आया कि आपको? मैजिक नंबर वाला तो समझ आना चाहिए, क्योंकि वहां पे कोई आपको मल्टीप्लीकेशन नहीं करना होता है, वहां पे सिर्फ आपको एडिशन करना है, ठीक है, एडिशन करना है। समझे नहीं समझे? मैजिक नंबर भी नहीं समझ में आया आपको? मैजिक नंबर इजियर था इससे, as compare to this magic number काफी ज्यादा सिंपल था। हाँ जी, मैजिक नंबर वाला तो समझ में आना चाहिए, हमें तो आता ही है, ठीक है। Last method was easy, okay, मतलब जिसको भी, अ, समझ आ जाए, जो, जो भी, ठीक है, वो मेथड से आप समझ सकते हैं। चलो आगे बढ़ते हैं। तो statement both are false, okay, both are false. Sir zero का जो टू की पावर बता दो, कट जाएगा क्या? हाँ, क्योंकि टू की पावर जीरो हो या फिर किसी भी नंबर की पावर, एन नंबर है मेरा, उसका पावर अगर जीरो होता है तो उसका आंसर जो है वन होता है, हमेशा हमेशा के लिए, हमेशा हमेशा n to the power zero one होता है, समझे? हाँ, नेक्स्ट क्वेश्चन प्लीज। चलो आगे बढ़ते हैं। इसका बताओ, वर्ल्ड वाइड वेब किसने इन्वेंट किया हुआ है? हाँ, first method was easy, teaching physics makes me happy बोल रहे हैं कि जो मैजिक नंबर वाला था काफी इजियर है, वहां पे कोई आपको मल्टीप्लिकेशन नहीं करना है, कुछ नहीं, सिर्फ मैजिक नंबर लिखना है, उसके नंबर, उसके नीचे जो है बाइनरी नंबर लिख देना है और जहां जहां वन है उनकी एडिशन कर देनी है, इजियर है, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन सर, ठीक है, भाग्यश्री माड़ी, मीनाक्षी पवार, मानसी, काजल देवी, पूजा, स्नेहल, बबीता, और कोई? काजल, एसडी, योगेश, हाँ जी, और chemistry hub, teaching makes me happy, teaching physics makes me happy, Pooja Yadav, teaching physics, आप तो फिजिक्स बैकग्राउंड से दिख रहे हैं, तो आपको ये कैसे नहीं समझ आया? ये जो लास्ट वाला मेथड था ये तो आपको आना चाहिए था, क्योंकि फिजिक्स में तो होता है ये, इलेक्ट्रॉनिक्स में बाइनरी लैंग्वेज कन्वर्जेंस या नंबर सिस्टम आप में होता है फिजिक्स में, कंप्यूटर साइंस से ज़्यादा तो आपके फिजिक्स में होता है जी। सारों का answer four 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 four. Bill Gates नहीं है क्या जो डॉली चाय वाले के साथ चाय पीता है?
डॉली चाय वाले के साथ चाय जो पीता है, बिल गेट्स। हाँ, वर्षा, आकांक्षा, वेदिका, शुभांगी, साधना, फिरदौस, काकली, सॉरी अगर मैं आपका नाम ठीक से नहीं प्रोनाउंस कर रहा हूं तो, काकली कुछ मंडल है, ठीक है, सरनेम ले लेते हैं मंडल, एस डी, हाँ मैजिक्स नंबर वाला आपको समझ आ गया। चलो तो टिम बर्नर्स ली सारों का करेक्ट आंसर है। W W W world wide web का आविष्कार किसने किया था? टिम बर्नर्स ली ने किया था। जॉइन नहीं हो रहा है सर, ज्वाइन नहीं हो पा रहा है सर। क्या सर हमको लाइफ साइंस के स्टूडेंट है सर, हमें वैसे क्यों नहीं आते हैं? PAPER1 में आपको भी आएंगे, ऐसा कोई नहीं है। PAPER1 सारों का जो है यहाँ पे कॉमन होता है, चाहे वो लाइफ साइंस का हो चाहे वो कोई भी कंप्यूटर साइंस का हो, ठीक है। मतलब इसीलिए तो इजियर क्वेश्चन होते हैं, इसीलिए होते हैं क्योंकि लाइफ साइंस के स्टूडेंट को क्या करना है कि बाइनरी नंबर कन्वर्जन ये वो, लेकिन फिर भी आपको दिए जाते हैं सिर्फ आपका टेस्ट लेने के लिए, ठीक है। चलो इसका आंसर, इसका आंसर नहीं, ये IFAS का पोर्टल है, IFAS online dot com, ठीक है, IFAS online dot com. तो इस पे जाके आप फ्री में क्या-क्या ले सकते हैं, डेमो वीडियोस डाउनलोड कर सकते हैं, देख सकते हैं, ऑल अबाउट एग्जाम, एग्जाम के बारे में सारी डिटेल्स ले सकते हैं, सिलेबस के बारे में जानकारी ले सकते हैं। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर 2004 से अवेलेबल है, ठीक है, 2004 से PAPER1 के बारे में अगर बात करें तो 2004 से लेकर आज तक के सारे एग्जाम पेपर जो है यहाँ पे अवेलेबल है। उसके बाद cut offs and paper analysis सारा कुछ यहाँ पे फ्री में अवेलेबल हो जाता है IFAS online dot com इस पोर्टल के अंदर। आप अभी जाकर चेक कर सकते हैं आफ्टर द क्लास। यस,
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है आपको रिसर्च एप्टीट्यूड से। अब देखिए बहुत सारे बच्चे छोड़ के चले गए, क्यों छोड़ के चले गए, क्यों छोड़ के चले गए सब कोई? हाँ मैं फिर से बोल रहा हूं, आज मुझे सबका एनर्जी बहुत डाउन लग रहा है। तीन दिन के बाद एग्जाम है, आफ्टर थ्री डेज एग्जाम है और एनर्जी बहुत डाउन लग रहा है। अब देखो आपका अगर एनर्जी डाउन हो जाएगा ना, अगर आपका एनर्जी डाउन हो जाएगा ना तो वो बहुत दिक्कत वाली बात है। तो आप अपना एनर्जी हमेशा हाई रखिए, ओके। अब देखिए एक क्वेश्चंस के वजह से क्लास छोड़ के चले जाना ये कायरता की मतलब बात है। हम कायर नहीं है, हम पढ़ रहे हैं, मेहनत कर रहे हैं, मतलब हमें एग्जाम क्लियर करना है, ओके। तो इसी के लिए थकना नहीं है, हारना नहीं है। तीन दिन की बात है, एक बार सेट क्लियर हो गया उसके बाद जिंदगी सेट है, याद रखो ये चीज। Internal criticism is done to what? Internal criticism is done to what?
To verify the accuracy of sources, to verify the authenticity of the sources, to verify the objective, to verify the accuracy and authenticity of the sources. ये सेट के सवाल है, पूछे गए सवाल है, जल्दी से इसका आंसर बताओ। किसी को इंटरनल क्रिटिसिज्म क्यों किया जाता है? आप क्रिटिसिज्म क्यों करते हो? Why you done go for internal criticism? आपको एक्यूरेसी चाहिए, आपको ऑथेंटिसिटी चाहिए, क्या क्यों चाहिए आपको, क्यों? मुझे तो एनर्जी सबका डाउन लग रहा है, दो तीन जन को छोड़ के बाकी सबका एनर्जी डाउन लग रहा है। हमारा क्या है, अब आपको हम पढ़ा रहे हैं, फिर नेक्स्ट बैच को फिर पढ़ाएंगे, हमारा क्या है। बट आपको इस एग्जाम को क्लियर करना है कि नहीं करना है? अब क्या ये पा-, पांच साल का यु-, अ, योजना बनाना है क्या? पांच साल के लिए हम पढ़ते ही रहेंगे, set exam देते ही रहेंगे? भाई जितना जल्दी हो रहा है एग्जाम को क्लियर करो, निकलो। अब पैटर्न चेंज हो जाएगा, नेगेटिव मार्किंग आ जाएगा, फिर और पछताओगे। अब सी एस I R NET का जो स्टूडेंट्स हो यहाँ पे देते हो, नेगेटिव मार्किंग है कि नहीं वहाँ पे? अब सेट में तो नेगेटिव मार्किंग है नहीं, क्यों ना अपने सेट एग्जाम्स को क्वालिफाई करके अपने ही राज्य में, अपने ही स्टेट में कहीं पे असिस्टेंट प्रोफेसर बनना जाए। नहीं है एनर्जी, मुझे लग रहा है, क्योंकि 50 स्टूडेंट्स थे, समझ रहे हो नहीं, 50 जन थे, 50 से अभी कितने हैं, 33 स्टूडेंट्स आर देयर, 33 स्टूडेंट्स आर देयर। तो गाना तो सुना ही होगा, इसमें तेरा घाटा हमरा कुछ नहीं जाता। तो देखो इसका करेक्ट आंसर क्या है, option number D is the right answer for this question. Accuracy और ऑथेंटिसिटी के बारे में पता चलता है। Next question, blue baby syndrome क्या होता है? Contamination of water by blue baby syndrome को, ब्लू बेबी सिंड्रोम, ब्लू मतलब नीला, नीला बेबी सिंड्रोम जो होता है जिसका नाम क्या है, मैथ, मैथ्योबो, अब अजीब सा नाम है, प्रोनाउंस भी नहीं कर सकते यहाँ पे, methaemoglobinaemia is caused by the contamination of water by what. देखिए जिसको जाना है जा सकते हैं, बाद में एग्जाम क्लियर नहीं होगा तो बाद में आकर रोना मत कि सर हमारा एक बज, एक मार्क के वजह से रह गया, हमारा दो मार्क के वजह से रह गया सर। ओके, बाद में मत बोलना कि यही क्वेश्चन सर गिरा था और ये क्वेश्चंस के वजह से ही हमारा एग्जाम क्लियर नहीं हो पाया। फिर तब मैं बोलूंगा ना क्लासेस क्यों नहीं लगाए थे, क्लासेस क्यों नहीं देखे थे। आपके लिए मैराथन लिया जा रहा है तो उसका उपयोग करने का कोशिश करो, उसका बेनिफिट लेने का कोशिश करो। अब ऐसा नहीं कि बोरिंग लग रहा है क्लासेस छोड़ के ही चले जाएंगे, क्या फायदा है? कुछ फायदा होगा? नहीं होगा। तो समझदार हो, पीजी कर चुके हो, आपको पता है कि आपके लिए क्या फायदे हैं क्या नुकसान है। तो nitrate is the right answer for this question. देखो सी आंसर्स आ रहे हैं। अब आप set exam में जाओगे, सी आंसर्स करके आओगे, एक मार्क गया आपका, एक मार्क गया। और वही जगह में एक अगर एक बच्चा नाइट्रेट आंसर करके आ रहा है, उसका एक आंसर सही, कट ऑफ हाई कर देगा, एक ब-, एक मार्क की वजह से एग्जाम गया, चलो कोई बात नहीं। Love canal tragedy, love canal tragedy was caused due to what? मैं तो 100 का टारगेट कर रहा था, मैं तो 100 का टारगेट लेके गया था, अब 31 ही बचे हैं। देखो मैं फिर से बोल रहा हूं, आपके ऊपर डिपेंड करता है सेशंस। आप जितना ज्यादा मोटिवेशन के साथ पढ़ोगे, जितने ज्यादा स्टूडेंट के साथ शेयर करोगे, उतना ही टीचर उतना मोटिवेटेड रहेंगे और आपके लिए और क्वेश्चंस करवाएंगे। अगर आपको ही इंटरेस्ट नहीं है, आपको ही करना नहीं है, तो हम क्यों करें सेशंस? खाना खाने गए होंगे सर, खाना खाते हुए भी क्लासेस कर सकते हैं। हम भी तो बिना खाए क्लासेस ले रहे हैं यहाँ पे, हमें भी भूख लग रहा है, हम भी तो बोल सकते चलो तो एंड करके चले जाएंगे क्लास खाने के लिए, क्लास को यहीं पे एंड करके खाने के लिए चले जाएंगे। हम क्यों यहाँ पे मेहनत कर रहे हैं? मेरे को क्या मिलेगा? मैंने, मैंने क्लियर किया है set exam, मैंने जेआरएफ निकाला है UGC NET में। सीरियस तो होना नहीं चाहता हूं, बट आप सब सीरियस कर रहे हो। मैं सीरियस तो होना नहीं चाहता हूं, बट आप सब सीरियस कर रहे हो मुझे यहाँ पे। सो करेक्ट आंसर क्या होगा? लव कैनल ट्रेजेडी क्या है? सबका गलत, सबका गलत, किसी एक का भी सही नहीं है। और ये क्वेश्चन आपके सेट में पूछा है। मैं फिर से बोल रहा हूं, ये सेट के सवाल है, ये सेट में पूछे गए सवाल है, महाराष्ट्र सेट में नहीं है, दूसरे कोई set exam में पूछा गया था। क्या पता यही क्वेश्चंस आपको महाराष्ट्र सेट में पूछा, पूछ लिया जाएगा तो क्या करोगे? लव कैनल ट्रेजेडी क्या होता है? Dumping of hazardous chemical in the landfill, याद रखो। Option number A is the right answer. Okay, अब जो ऑप्शन नंबर सी कोई बता रहा है कि यहाँ पे? अच्छा हुआ कोई सी नहीं बताया। Love big fight among the couples, अच्छा हुआ कोई सी नहीं बताया। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो लव कैनल ट्रेजेडी क्या है? यहां पे, यहां पे क्या हुआ था, यहां पे ना बहुत सारे जो केमिकल वेस्ट थे उसको क्या किया था, डंप कर दिया गया था, डंप कर दिया गया था। ओके, कैनल में, कैनल मतलब समझते हो कि नहीं, नाला जो होता है नाला, तो कैनल में डंप कर दिया गया था। केमिकल वेस्ट में क्या क्या थे, जैसे पॉलीक्लोरिनेटेड बाइफिनाइल्स, डाइऑक्साइंस, पेस्टिसाइड्स, ये सबको डंप कर दिया गया था। नेक्स्ट, अब देखो जो भी महाराष्ट्र set exam को टारगेट कर रहे हैं, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आपने अभी तक दिया है कि नहीं दिया टेस्ट सीरीज। अगर आप सीरियस हो एग्जाम्स को लेके, अगर आप सीरियस हो कि 7 तारीख मुझे एग्जाम क्लियर करना है दोबारा और मुझे नेक्स्ट अटेम्प्ट के लिए प्रिपेयर नहीं करना है, तो I hope कि सबने 1 रुपया के जाके टेस्ट सीरीज लगा लिया होगा। अगर आपने अभी तक नहीं लगाया है तो तीन दिन का समय बचा है, अभी जाके एक रुपया में टेस्ट सीरीज लगा लीजिए। मैनेजमेंट, अगर आपका PAPER1 है तो PAPER1 का ही लगाइए। कंप्यूटर साइंस, अगर आपके कोई फ्रेंड है कंप्यूटर साइंस से, इंग्लिश से, ज्योग्राफी से, कॉमर्स से, इकोनॉमिक्स से, उनको भी रेफर करो, उनको भी बताओ।
साइंस वाले स्टूडेंट के लिए भी।
साइंस वाले स्टूडेंट्स के लिए भी है, जो भी life science, physical science, chemical science से बिलोंग करते हैं उनके लिए भी चल रहा है एक रुपया का टेस्ट सीरीज। जाइए ऐप में विजिट कीजिए और टेस्ट सीरीज लगाइए, मैं बार बार बोल रहा हूं।
और प्रोमो कोड
ओके, और प्रोमो कोड यूज करना है आपको, IFS 99 का प्रोमो कोड यूज करना है और आप जाके दे सकते हैं test.
IFAS 99।
Next question, which of the following gases has maximum contribution to enhance green house effect? अगर ये क्वेश्चन कोई गलत करेगा ना तो मेरे मतलब मैं और कुछ बोलूंगा नहीं, चुपचाप चले जाना हिमालय की तरफ, हिमालय की तरफ चुपचाप चले जाना, टिकट भी मैं नहीं करूंगा। Which of the following gases has maximum contribution to enhance greenhouse effect? Methane, chlorofluorocarbon, nitrous oxide या फिर कार्बन डाइऑक्साइड।
सर आ गए वापस स्टूडेंट्स, खाना खाने ही गए थे वो शायद।
हम्म, देखिए खाना वाना बाद में खाना, सात तारीख के बाद खाना,
<laughs> तब तक भूखे रहो।
तब तक भूखे रहो। चलिए जल्दी जल्दी आंसर्स कीजिए, क्विक क्विक एवरीवन, फटाफट से। लेस देन थर्टी सेकेंड वाला सवाल है, लेस देन थर्टी सेकेंड। चलिए, very well done chemistry hub, teaching physics makes me happy and, uh, Yogesh, बहुत बढ़िया। Yes, so what will the right answer for this question? Chlorofluorocarbons आपका गलत आंसर हो जाता है। वेरी वेल डन सुरेखा, क्या है? क्लोरोफ्लोरोकार्बन्स आपका गलत आंसर हो जाता है। Very well done Kajal. Carbon dioxide is the right answer for this question. What will the right answer for this question? Carbon dioxide. Six greenhouse gases, six greenhouse gases याद है किसी को? आई थिंक कल आपने पढ़ा होगा। टोटल सिक्स ग्रीन हाउस गैसेस होते हैं, टोटल सिक्स ग्रीन हाउस गैसेस होते हैं। इसको याद करने का तरीका भी मैंने बताया था। कार में, कार में हाई होकर परफ्यूम लगाकर, परफ्यूम लगाकर सो गए, परफ्यूम लगाकर सो गए। ओके, कार में हाई होकर परफ्यूम लगाकर सो गए। कार से याद रखो कार्बन डाइऑक्साइड, में से याद रखो मीथेन, हाई से याद रखो हाइड्रोफ्लोरोकार्बन्स, परफ्यूम से याद रखो परफ्लोरोकार्बन्स, और सो गए से याद रखो sulphur hexafluoride. So this are the six green house gases.
तो सबसे ज्यादा कौन है? कार्बन डाइऑक्साइड, याद रखो। ओके, तो अर्थ में ग्रीन हाउस गैसेस कौन कौन है? वाटर वेपर हो गया, कार्बन डाइऑक्साइड हो गया, मीथेन हो गया, नाइट्रस ऑक्साइड हो गया, ओजोन हो गया, क्लोरोफ्लोरोकार्बन हो गया। और कार्बन डाइऑक्साइड जो होता है ना, वो अकेले ही रेस्पॉन्सिबल होता है, अकेले ही रेस्पॉन्सिबल होता है, साठ परसेंट रेस्पॉन्सिबल होता है ग्रीन हाउस गैसेस फैलाने के लिए। डायरेक्ट सवाल पूछे जाएंगे। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा है, the headquarter, the head office of NBA, National Biodiversity Authority. National Biodiversity Authority कहां पे सिचुएटेड है? चेन्नई, न्यू दिल्ली, जम्मू या फिर Bengaluru? Head office of National Biodiversity Authority कहां पे है? मैं सीरियस होना नहीं चाहता हूं, बट आप सब मुझे सीरियस बनाते हो, कोई बात नहीं, सीरियस बनाओ। अब मैं जब सीरियस होता हूं ना, मेरे निमोनिक्स नहीं आते। मैं जब सीरियस हो जाता हूं ना, निमोनिक्स नहीं आते मुझे। शेयर करो, शेयर क्यों कर, शेयर क्यों नहीं कर रहे हो? Why only 38 people are there? Why? 50 से 38 क्यों हुए? 50 से 42 क्यों हुए? बेंगलुरु। चलिए बहुत बढ़िया। Sadhana Yogesh, Sadhana Yogesh, Kajal, chemistry hub, Yashika, Snehal life, Snehal life, बहुत बढ़िया, आप ही के साथ रिलेटेड है और आपका आंसर बिल्कुल गलत हो जाता है, बिल्कुल गलत हो जाता है। आपके साथ रिलेटेड है बायोडाइवर्सिटी, लाइफ साइंस वालों। नेशनल बायोडाइवर्सिटी अथॉरिटी कहां पे सिचुएटेड है? चेन्नई में सिचुएटेड है, याद रखो Chennai is the right answer for this question, option number A. ऐसे करोगे एग्जाम। अब देखो नेशनल बायोडाइवर्सिटी अथॉरिटी किसके द्वारा एस्टेब्लिश हुआ था? भारत सरकार के द्वारा एस्टेब्लिश किया गया था। नेशनल बायोडाइवर्सिटी अथॉरिटी कब एस्टेब्लिश हुआ था? 2003 में एस्टेब्लिश हुआ था। अब ये क्या है? ये आपका एक स्टैट्यूटरी बॉडी है। अब स्टैट्यूटरी बॉडी मतलब स्टैट्यूटरी, स्टैट्यूटरी ओहदा मिला है, मतलब ये रेगुलेट खुद कर सकते हैं, मॉनिटर कर सकते हैं, ओके, एडवाइस दे सकते हैं भारत सरकार को, किसके रिलेटेड, किस तरीके से बायोलॉजिकल रिसोर्सेस को यूज किया जा रहा है, किस तरीके से जितने भी रिसोर्सेस हैं उनको प्रॉपर तरीके से यूटिलाइज किया जा रहा है, बायोलॉजिकल, खास करके बायोडाइवर्सिटी, बायोलॉजिकल रिसोर्सेस को किस तरीके से उपयोग कर रहे हो। इसका हेडक्वार्टर कहां पे? चेन्नई में है, तमिलनाडु, चेन्नई तमिलनाडु में इसका हेडक्वार्टर है।
अब देखो जो बच्चा देख रहा है क्लास गलत हो रहा है कोई बात नहीं, बट एटलीस्ट अगर ये प्रश्न पूछे जाते हैं related to national biodiversity authority वो कर सकता है। अब उनके बारे में सोचो जो कि देखा ही नहीं है, पढ़ा ही नहीं है, वो तो एनबीए देखेगा और टिक करेगा, नेशनल बोर्ड ऑफ एक्रीडिटेशन को टिक कर देगा। तो यही होता है फर्क। जो एग्जाम क्लियर करते हैं ना, वो एग्जाम क्लियर क्यों कर रहे हैं? क्योंकि वो कंसिस्टेंसी बनाए रखते हैं, पेशेंस रहता है उनके अंदर में। ओके, पेशेंस होता है, कंसिस्टेंसी होता है, मेहनत करते रहते हैं, मेहनत करते रहते हैं, समझ रहे हो कि नहीं? अब ऐसा नहीं कि एक क्वेश्चन बोर लगा, एक क्वेश्चन गलत हो गया और हम क्लास ही छोड़ के चले जाएंगे, कुछ नहीं होगा। एग्जाम हॉल में छोड़ के आ सकते हो? नहीं आ सकते हो ना। एग्जाम, ये एग्जाम ऐसा खाली पीली एग्जाम नहीं है ये आपके लिए, ये आपका जिंदगी बनाएगा, ये जिंदगी के साथ रिलेटेड है, ये जिंदगी बना भी सकता है, जिंदगी खराब भी कर सकता है। तो कभी भी ये जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स को, कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स को कभी भी लाइटली लिया मत करो। ये आपका वो सेमेस्टर वाला एग्जाम नहीं है कि एक अटेम्प्ट फेल हो गया तो दूसरा अटेम्प्ट है मेरे लिए एग्जाम देने के लिए, कि डिबार्ड लग गया तो नेक्स्ट अटेम्प्ट है मैं इसको क्लियर कर सकता हूं, कर सकती हूं। तो कभी भी इसको लाइटली लिया मत करो। Next question, Miss Madhu on a web link receive in a message on her phone which promises her a complimentary trip to a destination of her choice. She forwarded his message to her friend Arun and asked him to do the same. But Arun ने रिफ्यूज कर दिया और मधु को उसने ये बोला कि देख ये तेरा प्राइवेट और पर्सनल इंफॉर्मेशन है, ओके, जैसे आपका ऑनलाइन अकाउंट नेम हो गया, लॉगिन इंफॉर्मेशन हो गया, पासवर्ड है, कोई चोरी कर सकता है। तो आपको मधु को यहाँ पे कौन से अटैक से सतर्क रहना है? फिशिंग, स्पैमिंग, स्कैमिंग या फिर प्लेगरिज्म? क्लियर नहीं दिख रहा है। रिजोल्यूशंस बढ़ाइए, teaching physics makes me happy, resolutions बढ़ाइए। चलिए
चलिए, हो रहा है नहीं हो रहा है, बन रहा है ये। Miss Madhu clicks on a web link received in a message on her phone which promises her a complimentary trip, trip to a destination of her choice. She forwarded this message to her friend Arun and asked him to do the same, but Arun refuses and tells Madhu that her personal and private information such as online account names, login information and password can be stolen and she should be careful of such dash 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 attacks. तो कौन सा अटैक होता है ये?
कौन सा अटैक होता है? हाँ, कुछ बच्चे तो दे रहे हैं, कुछ बच्चे जो उंगली पे गिन सकते हैं इतने बच्चे करेक्ट आंसर दे रहे हैं। चलो बताइए, फास्ट बताइए।
पाँच उंगली में भी नहीं आ रहे हैं सर।
जी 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 हाँ, और, और बड़े करेक्ट आंसर की संख्या और बढ़ चुकी है थोड़ी सी, और हाँ और एक बढ़ गया है, ठीक है। हाँ, मछली का जाल, माया जाल, जस मछली का जाल, बताओ मछली का जाल, मछली का जाल, मछली की तरह फंसाया जा रहा है, आपको एक लालच दिया जा रहा है। जैसे मछली को हम, वो होता है ना शिकारी के पास जो मछली पकड़ने जाते हैं तो ऐसे कांटे में कुछ आ, खाने की चीजें फंसाई जाती है। जैसे कि आपको आ, यहाँ पे क्या फंसाया जा रहा है, आपको आपको चिपकाया जा रहा है कि आपको कॉम्प्लीमेंट्री ट्रिप मिलेगा। जैसे हम मछली को देते हैं कि आपको खाना दिया जा रहा है, लेकिन एक्चुअल में हम खाना देना चाहते हैं क्या मछली को? नहीं, हम उसे पकड़ना चाहते हैं, राइट, हम उसे खाना चाहते हैं। वैसे ही ये आपको खाना चाहता है, यस, आपको एक खाना दिया जा रहा है, क्या दिया जा रहा है कि आपको कॉम्प्लीमेंट्री ट्रिप मिलेगा। समझे? समझे? चलो जी, चलो, करेक्ट आंसर इज फिशिंग। आपको क्या किया जा रहा है? जाल में फंसाया जा रहा है, कुछ खाना देके आपको जाल में फंसाया जा रहा है। समझे? हुआ? समझा? नहीं, नहीं समझा, नहीं समझा। ओके, चलो आगे बढ़ना है। हो गए सारे के आंसर? यस, यहां पे आपको उसके बारे में डिटेल्स भी दी जाए, दी गई, ठीक है। स्पैम क्या है? जैसे कि आपको पता है कि आ, कोई यूट्यूबर्स या फिर जैसे कोई लाइव स्ट्रीम होता है तो वहां पे बहुत सारे मैसेज जब आते हैं सेम टाइप के, वो आ रहा था ना विनोद विनोद विनोद, तब बहुत चल रहा था कि स्पैम करना, ये स्पैम मत करो भाई, स्पैम मत करो भाई। वो क्या होता है? जो अनचाहे मैसेजेस जो बार बार आते हैं, ठीक है, समझ लो, समझ लो, ओके, यस, क्लियर। तो spam is unsolicited email, instant messages और social media messages. The messages are fairly easy to spot and can be damaging if you open or respond. अनचाहे ईमेल, ये क्या है? अनचाहे ईमेल। आपके ईमेल में भी एक सेक्शन होता है स्पैम का, जो अनचाहा है, ठीक है, समझे आपको, आपको जरूरत नहीं है वैसे, ठीक है, समझे, ओके, सारे समझ गए हैं, स्पैम भी समझ गए, आपको नहीं चाहिए ऐसे, ओके। फिशिंग, फिशिंग क्या है? Phishing is an email sent from internet. Email हो सकता है या फिर मैसेज हो सकता है, आपके जो एसएमएस में आते हैं ना, एसएमएस में भी आ सकते हैं आपके फिशिंग अटैक।
Phishing is a email sent from internet criminal disguised as a email from legitimate. जैसे कि वहां पे क्या बताया था कि हम किसी एक कंपनी से हैं और आपको हम ट्रिप दे रहे हैं, कोई ऑफर चल रहा है, ऐसा कुछ बोला जाता है। वहां पे आपको क्या बोला जाता है कि हम लेजिटिमेट है, ऐसे आपको दिखाया जाता है। Disguised as an email from legitimate trustworthy source, this message is meant to lure you into revealing sensitive or confidential information. और वहां पे जैसे अरुण ने बताया था, अरुण ने क्या बोला था कि तेरा इंफॉर्मेशन जो पर्सनल इंफॉर्मेशन है, तेरा यूजर नेम, पासवर्ड, ठीक है, बैंक डिटेल्स, ये सारा ले लिया जाएगा, राइट। तो इसी वजह से इसे क्या बोला जाता है, फिशिंग। ओके, खूप छान समजले गुरुवर्य, वाह। चला पुढे पुढे चला आणि हे बघा आता स्पीयर फिशिंग। स्पीयर फिशिंग काय है, क्या होता है spear phishing? Spear phishing occurs when criminals obtain information about you from websites or social networking sites and customize a phishing scheme to you. तो यहाँ पे क्या है, यहाँ पे आप किसी लिंक पे क्लिक नहीं कर रहे हैं। जैसे आप कहीं पे गए हैं, जैसे किसी वेबसाइट में, अब फेसबुक पे आपको बहुत सारा डिटेल्स पुट कर देते हैं, या फिर जब सर हम दो तीन साल पहले या फिर मतलब अब अब तो कम हो चुका है, लेकिन पहले बहुत चलता था, दिवाली आ गई कि ये ऑफर चल रहा है, आप यहां से ले सकते हैं, वहां पे आपको जो है डिटेल मांगी जाती थी, तो वो डिटेल किसी और को बेची जाती थी, जैसे कोई स्कैमर है या अटैकर है, उसको बेची जाती थी, और वो अटैकर क्या करेगा, आपको फिश करेगा, फिर फिर आपको वो फिशिंग करे, करी जाएगी आपकी इंफॉर्मेशन लेके, राइट। तो ये क्या है, स्पीयर फिशिंग, जहां पे आप किसी लिंक पे नहीं क्लिक कर रहे हैं, यहां पे आप क्या कर रहे हैं, आप खुद से डिटेल्स दे रहे हैं, ठीक है। और फिशिंग में क्या होता है, आपको आप डिटेल नहीं दे रहे हैं, आप किसी लिंक पे क्लिक करते हैं तो ऑटोमेटिक आपकी डिटेल्स वहां पे चली जाती है। समझे नहीं समझे, समझे नहीं समझे? सर अगर अरुण ने ना बोला होता तो तो <laughs> अब तो क्या होता, तो ये तो आपको पता है क्या होता है रोज, ठीक है। स्पूफिंग क्या है? Spoofing describes criminal who inter sorry impersonates another individual or organization with the intent to gather personal or business information. Spoofing क्या है? किसी दूसरे का भेस बदल के आना। जैसे आपको पता है कि कई वेबसाइट्स ऐसी होती है, जैसे अमेजॉन डॉट कॉम है तो वहां पे लगा दिया जाएगा अमेजॉन डॉट और कुछ डॉट के बाद कुछ और लगा दिया जाएगा, या फिर अमेजॉन का अमेजॉन कर दिया जाएगा। ऐसा थोड़ा मतलब थोड़ा कुछ चेंज करके आपको क्या दूसरों का भेस बदल के जब लिजिटिमेट सोर्स होने का जब दिखावा करते हैं क्रिमिनल्स, उसे हम स्पूफिंग कहते हैं। समझे? टीचर के लिए टीचिंग वॉल स्कीम से पैसा फंसाया जाएगा, बिना इंटरव्यू से नौकरी पक्का। यस, ऐसे ऐसे आपको बिना इंटरव्यू के नौकरी दिया जाएगा। ऐसे जो है ये भी क्या है, ये अटैक है, ठीक है, साइबर अटैक्स। चलिए आगे, और फार्मिंग क्या है? Pharming is a malicious website that resembles a legitimate website use to gather user name and password. जैसे कि अभी एग्जांपल दिया हमने, हमने कि किसी दूसरे की मतलब बहरूपिया, किसी दूसरे का होने का मतलब आप दिखावा करते हैं। ओके, इसे आप क्या कहते हैं? फार्मिंग। ओके, चलो तो यहाँ पे अरे इसका तो आंसर आ गया। चलिए, तो which Indian act makes it illegal to knowingly spread a computer virus? तो कौन सा एक्ट आपको मतलब, अ, कंप्यूटर वायरस फैलाना इलीगल बनाता है नोइंगली? अगर आपको पता नहीं है फिर तो ठीक है, लेकिन आप जानबूझकर अगर वायरस फैलाते हैं तो कौन सा एक्ट आपको यहाँ पे ये जो काम है ये इलीगल बनाता है? हाँ हम समझे, ठीक है। पुलिस, पुलिस के वर्दी में चोर घूम रहे हैं। हम्म, यस। स्पूफिंग एंड फार्मिंग में क्या डिफरेंस है? स्पूफिंग और फार्मिंग में क्या डिफरेंस है? स्पूफिंग में क्या है, आप किसी और पर्सन का होने का मतलब दिखावा करते हैं, और फार्मिंग में वेबसाइट, ओके वेबसाइट, और यहाँ पे किसी पर्सन या फिर ऑर्गेनाइजेशन, जैसे ऑर्गेनाइजेशन हम अमेज़न से कॉल कर रहे हैं और आपका जो है फ्लिपकार्ट से कॉल कर रहे हैं, आपका ये ऑर्डर था और आपसे डिटेल मांगी जाएगी, ऐसे, ठीक है। किसी ऑर्गेनाइजेशन या इंडिविजुअल के होने का दिखावा करते हैं, और यहाँ पे वेबसाइट के फार्मिंग के, फार्मिंग में, ठीक है। चलो आगे बढ़ो। इसका आंसर सारों को आना चाहिए, इसका आंसर सारों को आना चाहिए। हाँ, सी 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 सी, हाँ सॉल्व करके बताइएगा प्लीज। इसमें क्या सॉल्व करना है, इसमें सॉल्व क्या करना है, यहाँ पे आपको उसके बारे में डिटेल भी दी गई है। The information technology act I T A, ठीक है, आई टी ए 2000 में आया था ये, ठीक है, also known as I T A 2000 और I T A act is an act of Indian Parliament number 21 of 2000 notified on 17 October 2000. It is, uh, the primary law in India dealing with cybercrime and electronic commerce. समझे समझे? 54 स्टूडेंट्स आर देयर और रिस्पॉन्ड बहुत कम कर रहे हैं, बहुत कम रिस्पॉन्ड कर रहे हैं। यस,
तो थोड़ा वायरस को ना सर, अ, थोड़ा सा देसी भाषा में सिखाने का कोशिश करते हैं एक बार, थोड़ा सा वायरस को पूरा का और एक बार थोड़ा सा एक बार एक बार देख लेते हैं।
हाँ, वायरस, चलिए,
अ, जैसे कहाँ से, यहाँ से स्टार्ट ना, हाँ जैसे जैसे हाँ
हाँ स्टूडेंट आ गए तो देखिए एनर्जी भी वापस आ गई सर की।
जैसे देखो, जैसे फिशिंग का मतलब तो समझ गए, मछली का जाल माया का जाल है, ओके। जैसे मछली को पक, मछली को जैसे जिस तरीके से फंसाया जाता है, आजकल तो वो मीम भी आया है इंस्टाग्राम में, आपने देखा ही होगा रील्स।
एक मछली बन गई।
हाँ एक, ए, हाँ एक रील्स आता है, दो मछली जाते रहेंगे, एक, एक जो, जो हुक होता है वो हुक आता है, तो वो मतलब वो मोटिवेशनल टाइप है, वो उसको सताता है, चिढ़ाता है, तो वो गुस्सा होकर उसको काटने चले जाता है, तो वो खुद फंस जाता है। तो वहां पे बोला जाता है कि किसी के ऊपर गुस्सा नहीं करना चाहिए। साइड में दूसरा मछली होता है तो सेम, सेम ट्रिक उसके ऊपर अपनाया जाता है, बट वो उसके जाल में फंसता नहीं है, ओके, और वो बच जाता है। तो फिशिंग वही होता है, फिशिंग में आपको अच्छा अच्छा चीज दिखा के, अच्छा अच्छा चीज खाना दिखा के आपको फंसाया जाता है, ओके। तो that is called as phishing. उसी तरीके से ये हो गया फिशिंग हो गया आपका। स्पैम मतलब जैसे आपको आपका ईमेल में आपने देखा होगा एक स्पैम फोल्डर होता है, ईमेल आपने अगर ओपन करते हो ना, वहां पर स्पैम फोल्डर होता है जहां पे बहुत सारे फालतू के चीजें वहां पे रहते हैं, ओके, बहुत सारे फालतू के चीजें रहते हैं जो उसको हम बोलते हैं स्पैम, जो आपके कोई काम के नहीं है, ओके। और फिशिंग तो बता दिया, फिशिंग तो आपने समझ आ गया होगा सबको। उसके बाद देखो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये टाइप्स ऑफ वायरसेस क्वेश्चंस में पूछे गए हैं। स्पीयर फिशिंग का मतलब समझते हो ना? स्पीयर फिशिंग, स्पीयर का मतलब कोई बता सकता है स्पीयर का मतलब क्या है डिक्शनरी मीनिंग से? किसी को पता है डिक्शनरी मीनिंग में स्पीयर का मतलब क्या है? यहां पे लिखा है कस्टमाइज। जैसे मैंने, मैंने कमेंट सेक्शन में लिखा था टीचर वालों के लिए टीचिंग वाला स्कीम लेके आएंगे। अब वो क्या करेंगे, अपना अपना टारगेट चूज कर लेंगे। ये टीचर है, ओके, अब इसको टीचिंग की जॉब चाहिए, टीचर्स का रिक्रूटमेंट, इसको टीचिंग का जॉब चाहिए, तो क्या किया जाएगा, आपको कॉल आएगा, कॉल आएगा, या आपको भी आया होगा, मेरे को आया है बहुत बार कॉल आएगा, बोलेंगे, बोलेंगे कि सर देखिए आपको ना कुछ नहीं करना है, आपको सिंपली ना 2000-3000 रुपया देना है और बिना इंटरव्यू के, बिना रिटन टेस्ट के हम आपको नौकरी दे देंगे। अब बहुत जन ना, बहुत जन फंस जाते हैं, बहुत जन फंस जाते हैं। तो अगर आप किसी एक स्पेसिफिक कैटेगरी को टारगेट कर रहे हो, स्पीयर फिशिंग, जैसे मछली पकड़ने जाते हो तो वो स्पीयर का यूज करते हो कि नहीं, तो स्पीयर से मछली पकड़ते हो, तो वो स्पीयर फिशिंग बोलते हैं। स्पूफिंग का मतलब क्या, स्पूफ। अब आपने यूट्यूब में ना बहुत सारे स्पूफ्स आते हैं, आपने देखा ही होगा। स्पूफ्स मतलब जैसे आ, मेरे को नाम याद नहीं आ रहा है, आ, वहां पे क्या होता है ना, सेम टू सेम चीज, जो ओरिजिनल चीज जो होता है ना उसका डुप्लीकेट बना दिया जाता है। जो ओरिजिनल चीज होता है ना उसका डुप्लीकेट बना दिया जाता है। जैसे आपने देखा होगा रिबॉक का R double E B O K हो जाएगा, नाइके का नाइकी, ऐसे कुछ ऐसे टाइप का आ जाता है, तो उसको हम बोलते हैं स्पूफिंग, ओके, डुप्लीकेट बनाना, डुप्लीकेट बनाना। और फार्मिंग का मतलब क्या है, फार्मिंग का मतलब जैसे मैंने बताया, resembles a legitimate website. Resembles a legitimate website का मतलब क्या है, पुलिस के शकल में आएगा चोर, समझ रहे हो ना, पुलिस के शकल में आएगा चोर, वो आपको चोरी करके लग चले जाएगा। आपको लगेगा कि ये मेरा प्रोटेक्शन के लिए आया था, बट वही चोर होता है। तो that is called as pharming. समझ आया यहां तक सभी को? This are the different types of viruses है।
जो नॉन कंप्यूटर साइंस बैकग्राउंड से है, जो नॉन ICT बैकग्राउंड से है, क्या आप सबको समझ आया या नहीं आया? मुझे बताइए, क्या आप सबको समझ आया या नहीं आया? हाँ या ना? एवरीवन बताइए, जो non computer science non ICT background से है, क्या आपको समझ आया? और जल्दी बताओ, गोली खा के मानोगे के? क्लियर हुआ सभी को? चलिए अब ये तो आईटी एक्ट हो गया।
नहीं, रहने दीजिए।
अब इसका आंसर बताओ। The pioneer human community interacted with the early environment was. The pioneer human activity, human community जो इंटरेक्ट कर रहे थे अर्ली एनवायरनमेंट के साथ, उसको हम क्या बोलते हैं? उसको हम क्या बोलते हैं? Nomads, agro society, hunting and gathering society या फिर इंडस्ट्रियल सोसाइटी। जो पहली बार एनवायरनमेंट के साथ इंटरेक्ट कर रहे थे उसको हम क्या बोलते हैं? What we called it as. जैसे हम इंसान जब यहाँ पे आए थे, आपको भी पता है कि हम पहले कैसे थे। जो एनवायरनमेंट के साथ जो पहली बार इंटरेक्ट कर रहे थे उस समुदाय के इंसानों को क्या बोला जाता था? नोमैड्स बोला जाता था, एग्रीकल्चरल सोसाइटी बोला जाता था, हंटिंग एंड गैदरिंग सोसाइटी बोला जाता था, ये इंडस्ट्रियल सोसाइटी बोला जाता था। देखिए इंडस्ट्रियल सोसाइटी तो आप आराम से बोल सकते हो कि ये होगा नहीं। नोमाड्स कौन होते हैं? नोमाड्स वो होते हैं जो कि एक जगह से दूसरे जगह घूमते रहते हैं। आज, आज का, आज उनका ठिकाना यहाँ पे है, फिर उस अगले दिन दूसरा जगह में ठिकाना रहेगा। तो दैट टाइप ऑफ लोगों को हम नोमाड्स बोलते थे। एग्रो सोसाइटी क्या होता है? खेती बाड़ी करना। क्या आपको लगता है जो पहले इंसान, जो लाइफ साइंस के स्टूडेंट हो मुझे बताओ, जो पहले जब इंसान यहाँ पे आए थे, जब, जब इंसान का इवोल्यूशन हो रहा था, क्या उनको खेतीबाड़ी करना आता था? क्या उनको खेतीबाड़ी करना आता था? एग्रो सोसाइटी मतलब एग्रीकल्चरल सोसाइटी। अब मुझे बताइए हंटिंग एंड गैदरिंग सोसाइटी होगा या फिर नोमाड्स होगा? तो करेक्ट आंसर क्या होगा? देखिए करेक्ट आंसर हो जाएगा नोमाड्स। नोमाड्स वही होते थे, नोमाड्स वो इंसान होते थे जो एक जगह से दूसरा जगह घूमते थे, हंटिंग करते थे। क्या करते थे? शिकार करने के लिए घूमते थे, हंटिंग करने के लिए घूमते थे। ओके, तो दैट टाइप ऑफ लोगों को क्या बोला जाता था? नोमाड्स बोला जाता था। Option number A will be the correct answer for this question. Option number C नहीं होगा, नोमाड्स के अंदर ही आपका हंटिंग एंड गैदर्स आएगा, तो नोमाड्स बोला जाता था उस समुदाय के लोगों को। गलत हुआ कोई बात नहीं, याद रखो। Which of the following is the most important quality of एक अच्छा टीचर? एक अच्छा टीचर के अंदर सबसे बेस्ट क्वालिटी क्या होना चाहिए? अब देखो टीचिंग एप्टीट्यूड के सवाल आपके बहुत इजी आएँगे, थोड़ा सा दिमाग का उपयोग करना। टीचिंग एप्टीट्यूड के सवाल बहुत इजी आएँगे, थोड़ा सा दिमाग का उपयोग करना, आप आराम से आंसर्स कर दोगे।
चांगल्याच्या शिक्षकाचा सर्वात महत्व गुण खाली लफेकी कोणत आहे? कोणत आहे? व्यक्ती सरळपण आणि प्रामाणिक कपडा, सामग्री प्रभुत्ता, सामग्री प्रभुत्ता आणि प्रतिबिंबित, सामग्री प्रभुत्ता आणि मिलनसार। चलो मिलनसार,
एटलीस्ट मिलन सर तो ठीक से
मिलनसार तो चलो एटलीस्ट सही से बोल दिया। तो बताइए एक अच्छा टीचर्स का क्वालिटी क्या होना चाहिए? Punctuality and sincerity, content mastery, content mastery and reflective, content mastery and sociable. एक अच्छा टीचर के अंदर क्वालिटी क्या होना चाहिए? यस, मराठी बोल दिया, जितना हो सकेगा, जितना कोशिश किया हो पढ़ पाने के लिए पढ़ लिया। ओके, चांगला, चांगला, चांगल्या, चांगल्या, चांगला।
चांगला चांगला चांगला।
ओके, सौरभ सर एकदम चांगला माणूस आहे। ओके, अगर सेशन अच्छा लग रहा है तो आणि लाइक करा, शेयर करा और सब्सक्राइब करा।
अनिल सब्सक्राइब करा।
ओके, अब चलो इतना तो मैं मराठी बोल दिया तो एटलीस्ट लाइक तो करोगे, शेयर तो करोगे, सब्सक्राइब तो करोगे। चलिए, what will the answer for this, what will the answer for this question?
लाइक नहीं कर रहा यार।
अब देखो, टीचर पंक्चुअल है, सिंसियर है, टीचर पंक्चुअल है, सिंसियर है, बट उसको पढ़ाना आता ही नहीं है, तो क्या उसके पास जाओगे? मैं यहाँ पे टाइमली आ जाऊंगा, ग्यारह बजे, ग्यारह बजे देखते साथ ही मैं यहाँ पे हाजिर हो जाऊंगा आपके सामने। बहुत ही आप बोलोगे बहुत ही पंक्चुअल है, बहुत ही सिंसियर टीचर है, बट उसको पढ़ाना ही नहीं आता ना जी ना, उसको हम अच्छा टीचर नहीं बोलेंगे। कंटेंट मास्टरी, रटा रटाया ज्ञान, पूरा रटा रटाया ज्ञान है, बहुत अच्छे से मुझे, मैंने बहुत अच्छे से पढ़ के रखा है, बट मुझे पढ़ाना आता ही नहीं है, बट मुझे पढ़ाना आता ही नहीं है। पढ़ाना नॉलेज है मेरे पास, कंटेंट मास्टरी है, नॉलेज है, बट उसके साथ साथ रिफ्लेक्ट भी कर रहा हूं। रिफ्लेक्ट कर रहा हूं मतलब मैं आत्मचिंतन भी कर रहा हूं, मैं खुद को एनालिसिस कर रहा हूं कि मुझे बच्चों को पढ़ाना कैसे है, उनका क्वेरी को सॉल्व कर रहा हूं, उनका डाउट को सॉल्व कर रहा हूं, उनके दुख पीड़ा, ओके, उनके दुख पीड़ा, दुख दर्द पीड़ा, एक्सेप्ट पर्सनल मैटर।
दुख दर्द पीड़ा।
अब किसी का ब्रेकअप होने से मेरे पास मत आना कि सर आपने तो बोला था कि सर हम आपको कुछ भी बता सकते हैं, तो ब्रेकअप, एक्सेप्ट ब्रेकअप, ओके। तो ये होना चाहिए answer. Option number C is the right answer for this question. Option number C is the right answer for this question. चलिए नेक्स्ट चलते हैं। अब आ गया आपका वो मोटा सा बच्चा। Which of the following is not an argument? आपको बताना इनमें से कौन सा आर्गुमेंट नहीं है। ओके, इनमें से कौन सा आर्गुमेंट नहीं है। देखो मैं फिर से बता रहा हूं, टाइप्स ऑफ प्रमाणा देख के जाना, टाइप्स ऑफ प्रमाणा, इसके ऊपर मैंने क्लासेस भी पूरा ले रखे हैं, अगर आपने नहीं देखा है तो जरूर जाना, जलूल जलूल जाना, ओके, जलूल जलूल जाना और जलूल जलूल ये टाइप्स ऑफ प्रमाणा देखना, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट है। एक क्वेश्चन तो आपके एग्जाम में फिक्स्ड है। लास्ट टाइम क्वेश्चन पूछा था प्रत्यक्ष से, जितना मुझे याद है, एक गाय घास खा रहा था। तो ये कौन सा टाइप ऑफ प्रमाण है? आंखों देख रहे हो, आंखों से देख रहे हो कि गाय घास खा रहा है, तो दैट इज कॉल्ड एज प्रत्यक्ष परसेप्शन प्रमाण। ये लास्ट टाइम क्वेश्चन पूछा था। ओके, तो यहां पे क्वेश्चन पूछा है कि आपको बताना इनमें से कौन सा आर्गुमेंट नहीं है।
खालीलपैकी कोणता युक्तिवाद नाही?
हाँ
आप पढ़िए सर।
ओके, खाली लेपिक, खाली लेप की कोणात युक्तिवाद नाही आहे। चलो थोड़ा एक्स्ट्रा पढ़ लिया, नाही आहे। देवदत्ता दिवसा खात नाही म्हणून तो रात्री खात असवा। देवदत्त जड होत आहे आणि जर तो दिवस खात नसेल तर तो रात्री खात खात असेल। देवदत्त रात्री जेवत महंत म्हणूत, अरे छोड़ो, चलो बताओ which of the following is not an argument. हाँ घोड़ा था, हाँ हाँ घोड़ा था, ओके घोड़ा था, घोड़ा घोड़ा था, घोड़ा घोड़ा था। अब इतना याद नहीं था, गाय या फिर घोड़ा था, घोड़ा था। चलो बताओ इसका आंसर क्या होगा। देखो ये देवदत्ता वाला है, देवदत्ता, देवी दत्ता, ओके देवदत्ता और उसके साथ साथ वो संजय दत्ता और, और क्या है, हा?
बरखा दत्ता, बरखा दत्ता।
बरखा दत्ता, ये सब आ गया ना। तो इसका मतलब आपका आंसर होना चाहिए अर्थापत्ति। क्या आंसर होना चाहिए आपका? अर्थापत्ति होना चाहिए। तो अर्थापत्ति है, और अर्थापत्ति को हम क्या बोलते हैं? पोस्टुलेशन, डेरिवेशन, किसी चीज का अर्थ निकालना, किसी चीज का अर्थ निकालना। जैसे यहाँ पे कोई, जैसे सात तारीख को एग्जाम है आपका महाराष्ट्र सेट का, ओके, और उसके अगले दिन क्या करेंगे ना, मीनाक्षी कॉल करेंगे पूजा को, अरे पूजा पूजा बताना तू तूने पढ़ लिया क्या PAPER1 पूरा का पूरा, मेरे को तो PAPER1 में कुछ नहीं आता है, ये सिद्धार्थ सर ने क्या पढ़ाया मेरे को कुछ समझ ही नहीं आ रहा है। तो पूजा बोलेगी अरे हाँ रे मुझे भी कुछ समझ नहीं आया, क्या पढ़ाए थे, मेरे को तो लग नहीं रहा है कि मेरा mh set क्लियर होगा, ओके, मेरे को तो लग नहीं रहा है कि मेरा PAPER1, PAPER1 में अच्छा स्कोर आएगा। बट जब रिजल्ट आउट होगा तो पूजा का पचास में से पचास राइट है, ओके। तो ये क्या है, तो मीनाक्षी उस समय, मीनाक्षी उस समय ये बोलेगी कि पूजा ने उस समय मुझे झूठ बोला था, पूजा चुपचाप बैठ के घर में पढ़ाई करती थी। तो उसका मीनिंग मीनाक्षी ने निकाला। तो प्री एज्यूम करना, किसी चीज का पोस्टुलेट करना, समझ रहे हो कि नहीं? एक छो-, एक, एक, एक गुमशुदा इंसान को आप देख रहे हो और रो रहा है बैठ के, तो आप उसको प्री एज्यूम क्या कर लेते हो, क्या पोस्टुलेट कर लेते हो, बेचारा दुखी इसलिए है क्योंकि बेचारे का ब्रेकअप हो गया है। तो दैट इज कॉल्ड एज अर्थापत्ति, किसी चीज का अर्थ कर निकालना। कोई अगर बोल रहा है कि मैं ना कभी खाता ही नहीं हूं, मैं ना खाता ही नहीं हूं, बट वो बहुत मोटा है, तो आप क्या बोलते हो, अरे ये जो झूठ बोल रहा है, ये दिन में खाता नहीं है, रात में भरपेट चिकन बिरयानी खाता है। तो दैट इज कॉल्ड एज अर्थापत्ति, प्री एजम्पशन करना। ओके, चलिए, मुझे क्यों लग रहा है ना ये क्वेश्चन इस बार पूछे जाने वाले हैं, मुझे क्यों महसूस हो रहा है, महसूस हो रहा है क्यों, क्या पता अर्थापत्ति से क्वेश्चन आएगा।
यही ये क्वेश्चन आने वाला है सर।
तो करेक्ट आंसर क्या होगा, Devdatta does not eat in a day so he must be eating at night.
Yes.
ये तो, ये तो अर्थापत्ति है, हमें क्वेश्चन में पूछा है नॉट, ध्यान से देखो इस सज्जन को, नॉट पूछा है। देवदत्ता दिन में खाता नहीं है बट रात में खाता है, ये अर्थापत्ति है। देवदत्ता मोटा होते जा रहा है, अगर वो दिन में खाता नहीं है तो जरूर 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 वो रात में खाता, खाना खाता है, तोतला सेट। ओके, तो बी होगा। Devdatta eats in the night so he does not eat during the day. Devdatta रात में खाता है तो वो दिन में खाता नहीं है, तो ये भी अर्थापत्ति है। Devdatta does not eat in a day, he must not be eating in the night, ये गलत है। तो आपको नॉट एन आर्ग्यूमेंट पूछा था, तो option number D is the right answer for this question. समझ आया यहां तक सभी को? Is it clear? Is it clear? सबको समझ आया या मराठी में समझाऊं?
मराठी।
समझ आया ना हिंदी में या फिर मराठी में समझाऊं? बताओ, मराठी में समझाऊं? चलिए आगे बढ़ते हैं। अर्थापत्ति का मतलब क्या है? अब देखो टोटल हमारे छह प्रकार के प्रमाण होते हैं। पौवा पीने की आस हुई आपको, ओके, चिकनी चमेली पौवा चढ़ा के आई, तो पौवा आस, तो प्रत्यक्ष, अनुमाना, उपमाना, ओके, और क्या था? अर्थापत्ति, अनुपलब्धि, शब्द प्रमाण। प्रत्यक्ष प्रमाण क्या होता है? थोड़ा सा मैं आपको बता देता हूं। प्रत्यक्ष प्रमाण क्या होता है? आंखों देखा, आंखों देखा आप देख रहे हो कि आपका बॉयफ्रेंड किसी दूसरे लड़की के साथ मूवी देखने गया है और आपको चीट कर रहा है, तो दैट इज कॉल्ड एज प्रत्यक्ष प्रमाण। आंखों देखा, सेंसेस, जब आप सेंसेस का इन्वॉल्व करते हो, यूज करते हो और आपको डायरेक्ट नॉलेज मिलता है तो उसको हम बोलते हैं प्रत्यक्ष प्रमाण। ओके, फिर फिर आता है आपका अनुमाना। अनुमाना क्या होता है? अनुमाना होता है indirect source of knowledge. Indirect source of knowledge मतलब आपको कोई आके बता रहा है, आपकी फ्रेंड, आपकी बेस्ट फ्रेंड आपके आके बता रही है कि देख तेरा बॉयफ्रेंड ना तुझे चीट कर रहा है, तो आप अनुमान लगा रहे हो कि हाँ हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता है। ओके, फिर आप जाते हो भाग भाग के और देखते हो हाँ सही में चीट कर रहा था, तो दैट इज कॉल्ड एज अनुमाना प्रमाण। ओके, फिर आता है उपमाना। उपमाना क्या होता है? उपमाना मतलब जब आप अपने बॉयफ्रेंड को दूसरे के बॉयफ्रेंड के साथ कंपेयर करते हो, अरे मेरा बॉयफ्रेंड तो चांद जैसा है, मेरा बॉयफ्रेंड तो सूरज जैसा है, ओके, अब मेरा, मेरा बॉयफ्रेंड तो वो निकला, तो दैट इज कॉल्ड एज उपमाना। अर्थापत्ति का मतलब क्या है? जैसे मैंने अभी बताया, किसी एक लड़का चुपचाप बैठा हुआ है, रो रहा है, तो आप उसका अर्थ ये निकालते हो, उसका मीनिंग ये निकालते हो कि बेचारे का ब्रेकअप हो गया है। ओके, अनुपलब्धि का मतलब क्या है? किसी के ना होने के वजह से नॉलेज मिलता है। एक गोलगप्पे वाले भैया के पास जाते थे आप खाना खाने के लिए, गोलगप्पे खाने के लिए जाते थे, भीड़ बहुत जमा रहता था वहां पे, बट आज वहां पे भीड़ नहीं है, तो आप क्या बोलते हो? अरे वो गोलगप्पे वाले भैया आज आए नहीं है। तो किसी के ना होने के वजह से जो नॉलेज मिलता है उसको हम अनुपलब्धि बोलते हैं। फिर एक होता है आपका शब्द। फिर क्या होता है? शब्द प्रमाण। शब्द मतलब जब कोई बाबा आपको बोलता है कि बेटा देख PAPER1 में अगर तेरे को कुछ आता नहीं है, कोई बात नहीं है, तो दो सुबह उठ के दो बेल का पत्ता खा के चले जाना और तेरा PAPER1 में 50 में से 50 क्वेश्चन राइट हो जाएंगे, और आप उसका बात मान के चले जाते हो और एग्जाम में टाइम टाइम फिस। तो that is called as शब्दा प्रमाणा। मतलब किसी एक ट्रस्ट वर्दी पर्सन के वाक्य के ऊपर रिलाई करते हो। जैसे हम हमारे वाक्य के ऊपर आप बिलीव करते हो, क्यों कर रहे हो? ऐसे खाली पीली थोड़ी ना बिलीव करोगे। हमने इस एग्जाम को क्लियर किया है, हमने इसको महसूस किया है, देखा है, लिखा है, तो अभी आप बिलीव करते हो। जो लव गुरु होते हैं, लव गुरु के बातों को क्यों मानते हो? लव गुरु, जो लव गुरु होते हैं उनके बातों को क्यों मानते हो? क्योंकि वो लव गुरु हैं, इसी के लिए वो एक्सपर्ट है उस फील्ड में। चलिए आगे बढ़ते हैं, इसका आंसर बताइए। Effectiveness of communication can be traced from which of the following? Communication का इफेक्टिवनेस आप कैसे बताओगे? एक बंदा अच्छे से बातचीत कर रहा है, आप उसका इफेक्टिवनेस कैसे बताओगे? उसके एटीट्यूड से, परफॉर्मेंस से, स्टूडेंट्स के अटेंडेंस से, या फिर कौन सा कम्युनिकेशन चैनल को आप यूज कर रहे हो? भूख लग रहा है जो बच्चे छोड़ के चले जा रहे हैं, और 30 मिनट्स लेफ्ट, 30 मिनट बचा हुआ है, कोई क्लास को बीच में छोड़ के जाएगा नहीं, पाप लगेगा। मजा नहीं आ रहा है आज का सेशन में, क्या हुआ? एनर्जी डाउन लग रहा है सबका मुझे। जितना एग्जाम सर नजदीक आ रहा है ना, मेरे को लग रहा है उतना ही स्लो होते जा रहे हैं।
हाँ हाँ, ये इतना ही स्लो होते जा रहा है।
उल्टा होना चाहिए, जितना एग्जाम नजदीक आ रहा है उतना एनर्जेटिक होना चाहिए, उतना ही मोटिवेशन लेवल हाई होना चाहिए, बट यहाँ पे उल्टा हो रहा है।
हम्म।
हाँ, modern day Sonu Monu replace by boyfriend girlfriend, yes, Sonu सा मोनू सा। मैंने बाबू ने खाना खाया नहीं, बाबू ने सिर्फ पानी पिया। चलिए, what will the answer for this question? Effectiveness of communication can be traced from which of the following? बताओ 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 आंसर जल्दी से। गोली खा के मानोगे के?
Modern study.
तो
वो एडवर्टाइजमेंट आपने सुना है ना सर, बंटी तेरा साबुन स्लो है क्या?
इनका भी स्लो है, इनका इंटरनेट स्लो होगा।
बंटी तेरा इंटरनेट स्लो है क्या? ए बी सी। अब देखो इफेक्टिवनेस ऑफ कम्युनिकेशन कैसे पता चलेगा? आउटकम, इफेक्टिवनेस मतलब आउटकम के बारे में पूछ रहा है। अब देखो अगर आप कम्युनिकेट कर रहे हो और बच्चे क्लास छोड़ के चले जा रहे हैं, यहाँ हो रहा है ना सर, हम कम्युनिकेट कर रहे हैं और बच्चे यहाँ पे क्लास छोड़ के चले जा रहे हैं, तो स्टूडेंट्स के अटेंडेंस से स्टूडेंट्स को बोरियत फील हो रहा है, मजा नहीं आ रहा है,
हाँ वही, मजा नहीं आ रहा है।
मजा नहीं आ रहा है, तो स्टूडेंट अटेंडेंस से पता चलता है। तो सी आएगा ही आएगा, सी यहाँ पे दिया है, यहाँ पे दिया है। Okay, effectiveness of communication can be traced from attitude. जैसे सर ने बोला मजा नहीं आ रहा है, जैसे सर, जैसे, जैसे सर ने बोला मजा नहीं आ रहा है, क्या पढ़ा रहे हैं ये, तो एटीट्यूड से पता चलता है।
मोदी की क्या
तो ए आएगा और सी भी आएगा। और अगर बच्चे होंगे ही नहीं तो बच्चे परफॉर्म कैसे करेंगे? तो A B C. So option number C is the right answer for this question. Option number C, option number C is the right answer for this question. Paper 2 का पढ़ रहे हैं, what about paper 1? Paper 1 पे,
भाई, PAPER 2 से नहीं निकलेगा, सिर्फ PAPER1 पे भी फोकस करना बहुत ज्यादा जरूरी है,
ऐसा नहीं है कि पेपर, PAPER 2 पढ़ लिया और PAPER 2 में 100 में से 60-70 क्वेश्चन राइट कर रहे हो और पता चला PAPER 1 में सिर्फ और सिर्फ 15 क्वेश्चन राइट करके आ रहे हो, तो गया, कोई कुछ काम का नहीं है। तो इसी के लिए बैलेंस अप्रोच होना चाहिए, जिंदगी में हर चीज में बैलेंस रखना सीखो। चलिए आगे बढ़ते हैं। The breakdown in verbal communication can be described as breakdown, breakdown होना, गाड़ी का जैसे ब्रेकडाउन हो जाता है, तो ब्रेकडाउन का मतलब क्या है? शॉर्ट सर्किट होना, ओके, कॉन्ट्राडिक्शन होना, अनइवननेस होना, एंट्रोपी। ब्रेकडाउन हो रहा है अगर आपका वर्बल कम्युनिकेशन में, उसको आप क्या डिस्क्राइब करोगे? मेरे प्यारे महान आत्माओं, पहले से मैं बता दे रहा हूं, ए नहीं होगा इसका आंसर। जो मेरे महान बच्चे यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए की तरफ जाना चाह रहे हैं, पहले ही मैं बता दे रहा हूं, बहुत ही दुख के साथ बताना पड़ रहा है, बहुत ही दुख के साथ बताना पड़ रहा है कि ऑप्शन नंबर ए आंसर नहीं है। और जो डॉक्टर जिस हॉस्पिटल में जाते हो ना, बहुत बहुत ही दुख के साथ बोलना पड़ रहा है कि वो नहीं रहे, और तो बहुत ही दुख के साथ बताना पड़ रहा है कि ऑप्शन नंबर ए नहीं रहे, और फिर भी ये कर रहे हो।
बहुत के साथ।
अरे वो मर चुका है, उसको कितना कैसे जिंदा करोगे? वो मर चुका है, फिर भी ये बता रहे हो। Breakdown in verbal communication is described as what? मरे हुए इंसान को कैसे उगा, उठाओगे?
शॉर्ट सर्किट का क्या संबंध है इसमें? वर्बल कम्युनिकेशन में क्या इलेक्ट्रिसिटी पास करवाते हैं क्या?
वो करंट के जरिए बात करेंगे।
हाँ वही
बताओ बताओ बताओ, breakdown in verbal communication is described as what? Short circuit, contradiction, unevenness या फिर एंट्रोपी।
बंटी तेरा साबुन स्लो है क्या, इतना लेट में आंसर्स आ रहे हैं? तो करेक्ट आंसर क्या होगा? Entropy is the right answer. Entropy का मतलब एनर्जी, याद रखो energy. Okay, breakdown in verbal communication is described as entropy. चलिए आगे बढ़ते हैं। As a good classroom communicator you are suppose to know about your what. अब देखो क्लासरूम में आप कम्युनिकेट कर रहे हो तो आपको किस चीजों के बारे में जानना चाहिए आपको। अब अब देखिए मैं आ रहा हूं यहाँ पे पढ़ाने के लिए आ रहा हूं, तो मुझे किस चीजों के बारे में जानना चाहिए? ऑडियंस के इमोशंस, कितना उनका इमोशनल क्या है, साइलेंट क्यूज, इशारों इशारों में कितना हिंट मिल रहा है। आजकल तो इशारों इशारों में प्यार हो जाता है। हाँ, तो silent cues, artful pause, artful pause मतलब कौन से समय में मुझे ब्रेक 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 मारना चाहिए, कौन से समय में, जैसे कल हुआ था ना हिमांशु सर टू एक्स स्पीड में भाग गए थे <laughs> कल हिमांशु सर टू एक्स स्पीड में चल रहे थे, तो कौन से समय में मुझे पॉज करना चाहिए, कौन से समय में किस चीज को बोलना चाहिए, या फिर काउंटर आर्गुमेंट। आप बोलोगे सर आपको पढ़ाना नहीं आता है, मैं बोलूंगा आप बो, आप बोलोगे कि सर आपको पढ़ाना नहीं आता है, मैं बोलूंगा आपको पढ़ना नहीं आता है, फिर आप बोलोगे सर आपको पढ़ाना नहीं आता है, मैं बोलूंगा आपको पढ़ना नहीं आता है। This is called as counter argument. अच्छा सागर पावर, आप बोल, आप बता रहे हो ऑप्शन नंबर डी, मीनाक्षी बोल रहे हो ऑप्शन नंबर फोर, योगेश बोल रहे हो ऑप्शन नंबर डी, सागर बोल रहे हो ऑप्शन नंबर डी। बहुत बढ़िया, बिल्कुल बिल्कुल सही तरीके से गलत बता दिया आप सबने, बिल्कुल बहुत बढ़िया तरीके से आपने गलत बता दिया। अब काउंटर आर्गुमेंट क्यों करोगे मेरे महान आत्माओं, आप काउंटर आर्गुमेंट क्यों करोगे? मैं अगर यहां पे बोलूंगा कि यहाँ पे गुड क्लासरूम कम्युनिकेटर आपको ना किस चीजों के बारे में जानना चाहिए, आपको ना अच्छे से पढ़ाना आना चाहिए, तो आप बोलोगे कि सर आपको पढ़ाना नहीं आता है, मैं बोल रहा हूं मेरे को पढ़ाना आता है, आप बोलोगे नहीं आता है, मैं बोलूंगा आता है, नहीं आता है। This is called as argument. अब काउंटर आर्गुमेंट एक नेगेटिव टर्म हो जाता है। आर्टफुल पॉज, आर्टफुल पॉज मतलब समझ रहे हो, जैसे मैं पढ़ा रहा हूं, मेरा पिच कब हाई होना चाहिए, कब लो होना चाहिए, किस तरीके से मैं शब्दों का सही उपयोग करूंगा, कहां पे मुझे पॉज लेना है, इसके बारे में कला होनी चाहिए। इसी के लिए तो कम्युनिकेशन का क्लास है, इसी के लिए आप पढ़ रहे हो, इसी के लिए आप पांच क्वेश्चन आपको गिरेगा और दस मार्क का एग्जाम दे के आओगे। तो that is, this is the reason why communication आपको पढ़ाया जा रहा है। Figure out the component of non verbal communication in classroom from the following. दो प्रकार के कम्युनिकेशन होते हैं, एक वर्बल होता है, एक नॉन वर्बल होता है। अब नॉन वर्बल क्या है, आंखों ही आंखों में बहुत सारे इशारे दे देते हो, तो आपको बताना है नॉन वर्बल कम्युनिकेशन जो क्लासरूम में होता है उसके कंपोनेंट बताना है। Facial expression, cultural space, seating arrangement, speed of utterance, feel good factor, acoustic, sound, physical ambience, teacher learner distance, facial expressions, kinesis, personal space. चलिए, what will the answer for this question?
और सर जी भूख नहीं लगी है क्या आपको? इतना मेहनत किए जा रहे हैं।
नहीं सर,
यहाँ।
अब देखते हैं कितने प्रतिशत भारतीय इस क्वेश्चन का आंसर सही बता पा रहे हैं सर।
और गाइज कैसे है, भूख लगी है और सब हाई जोश में है। How is the जोश गाइज? यहाँ तो सब लोग सब के सब लोग खाना वाना लेके बैठे होंगे सर, चिप्स कुरकुरे पूरा, क्या सौरभ सर
हम्म
हाँ जी,
पूरा पूरा लेके बैठे होंगे।
अभी यहाँ पे लेकर खा सकते हैं सर।
सोच रहे हम भी लेके आए। देखो हमारे सिद्धार्थ सर, सौरभ सर कितना मेहनत किए जा रहे हैं बिना कुछ खाए पिए।
देखो इसका आंसर सी तो होगा नहीं। अब देखो साउंड, साउंड है, किसी को बोल रहे हो, किसी को बता रहे हो, तो साउंड तो वर्बल कम्युनिकेशन हो गया रहा है ना, ये भी नहीं होगा। स्पीड ऑफ अटरेंस ये भी नहीं होगा। अब देखो क्लासरूम कम्युनिकेशन बात, क्लासरूम कम्युनिकेशन के बारे में बात हो रही है ना, क्लासरूम, इन क्लासरूम के बारे में बात हो रहा है। अब देखो क्लासरूम में नॉन वर्बल कम्युनिकेशन कैसे होगा? क्लासरूम के अंदर आपका फेशियल एक्सप्रेशन, कल्चरल स्पेस और सीटिंग अरेंजमेंट, बच्चों का सीटिंग अरेंजमेंट कैसा है, तो इसी के लिए आपका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? Option number A will be the right answer for this question.
देखो सर बच्चों को भूख लग चुकी है सारे के सारे लोग को, लेकिन देखो झूठ कैसे बोल रहे हैं कि नो सर कुछ नहीं लेकर बैठे हैं। अब इसलिए सर चिप्स कुरकुरे सब लेके बैठे होंगे सर।
अरे कुछ खाने के लिए ले लो, देखो और, और थर्टी मिनट का क्लास है, अभी थोड़ा सा मेहनत कर लो, अभी थोड़ा सा कोशिश कर लो, थर्टी मिनट का क्लास है, उसके बाद एक बार एग्जाम आप क्लियर कर लोगे ना, उसके बाद लाइफ टाइम के लिए खुश रहोगे।
हाँ हाँ हाँ, फिर तो पूछ पूरा लाइफ टाइम बैठ के खाओगे क्या सर?
हाँ
<laughs> आज थोड़ा सही लग रहा है सर, फिफ्टी कंकरेंट व्यूअर है तो। सर जी आपने Higher education का ट्रिक्स बताओ और लाजवाब है। क्या बात है सर जी, अरे हमारा सिद्धार्थ सर ही लाजवाब है तो उनकी बात कुछ अलग ही है। लाइब्रेरी में नॉट अलाउड, क्या बात है, कौन देखने जा रहा है, आराम से ले लो पैकेट में, चाहे कहीं भी साइड में निकाले खाते रहो।
चलिए इसका आंसर बताइए, communication with oneself is known as क्या? बातचीत के साथ साथ पढ़ाई भी होते रहनी चाहिए।
हाँ इसलिए
Communication with oneself is known as intrapersonal communication. जैसे ब्रेकअप हो जाता है, फिर आप पछताते हो क्यों मैंने ये रिलेशनशिप में गिरा, हाय तौबा, रोते रहते हो, तो फिर वो क्या हो जाता है, वो आपका इंट्रापर्सनल कम्युनिकेशन होता है।
<laughs> वही तो सर,
जब आप अपने आप से बात करते हो, जैसे एग्जाम हॉल में एग्जाम दे के आते हो, फिर बोलते हो काश काश मैंने वो, हाँ काश मैंने वो सेशन अटेंड कर लिया होता, काश मैंने सौरभ सर का ICT के क्लासेस देख लिए होते, काश मैंने चंदन सर की बात सुन ली होती और चंदन का टीका लगा के क्लास एग्जाम देने चले गए रहता, हाँ काश मैंने चंदन का टीका लगा के क्लास चले गए रहता, काश मैंने वो बाबा की बात सुन ली होती, समझ रहे हो नहीं?
काश मैंने वो सेशन कर लिया होता तब। ऑब्वियसली गाइस पूरा आशीर्वाद है। <laughs> यस यस यस,
तो ये हो गया आपका इंट्रापर्सनल कम्युनिकेशन।
इंटरपर्सनल कम्युनिकेशन क्या होता है? जब आप ना अपने किसी फ्रेंड के साथ बात कर रहे हो, अरे पता है ना चंदन सर का क्लास ना बहुत ही शानदार होता है, जबरदस्त होता है, जिंदाबाद होता है, तो that is called as interpersonal communication.
शानदार जबरदस्त जिंदाबाद।
Grapevine communication क्या होता है? जैसे वो मोहल्ले के आंटियां होते हैं, कौन होता है? मोहल्ले के आंटी होते हैं। अब वो ना कुछ भी चीजों पे गप्पे लड़ाते रहते हैं, अरे पता है, पता है ना चंदन सर, पता है ना चंदन जो सर है ना वो चंदन का लेप लगा के जाते हैं एग्जाम हॉल में देने के लिए।
देखो सर,
इसीलिए एकदम
अरे देखो सर अभी भी लगाया मैंने।
हाँ, तो वो हो गया आपका इनफॉर्मल कम्युनिकेशन, उस बातों का कोई मीनिंग नहीं रहता है, तो that is called as grapevine communication.
yes yes
और ऑर्गेनाइजेशनल कम्युनिकेशन तो पता है, जब ऑर्गेनाइजेशन के अंदर अगर आप बातचीत कर रहे हो तो that is called as organisational communication. तो इसका आंसर क्या है? जब आप खुद के साथ ही बात कर रहे हो और आपको पागल घोषित कर दिया जाता है और आपको मेंटल हॉस्पिटल में डाल दिया जाता है, तो that type of communication is called as intrapersonal communication.
Yes,
Okay, option number D is the right answer. मजा आ रहा है?
अरे एकदम फुल मजे आ रहे हैं सबको।
अगर मजा आ रहा है तो ये मजा सबके साथ बांटो, हमारे राहुल जी बोलते हैं ना,
यस यस। अरे सर मेरा टारगेट था सेवेंटी प्लस, अभी फिफ्टी नाइन हो रहा है।
आएंगे आएंगे, चलो कर दो चंदन सर का, चंदन सर का जो ख्वाहिश है उसको पूरा कर दो। और चंदन सर,
अरे जस्ट सेवेंटी प्लस, सेवेंटी प्लस चाहिए मुझे। <laughs>
अच्छा वो, वो, वो
सिक्सटी तो हो गया,
हाँ भाई तो
ये तो देखा ही होगा ना, तारक मेहता का उल्टा चश्मा देखा होगा ना, तो अगर, अगर, अगर ना, आ, अगर सत्तर प्लस कंकरेंट सीसी चले जाएंगे ना, तो आपके लिए ना चंदन सर नंगे पाँव ना मंदिर जाएंगे।
हाँ हाँ हाँ। <laughs> ऑब्वियसली।
होता है ना वो टप्पू के पापा, और जैसे होता है ना, अगर, अगर टप्पू क्लास में फास्ट हो जाएगा ना तो टप्पू के पापा ना नंगे पाँव दो दिन तक भूखे रहेंगे।
<laughs> ऑब्वियसली ऑब्वियसली।
तो वही है चंदन सर हमारे दो दिन तक नंगे पाँव।
सिर्फ नाइन स्टूडेंट्स अब मतलब कम है।
और हाँ, और द, और दस जन है बस, दस और ले आओ, सत्तर हो जाएगा हमारा। सत्तर का जो टारगेट है हम छू लेंगे। Fifty nine students are there, और ग्यारह जन को ले आओ, सत्तर का टारगेट, सत्तर का टारगेट हम चूज कर, चुन लेंगे।
फटाक से फटाक से देखना चाहते हैं सेवेंटी प्लस यहाँ पे सबको।
यस, चलिए आगे बढ़ते हैं। अब देखिए कैश मेमोरी, कैश मेमोरी के ऊपर सवाल पूछा गया।
ये क्वेश्चन रह गया।
कैश मेमोरी एक वोलेटाइल मेमोरी है। अब ये क्वेश्चन हम ऑलरेडी कर चुके हैं, वो क्वेश्चन को याद करना। कैश मेमोरी जो है वोलेटाइल मेमोरी है, और क्या वो स्लोअर है रैम से? सीडी, डीवीडीज और मैग्नेटिक टेप्स, क्या ये सब आपके ऑप्टिकल मीडिया ड्राइव्स हैं? ओके, एक बार साइड हो जाइए, एक बार साइड हो जाइए sir, answer
यस बताओ, यस देखने दीजिए उनको आंसर। चलिए
Chandan sir rocks. Yes, तो चंदन सर की बात मानो और चंदन का लेप लगा के जाओ, सबका MH SET क्लियर।
यस एवरी यहाँ तो कंफर्म है, जितने लोग यहाँ पे उनका तो पक्का क्लियर है सर।
बस वो चंदन सर ने बोल दिया मतलब सबको ही सबका क्लियर। जी
हम, हम मैंने जो बोल दिया वो पक्का होना ही होना है। सो ऑब्वियसली यार जितने लोग सिक्सटी नाइन है, फिफ्टी नाइन है, इन सबों को तो कंफर्म है, ऑब्वियसली कंफर्म है।
चलिए हो गए।
क्यों नहीं आ, आ रहा है? क्यों नहीं हो पा रही है पढ़ाई? पढ़ाई क्यों नहीं हो पा रही है?
मास कम्युनिकेशन बताइए। ओके, मास कम्युनिकेशन बता देते हैं प्रीति जी आपके लिए। मास कम्युनिकेशन, अब जैसे मोदी जी, मोदी जी करते हैं हमारे भाइयों और बहनों, बस वही है मास कम्युनिकेशन।
ब्रॉड भाइयों एंड बहनों, <laughs> बस
जब एक इंसान बहुत सारे लोगों को, एक इंसान जब बहुत सारे लोगों को बातचीत करता है, that is called as mass communication.
Yes, huge number of person
और, और पब्लिक कम्युनिकेशन क्या होता है, जैसे आप वो रेलवे स्टेशन में जाते हो और बोलता है भाइयों और बहनों बहुत ही दुख के साथ बताना पड़ रहा है कि आज का जो आपका ट्रेन है वो कैंसिल हो गया है, तो that is called as public communication.
कि आज का जो ट्रेन वो कैंसिल हो गया। <laughs> हाँ,
Okay, share किया है, सब सो रहे हैं, यस। चलिए तो मैं,
अरे सो रहे तो जगाओ उन्हें,
इंडियन स्टैंडर्ड टाइम
मैं मराठी में बोल देता हूँ थोड़ा सा, मेरे को तो आता नहीं फिर भी बोल दे रहा हूँ। लाइक करा, शेयर करा एंड सब्सक्राइब करा, बस इतना ही मुझे आता है, इससे आज, आज ज्यादा नहीं आता है।
बोलो sir. Yes yes
आणि लाइक करा, शेयर करा और सब्सक्राइब करा, चलो कर दो।
yes yes. Then उसके बाद आपका
आंसर कीजिए पहले, उसके बाद लाइक कीजिए।
आंसर तो आएगा सर, क्योंकि लाइक करने के लिए भी आपको जस्ट वहीं पे फिंगर को प्रिंट करने हैं ना, तो आंसर और साथ साथ लाइक दोनों करें यहाँ पे।
विश्वनाथ, काजल, स्नेहल, यस यस, हो गया, हो गया। तो फर्स्ट स्टेटमेंट क्या कहता है? Cache memory is volatile memory. किसको पता नहीं है ये? सब सामने आओ, जिसको पता नहीं है कि कैश मेमोरी वोलाटाइल होता है, नॉन वोलाटाइल होता है, सामने आओ, आपको बख्शिश देना है। <laughs> ठीक है। Is more slower than random access memory. Cache memory आपके रैम से स्लोअर होता है क्या? जी स्लोअर होता है?
नहीं, बंटी का साबुन स्लो होता है,
यस, बंटी का साबुन स्लो है आपका।
फ्लो, बंटी के साबुन का फ्लो स्लो है।
यस
बंटी तेरा साबुन स्लो है क्या?
जी।
अब देखो,
अगला स्टेटमेंट, CD, DVD and magnetic tapes are optical media drivers.
क्या नहीं आता है सर साबुन में? क्यों स्लो है? रीजन क्या है सर?
तो क्या ये तीनों media, sorry optical media drivers हैं? यस। क्या ये तीनों ऑप्टिकल मीडिया डिवाइसेस हैं?
अगर ये अगर ये आंसर सही बता दोगे ना तो चंदन सर आपके लिए नंगे पांव जाएंगे मन्नत मांगने भगवान के पास, मंदिरों में जाएंगे।
मैग्नेटिक टेप्स की बात करें जी,
जल्दी से आंसर।
सर मैं तो डेली मांग, माँगता हूँ, ऑफिस के सामने ही मंदिर है, डेली सबकी सफलता के लिए मन्नत माँगता हूँ।
यस यस,
ठीक है, तो देखिए यहां पे क्या दिया है, मैग्नेटिक टेप्स। मैग्नेटिक टेप्स आपका ऑप्टिकल डिवाइस है क्या? उसमें क्या, कौन सी टेक्नोलॉजी यूज होती है? Magnetization, not optical device, media devices. Optical मतलब जो होता है आपके सीडी वगैरह होते हैं ना, डीवीडीज, सीडीज, जिसमें चमकदार एक साइड होती है, राइट, उसे हम ऑप्टिकल मीडिया डिवाइसेस कहते हैं, राइट, समझे? हाँ, तो फास्टर होता है कैशे जो है रैम से फास्टर होता है। तो आंसर क्या बनेगा यहाँ पे?
आंसर क्या बनेगा? बोथ आर फॉल्स, दोनों ही यहाँ पे गलत है।
देखो और एक बार हम अपना देसी भाषा में इसको सीखने का कोशिश करते हैं। जैसे आपको याद होगा कैश मेमोरी मैंने बताया था, कैश मेमोरी का मतलब क्या होता है?
Yes sir.
पैसा। ये तो हमने बताया ना, कैश कैश होता है, बट पैसा जिसके पास होता है उसका लाइफ ऐश होता है, और पैसा उड़ता भी जल्दी है।
क्या? यस,
ओके, ये फास्टेस्ट वोलेटाइल मेमोरी है, बहुत ही जल्दी उड़ जाता है। किसी के पास अगर आज पैसा आया ना तो खत्म, tata bye bye see you हो गया। तो कैश मेमोरी जो है वो वोलेटाइल मेमोरी होता है। और यहाँ पे लिखा है स्लोयर। अब स्लोयर तो कभी होगा नहीं क्योंकि पैसा जल्दी उड़ता है, फास्टर होता है, और हमने पढ़ा था फास्ट होता है एज कंपेयर टू रैम। तो ये तो स्लोयर था, इसी के लिए गलत हो गया। अब देखो सीडी हो गया, डीवीडी हो गया, मैग्नेटिक टैप हो गया, ये तो बचपन से हम यूज करते आ रहे हैं फॉर द सेकेंडरी स्टोरेज के लिए। तो ये क्या है? मीडिया डिवाइस है। ये क्या है आपका? सॉरी, ये स्टोरेज डिवाइस है। ये क्या है आपके? स्टोरेज डिवाइस है, जहां पे आप स्टोर करके रखते हो, हर चीज को स्टोर करके रखते हो। ओके, ऑप्टिकल मीडिया डिवाइस नहीं है, तो ये भी आपका गलत हो जाता है। यस, वेरी वेल डन।
बहुत ही सिंपल, पूरा कॉमन सेंस पे है क्वेश्चन।
हाँ चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, ये रहने दीजिए, मतलब ऐसे टाइप के तो आते नहीं है क्वेश्चंस, ऐसे नहीं पूछते सेट में, ज्यादा नहीं आते,
क्या है सर ये?
ये इजी है सर, बहुत इजी है।
ये बहुत इजी है, बहुत इजी है।
एक ट्रिक बता देंगे तो नेट वाले बच्चों के लिए भी काफी ज्यादा हेल्पफुल हो जाएगा। ठीक है, तो पहला, ठीक है,
ये रहने देते हैं, इसको बाद में हम बताएंगे। इसका नेक्स्ट क्वेश्चन बताइए।
चलिए
अरे बच्चे यहाँ पर कम क्यों हो रहे हैं? देखो मैं पढ़, मैं जब तक सेवेंटी प्लस नहीं देखूंगा यहाँ से जाऊंगा नहीं।
ऑप्शन,
हाँ, और चंदन सर आपको क्वेश्चन देखने नहीं दे रहे, तो जल्दी से सत्तर
हाँ
अब मैं क्वेश्चन भी नहीं देखने दूंगा, आप लोगों को डिस्टर्ब करूंगा।
कर दो, जल्दी से सत्तर कर दो।
तो सेवेंटी प्लस चाहिए हमें यहाँ पे।
जी, असर्शन और रीजन दिया गया है। असर्शन है discussion forums are one of the four quadrants of MOOC, massive open online courses. इसके चार क्वाड्रेंट्स होते हैं जैसे कि आपको पता है, राइट। डिस्कस और रीजन क्या है? Discussion forums are inbuilt feature of learning management system. बताइए,
ये देख रहे हो कि नहीं, ये पीछा नहीं छोड़ेगा। ये,
ये पीछा नहीं छोड़ने वाला है एलएमएस।
ये ऐसा आदमी है ना जो मरते दम तक आपका साथ देगा,
हाँ, साथ भी देगा और छोड़ेगा भी नहीं साथ। ठीक है, चलिए,
जब तक फोड़ेगा नहीं तब तक छोड़ेगा नहीं।
अरे वही ना सर, छोड़ेंगे ना साथ तेरा साथी मरते दम तक, वही हाल है।
वही ना, जब तक, जब तक तोड़ेगा नहीं तब तक।
जब तक तोड़ेगा नहीं तब तक छोड़ेगा नहीं।
छोड़ेगा नहीं जब तक सेट क्लियर होगा नहीं तब तक ये एलएमएस आपका साथ छोड़ेगा नहीं।
अरे सेट क्लियर होने के बाद भी नहीं छोड़ेगा, जब तक जेआरएफ नहीं होगा, जेआरएफ नहीं होगा तब तक साथ नहीं छोड़ेगा।
जब नेट <laughs> हाँ जी, हो गए, चार बच्चों ने आंसर किए हैं भाई। क्यों? बाकियों का इंटरनेट स्लो है, बाकियों का इंटरनेट स्लो है।
अरे सब सो रहे हैं क्या? नहीं मालूम है क्या कर रहे हैं, बीएफ जीएफ से चैटिंग कर रहे होंगे।
हम्म, नहीं नहीं, अच्छे सिंसियर बच्चे हैं सर, ऐसे नहीं बोलते हैं।
अरे यहाँ पे आंसर
अच्छे सिंसियर बच्चे हैं, सारे पढ़ने वाले बच्चे हैं, असिस्टेंट प्रोफेसर बनने वाले हैं बहुत जल्द।
टू टू मिनट्स का ब्रेक चाहिए उनको।
Okay okay, you can, you can.
ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, जल्द से जल्द दो मिनट में आप वापस आइए, तब तक हम चर्चा करते हैं, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। हाँ, A A A A A A A A, okay. Akanksha Rathi हंस रही हैं, पता नहीं किस जोक पे हंस रही हैं। चंदन सर आते हैं तो कुछ मतलब गदगदा ही देते हैं, राइट, गुदगुदी करा जाते हैं, राइट।
वो इनका
अरे लाइफ में रखा ही क्या है, चिल रही है, दूसरों को चिल रखी है, और तब देखिए सारा काम कैसे यूँ चुटकी में हो जाएगा।
हाँ चलिए, और अभी मतलब, अ, teaching physics makes me happy. अब पंद्रह मिनट बचे हैं तो दो मिनट का उसमें से भी ब्रेक क्यों देना है, अब पंद्रह मिनट कर लेते हैं, उसके बाद ब्रेक ही ब्रेक है, उसके बाद आपको मॉक टेस्ट लगाना है याद से, राइट, और टेस्ट सीरीज भी लगानी है, ठीक है, टेस्ट सीरीज,
यस, मॉक टेस्ट तो किन्हीं को नहीं भूलना है, क्योंकि सर दो बज गए, आठ मतलब छः घंटे और टाइम है, तो अब इसलिए दो बार आप टेस्ट सीरीज को लगा सकते हैं, मॉक टेस्ट को।
हम्म, हाँ यस
तो जितने लोग नहीं किए फटाक से जाकर लगाए, जरूरी है, क्योंकि यहाँ पे बहुत सारे हेल्प मिल जाएंगे ना उन्हें, क्योंकि बहुत सारे कंसेप्ट हो गया।
जी, बहुत ज़्यादा हेल्प हो जाएगी। और बहुत सारे स्टूडेंट ने दिया भी है, उन्होंने अच्छा फीडबैक भी दिया है कि भाई अच्छा उनको हेल्प भी होने वाली है एग्जाम में। जैसे सचिन जी ने, मुझे याद है सचिन जी ने बोला था, मीनाक्षी पवार ने बोला था कि उन्होंने, अ, लगा चुके हैं और उनको हेल्प होने वाली है, ठीक है। चलो वन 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 सारों का आंसर है। तो discussion forums are one of the four quadrants for MOOC and discussion forums are inbuilt feature of learning management system. Okay, answer क्या बनेगा आपका? वो, अ, ये तो करेक्ट है, दोनों करेक्ट है, लेकिन इन दोनों के अंदर रिलेशन क्या है? चर्चा सत्र, चर्चा मंच सीखने के लिए प्रणाली में अंतर्निहित विशेषता है, मतलब क्या ये कंपलसरी है? ये सही है, लेकिन दोनों में कोई कॉम्बिनेशन नहीं, मतलब कोई कनेक्शन नहीं है, ठीक है। और यहाँ पे आपको दिख नहीं रहा होगा, यहाँ पे चित्र ऐड किया था मैंने, ठीक है, ये दिख रहा है क्या आपको? ई ट्यूटोरियल्स, पहला क्वाड्रेंट क्या है? ई ट्यूटोरियल्स, दूसरा है ई कंटेंट, तीसरा है self assessment, discussion forums and web resources. ये चार क्वाड्रेंट्स होते हैं आपके मूक के, ठीक है।
यस, यहाँ पे काजल बोल रही है असिस्टेंट प्रोफेसर बन के, बन के करेंगे चिल। यस यस, वही तो है, जब तक
यस, असिस्टेंट प्रोफेसर नहीं, आप, मुझे आपके, आपके कैपेबिलिटीज पे पूरा भरोसा है, आप रिसर्च में जाने वाले हैं, ठीक है।
यस, एकदम इसरो डी इसरो डीआरडीओ का द्वार खुला हुआ है, जस्ट
आप जेआरएफ, हाँ, इसरो डीआरडीओ में, यस, काजल देवी का तो मुझे कंफर्म गारंटी है।
सौरभ सर यहाँ पे टीचर कम एस्ट्रोलॉजर है, पता है ना? वो ना चेहरा, वो नाम पढ़ लेते हैं, नाम पढ़ के बता देंगे कि कौन कहाँ पे जाने वाला है।
कौन कहाँ पे जाने वाले हैं?
यस,
ऑब्वियसली
काजल रिसर्च में जाने वाले हैं, मीनाक्षी कहाँ पे जाने वाले हैं सर?
हाँ, ये टीचिंग में जाएँगे,
इसरो में, ये टीचिंग में जाएँगे। ओके, वर्षा कहाँ पे जाने वाले हैं?
वो भी टीचिंग में जाएँगे, उनका पता है।
टीचिंग में जाएँगे। विश्वनाथ जी कहाँ पे जाएँगे?
ये रिसर्च में जाएँगे।
अच्छा, बस हो गया और क्या।
यस,
चलिए अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया था आपका मूडल। देखो जितने भी फुल फॉर्म वाले हैं ना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है आपके फुल फॉर्म एब्रीविएशंस जो हैं। जूम करो सर,
जूम करो इसको, जूम, ऐसे कर सकते हैं ना सर?
नहीं होगा।
No, it's not going to be here.
पेन बंद कीजिए।
Now it's going to be here. Connection पता नहीं। अब सही है, अब सही है।
अब देखो चार क्वाड्रेंट होते हैं इसके, टोटल चार क्वाड्रेंट होते हैं। जैसे आप पढ़ाई करने के लिए कहीं जाते हो, ओके, जैसे मान लो आप IFAS में पढ़ाई करते हो, तो सबसे पहले आपको क्या दिया जाता है? वीडियो दिया जाता है, वीडियो कंटेंट दिया जाता है, आप लेक्चर्स अटेंड करते हो। तो quadrant one is e tutorial, e tutorial हो गया, ओके। फिर उसके बाद आता है आपका ई कंटेंट। आपको, आपको पढ़ाने के साथ पढ़ लिए, फिर उसके बाद आपको पीडीएफ चाहिए होता है, तो कंटेंट में क्या है, आपको पीडीएफ मिल जाता है। फिर पीडीएफ मिलने के बाद क्या होता है, आपका असेसमेंट होता है, आप खुद से मॉक टेस्ट लगाते हो, एग्जाम देते हो, तो सेल्फ असेसमेंट मिलता है। और उसके बाद आपके लिए एक डिस्कशन फोरम भी होता है, जहां पे, जहां पे पढ़ाई के बारे में आप बात करोगे, सिर्फ पढ़ाई के बारे में, ओके, उसके अलावा और कुछ नहीं। तो ये है आपके टोटल चार क्वाड्रेंट जो कि मुख्य प्लेटफॉर्म में होते हैं, ओके। हमारा क्या होगा सर? काजल जी क्या बनेंगे सर?
कौन से? ये दूसरे काजल जी है शायद।
काजल गोंगाले, यस, जेआरएफ।
आप, आप भी जेआरएफ बनेंगे।
चलिए आगे बढ़ते हैं। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है मूडल क्या है। मूडल क्या है, तो जल्दी से इसका आंसर बता देते हैं। मूडल क्या है?
लॉन्ग
Modular objective oriented dynamic learning environment. तो option number two is the right answer for this question. Copy में नोट डाउन कीजिए, मूडल का फुल फॉर्म क्या है? Modular object oriented dynamic learning environment है। मॉड्यूलर ऑब्जेक्ट मतलब क्या है? मॉड्यूल्स आपको मिल जाएगा, आपको मॉड्यूल्स मिल जाएगा। उसके साथ साथ यहाँ पे जो एनवायरनमेंट होगा ना, डायनामिक लर्निंग एनवायरनमेंट होगा, फ्लेक्सिबल लर्निंग एनवायरनमेंट होगा, जो कि अपने हिसाब से आप पढ़ाई कर सकते हैं। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं। सो, ये हो गया modular object oriented dynamic learning environment is the right answer for this question. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है कंडीशन और characteristics that can not take on different values और categories is called as what. अब देखिए कंडीशन कैरेक्टरिस्टिक्स के बारे में बात कर रहा है, that can takes on different values और कैटेगरीज को हम क्या बोलते हैं? कांस्टेंट बोलते हैं, वेरिएबल्स बोलते हैं, कॉज एंड इफेक्ट बोलते हैं, या फिर डिस्क्रिप्टिव रिलेशंस बोलते हैं।
You try are doing great, keep it up sir, we students need your help. Definitely, definitely sir, uh, we are here for those students who are, uh, very need for this exam and, uh, definitely we will try our best कि उनका एग्जाम क्लियर हो जाए और सबको ही JRF बन जाए और सबको ही आपकी तरह सर स्कॉलर बन जाए यहाँ पे।
यस सर, यहाँ पे हमारे आकाश सोनी सर है।
डेफिनेटली, यस, डेफिनेटली सब, सबका क्लियर होगा, सबको ही नेक्स्ट ईयर में, नेक्स्ट ईयर में इसी साल में सबको ही अपने अपने जो भी पोजीशंस के लिए टारगेट कर रहे हैं, जो भी अपना ड्रीम है, डेफिनेटली सबका साकार होगा। चलिए, कंडीशन और characteristics that can not take on different values और categories is called as what? Can not, देख लिखो, कैन नॉट लिखा है, कैंट, कांट, पप्पू कांट सी साला, नहीं पप्पू कांट डांस साला, ओके, तो कांट लिखा है, can't takes on different values और categories is called as, what will the answer for this question? लिखा है पप्पू कैंट डांस साला, पप्पू कांट, पप्पू कांट, ध्यान से पढ़ो, पप्पू कांट डांस साला, उसको हम क्या बोलते हैं? मेरे प्यारे महान आत्माओं, गोली खा के मानोगे के? कांट लिखा है, can't, can't, can not, can not take on different values और कैटेगरीज। एक कंडीशन है जिसको आप जितना भी मार दो, पत्थर का पत्थर ही रहेगा, ढीठ का ढीठ रहेगा, जितना मारो, जितना गाली दो, जितना ये करना है करो, पत्थर का पत्थर रहेगा, ढीठ का ढीठ रहेगा। हे भगवान, इन बच्चों का क्या करूं सर, मार भी नहीं सकता।
यहाँ पे बुला के <laughs> धुलाई की जाए।
क्या बोल रहे हो, बुला के यहाँ पे धुलाई की जाए? अब सी बोल रहे हैं। अरे पप्पू कैन डांस आला, Pappu can take on different values और categories is called as constant.
हमें लगता है सर ये नहीं बोल रहे, उनके पेट के जो चूहा है ना वो बोल रहा है, सबके पेट में चूहे कूद रहे हैं ना, वही बोल रहा है।
Constant, yes, constant is the right answer. Pappu can dance आला, हिंट समझो, हिंट, मैं चीटिंग भी करवा दूंगा ना तो पास नहीं कर पाओगे, मैं चीटिंग तो करवा रहा हूं। पप्पू कैन डांस आला, पप्पू कैन डांस आला मतलब वो फिक्स्ड है, कांस्टेंट है। चलिए आगे बढ़ते हैं।
ये सारे पप्पू है सर।
नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है, failure on the part of teacher to communicate the ideas well to the student may result in. अगर मैं सही तरीके से आपके साथ कम्युनिकेट नहीं कर पाऊंगा, सही तरीके से आपको पढ़ा नहीं पाऊंगा, तो क्या होगा? क्या होगा? क्लासरूम में बहुत ज्यादा इनडिसिप्लिन फैलेगा, स्टूडेंट्स उस टॉपिक से इंटरेस्ट खोना स्टार्ट कर देंगे, बच्चे क्लास जुड़ना ही बंद कर देंगे, या फिर decrease number of high scoring marks in exam. So what will the answer for this question? जल्दी से बताइए, जल्दी से बताइए, what will the right answer for this question, quick everyone. <clears throat> तो आपको चार ऑप्शन आपको सही लग रहे होंगे, चारों के चारों ऑप्शन ही आपको सही लग रहे होंगे, बट आपको ना सबसे मोस्ट अप्रोप्रिएट आंसर चूज करना है। दिमाग को थोड़ा सा खर्चा करो, दिमाग का थोड़ा सा यूटिलाइज करो, आपको बताना है मोस्ट अप्रोप्रिएट आंसर क्या होगा इस क्वेश्चन का। यस, स्टूडेंट्स का उस टॉपिक से इंटरेस्ट लॉस होना शुरू हो जाएगा। अगर एक बार बच्चे टॉपिक से इंटरेस्ट उनका लॉस होना शुरू हो गया तो वो टीचर को अंडर एस्टिमेट करेंगे। अगर वो टीचर को अंडर एस्टिमेट करेंगे तो बच्चा क्लास में आना ही बंद कर देंगे, फिर क्लासरूम में बदमाशियां बहुत ज्यादा होगा, इनडिसिप्लिन होने लगेंगे, किसी के मार्क्स आएंगे नहीं। तो मेजर आंसर, मेजर क्या है, loss of students interest in the topic. Next question दिया, the type of study which is loosely structured and designed to expand understanding of topic and provide insight is called as what? अब यहाँ पे बताना है टाइप ऑफ स्टडी है, ये टाइप ऑफ स्टडी है जो कि बहुत ही लूजली स्ट्रक्चर्ड है और इसको इस तरीके से डिजाइन किया गया है ताकि आप एक्सपांड कर सको किसी एक टॉपिक को समझने के लिए और उससे आपको इंसाइट मिलता है। उसको हम क्या बोलते हैं, फॉर्मल, कॉजल, एक्सप्लोरेटरी या फिर एक्सपेरिमेंटल। क्या होगा? देखो लूजली स्ट्रक्चर्ड मतलब क्या है, लूजली स्ट्रक्चर्ड, लूजली स्ट्रक्चर्ड मतलब क्या है, फ्लेक्सिबल है, ओके। और इसको इस तरीके से डिजाइन किया गया है ताकि आप अपने टॉपिक को एक्सपांड कर सको, समझ सको। तो उस तरीके का जो इंसाइट जो आपको मिल रहा है उस इंसाइट को हम क्या बोलते हैं, हे भगवान, ऑप्शन नंबर ए आ रहा है। चलिए, वेरी वेल डन स्नेहल, बहुत बढ़िया स्नेहल, सलीजा, शैलजा, सॉरी शैलजा, बहुत बढ़िया, यस। ऐसे ही आंसर्स करते रहिए क्योंकि आपका आंसर बिल्कुल गलत हो जाता है। करेक्ट आंसर क्या है, exploratory. Exploratory is the right answer for this question. आप एक्सप्लोर कर रहे हो, ओके, आप एक्सप्लोर कर रहे हो। जैसे, जैसे होता है ना, कोई कोई किसी किसी का फर्स्ट अटेम्प्ट में क्लियर नहीं हो पाता एग्जाम, तो वो क्या बोलते हैं, अरे हम तो ऐसे ही एग्जाम देने गए थे रे, पढ़े कहाँ पे थे हमने, हम पढ़े होते ना एग्जाम, ये महाराष्ट्र सेट का एग्जाम है, ये हलवा है, कपकेक है, इसको तो मैं एक दिन में पढ़ के क्लियर कर दूंगा, समझ रहे हो कि नहीं। हम तो ऐसे ही एक्सप्लोर करने गए थे, देखने गए थे बच्चे देते कैसे, क्या क्वेश्चन आता है, ठीक है अभी नहीं हुआ तो क्या है, नेक्स्ट अटेम्प्ट में कर देंगे, फिर नेक्स्ट अटेम्प्ट में क्लियर नहीं होता है, फिर वही आता है, हाँ ठीक है ना, ये नहीं हुआ, ऐसे ही एक्सप्लोर कर रहे थे, देख रहे थे एक पेपर कैसे आता है। तो that is called as exploratory research. यहाँ पे आप किसी टॉपिक को समझ रहे हो और उस टॉपिक से इनसाइट डेवलप करने का कोशिश करते हो। जब रिसर्च करने जाओगे ना तो सबसे पहले आप एक्सप्लोर करोगे कि उस रिसर्च में क्या प्रॉब्लम है, उस रिसर्च में गैप क्या है, किस मुद्दे के ऊपर मुझे रिसर्च करना है, इस रिसर्च का प्रॉब्लम क्या है। तो ये जो इनिशियल फेज होता है that is called as exploratory research. Okay, आगे बढ़ते हैं।
एक्शन रिसर्च क्या है? एक्शन मूवी में बहुत बार आपने सुना ही होगा, एक्शन, एक्शन। तो एक्शन रिसर्च का मतलब क्या है? एक लॉन्गिट्यूडनल रिसर्च है, एक अप्लाइड रिसर्च है, एक इमीडिएट प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए होता है, सोशियो इकोनॉमिक ऑब्जेक्टिव होता है। देखो दो प्रकार के रिसर्च होते हैं, एक होता है लॉन्गिट्यूडनल रिसर्च और एक होता है आपका क्रॉस सेक्शनल रिसर्च। देखो लॉन्गिट्यूडनल रिसर्च ऐसा टाइप का रिसर्च होता है जो लंबे समय तक चलते रहता है। मतलब ये ऐसा टाइप का रिसर्च होता है ना, क्या होता है ना, यहाँ पे, यहाँ पे तड़पा तड़पा के मारा जाता है आपको। यहाँ पे रिसर्चर क्या करेगा ना, रिसर्चर, रिसर्चर क्या करेगा ना, रिसर्चर क्या करेगा ना, यहाँ पे तड़पा तड़पा के मारेगा, मतलब लंबे समय तक चलते रहेगा, तो इसको हम बोलते हैं लॉन्गिट्यूडनल। और एक होता है आपका cross sectional research. Cross sectional research में क्या होता है, एक ही बार में जहर दे दो और खत्म करो, तड़पाना नहीं है, एक ही बार में काम तमाम, तो उसको हम बोलते हैं क्रॉस सेक्शनल रिसर्च।
कौन सा जार चाहिए सर उसके लिए?
फिर क्या होता है ना, एक्शन रिसर्च क्या होता है, एक्शन रिसर्च में हम किसी एक प्रॉब्लम का इमीडिएट सॉल्यूशन निकालने का कोशिश करते हैं। ये याद रखो, ये लोकल लेवल में देखने को मिलता है। एक्शन रिसर्च आपका इमीडिएट प्रॉब्लम का इमीडिएट सॉल्यूशन निकालेंगे। जैसे मिर्जापुर देखा है, क्या सोचे है आपने, ऐसे इमीडिएट तो सोचे नहीं है बट सोचेंगे। क्या प्लान सोचा है, ऐसे इमीडिएट तो सोचा नहीं है बट सोचेंगे, तो that is called as action research. Okay, तो option number C is the right answer for this question. फिर आता है आपका अप्लाइड रिसर्च क्या है। अब अप्लाइड रिसर्च उस प्रकार का रिसर्च होता है जब आप किसी एक यूनिवर्सल प्रॉब्लम का सॉल्यूशन निकालते हो। ओके, यूनिवर्सल प्रॉब्लम का सॉल्यूशन जब निकालते हो तो आप अप्लाइड रिसर्च है। अब जब किसी एक स्पेसिफिक मुद्दे के ऊपर आप रिसर्च कर रहे हो, that is called as action research. अब देखो ये हो गया है, यस, अभी सौरभ सर आएंगे। यस, इसे हम प्रैक्टिशनर रिसर्च भी बोलते हैं। वेरी वेल डन काजल। और उसमें होता है प्लान, एक्ट, ऑब्जर्व और रिफ्लेक्ट। पहले प्लानिंग करते हो, पहले प्लान करते हो, फिर उसको एक्शन में लेके आते हो, फिर उसको ऑब्जर्व करते हो, फिर उसके ऊपर आत्मचिंतन करते हो, रिफ्लेक्ट भी करते हो।
जी करो आंसर। दिख रहा है?
तो लप्पू तथा वाले सर,
हाँ लप्पू सा तो है, लेकिन कितने जन देते हैं उस पर भी डिपेंड करता है। 52 are watching and no one is answering.
Beed बारून कोण आहे सर?
बीडवरून तर कोणी नाही आहे, पण परभणीवरून मी आहे।
मी वाला उड़ीसा आहे
<laughs> सर, सर ओडिसावर आहे,
एंड इधर सर वाला बिहार है।
बिहार वाला है।
क्या हुआ?
मराठी की भी क्लास चल रही है सर।
अच्छा,
हाँ, क्लास
साथ साथ हाँ नहीं सर, आंसर वो छुप जा रहे हैं स्टूडेंट के।
भोजपुरी भी पढ़नी है क्या किन्हीं को? छुप गए सारे सारे।
हाँ सारे आंसर्स जी। सी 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 सी
ये तो बहुत ही, ये तो बहुत इजी क्वेश्चन है।
छी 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 कर रहे हैं सारे बच्चे।
<laughs> सीसी मतलब छी छी।
मी सातारा, ओके, मी कोल्हापूर, सुरेखा जी, और कोई?
अरे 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 सबको सच में भूख लग गई है क्या? कुछ भी टाइप करते जा रहे हैं, कोई भी आंसर सर देख रहे हो। दो यहाँ पे दो ऐसे वर्ड को पकड़ो जिससे आप इजीली आंसर देख पाओगे यहाँ पे क्या होगा।
जी
पहले तो एक वीडियो को देख लो आप,
हाँ
सीधे वहां से मालूम चलेगा उसका क्या बनने वाला है। उसके चलते दो ऑप्शन तो ऐसे ही एलिमिनेट कर देंगे हम। फिर अगर फोटोग्राफ को ले लेते हैं।
सर उड़िया पे कुछ बोल दीजिए।
सर, ओडिया पे कुछ बोल दीजिए तो वर्षा जी भी खुश हो जाएंगी, वो भी उड़ीसा से शायद। यस, गढ़चिरौली, ठीक है, पुणे।
अब यहाँ पे मैं अगर अगर यहाँ पे मैं उड़ीसा उड़िया में बात करूंगा ना तो आधे जन को, आधे क्या एक जन को छोड़ के किसी को समझ ही नहीं आएगा।
<laughs>
महाराष्ट्रीयन तर खूप आहे तिथे। मी वाशिम, ओके, हम्म,
हाँ चलो तो वीडियो क्या है?
चलो हो गया। तो वीडियो का एक्सटेंशन क्या होता है? वीडियो का एक्सटेंशन क्या होता है? MP4, पॉडकास्ट मतलब ये साउंड होता है, ऑडियो होता है, राइट। तो ऑडियो का आपको पता है क्या होता है, MP3। देन फोटोग्राफ, ये तो सभी को होना चाहिए पता। फोटोग्राफ का क्या होता है? जेपीजी, राइट, जेपीईजी और जेपीजी, राइट। अगला स्प्रेडशीट, तो स्प्रेडशीट का क्या होता है एक्सटेंशन? स्प्रेडशीट का XL S X, right, Excel का।
मेरे को लग रहा था कि यहाँ पे कोई गाने गाने मत लग जाए।
अभी यहाँ पे क्या है ना, यहाँ पे जैसे कि क्या सर, अगर आपको लगता है कितने सारे बच्चों को होगा, यहाँ पे क्या होगा कि पॉडकास्ट के बारे में ज्यादा डिटेल नहीं होगा, ठीक है, चलो छोड़ते हैं उसको, पॉडकास्ट को देखते ही नहीं है, सीधे इसको देख लो, ए नंबर को और सी नंबर को, बहुत ही सिंपल है।
हाँ,
क्या सिद्धार्थ सर, वीडियो को तो मालूम है एम पी फोर में प्ले करते हैं, डिफरेंट डिफरेंट ए बी आई उसका है, तो इसका आ गया ए का अगर सी आता है तो अगर देखोगे ए का सी, तो एक, एक और एक इसको लेते हैं, इसको तो ऐसा ही एलिमिनेट हो गया क्या सर।
हम्म हम्म हाँ जी,
अब हमारा पास देखते हैं फोटोग्राफ, तो अब इसलिए जेपीजी फॉर्मेट में होता है, तो मतलब सी का टू है, तो सी का टू यहाँ पे कौन सा आ रहा है, सी का टू, बाकी देखिए सी का फोर, सीधे ऑप्शन नंबर थ्री हो गया, फटाक से दो से हो गया, ट्रिक से हो गया।
यस, सारों ने ही, सारों ने ही सी आंसर किया था।
अच्छा सबके सब इंटेलिजेंट लोग हैं,
यस, सारे intelligence.
जेपीजी फुल फॉर्म सांगा।
Joint photographic group, yes yes, joint photographic group.
ग्रुप होता है, joint photography group,
चलो अगला क्वेश्चन है, ये सारों का करेक्ट है सी। चलो इसका बताओ,
बहुत ही simple question, only input devices they are going to be.
खालीलपैकी कोणते परिधीय उपकरण फक्त इनपुट उपकरण म्हणून मानले जाते? सांगा, फक्त इनपुट उपकरण कोणकोणते आहेत ते सांगायचंय तुम्हाला।
इनपुट उपकरण कशाला म्हणतात ते माहिती आहे का तुम्हाला? जे फक्त इनपुट घेण्यासाठी, काहीतरी इन्फॉर्मेशन आपल्याकडून कंप्यूटर घेण्यासाठी जे डिव्हाइसेस वापरले जातात त्यांना आपण इनपुट डिव्हाइसेस असं संबोधतो, राइट?
हाँ, संभवतो, संभवतो।
संबोधतो। <laughs> यस, लग गया पता क्या बताया हमने? जो डिवाइसेस सिर्फ और सिर्फ इनपुट लेने के लिए काम में आते हैं, ऐसे डिवाइसेस को हम इनपुट डिवाइसेस कहते हैं, राइट? तो इनमें से बताइए अब इनपुट डिवाइसेस कौन सा है? क्या स्पीकर से आप इनपुट लेते हैं? क्या स्पीकर से लेते हैं, बारकोड रीडर से लेते हैं, modem, graphic tablet and microphone? Yes
input output device देख के जाना, ओके।
yes, ये काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है ji.
ये तो बहुत इंपॉर्टेंट है as पर the example.
Maharashtra set में ना ये आपके इनपुट और आउटपुट डिवाइसेस से क्वेश्चंस पहले भी पूछे गए।
इनपुट आउटपुट हो गया, मेमोरी हो गया, यहाँ से क्वेश्चन बनते हैं।
हाँ, तो इनपुट आउटपुट डिवाइस अच्छे से आप देख के जाना, वहां से क्वेश्चंस गिरेंगे, ओके। और देखिए यहाँ पे आपको पूछा है कि आपको बताना है इनमें से कौन सा सिर्फ और सिर्फ इनपुट डिवाइस है। स्पीकर, जब स्पीकर लगाते हो क्या स्पीकर इनपुट डिवाइस है? ये तो नहीं होगा। तो देखो ऑप्शन नंबर ए को एलिमिनेट करो, यहाँ से ऑप्शन नंबर ए एलिमिनेट कर दिए। अब देखो बारकोड रीडर, जब बारकोड को आप रीड करते हो, जैसे गूगल पे में स्कैन करते हो, पेमेंट करते हो, तो वो तो होगा ना, तो इनपुट डिवाइस ही है, तो बी आएगा। अब देखो बी ऑलरेडी एलिमिनेट हो चुका है और यहाँ पे है नहीं, तो इसको एलिमिनेट कर दो। अब ये होगा या फिर ये होगा। अब देखो यहाँ पे बी डी कॉमन है, बी डी कॉमन है, मतलब करण अर्जुन साथ साथ है, बस आपको उसके बुढ़ी अम्मा को ढूंढना है, ओके।
यस यस यस,
अब देखो बी के साथ साथ आपका डी भी आएगा। अब देखो माइक्रोफोन जो होता है ये क्या है, what is this, this is microphone. Microphone के जरिए मैं बात कर रहा हूं, तो ये इनपुट डिवाइस है, तो आपका आ जाएगा, क्या हो जाएगा, B D E is the right answer for this question. Modem का फुल फॉर्म क्या है, मॉड्यूलेटर डीमॉड्यूलेटर, याद रखिए मॉडेम का फुल फॉर्म क्या है, मॉड्यूल, यस, नेटवर्किंग डिवाइस है जो क्या करते हैं सर,
नेटवर्किंग डिवाइस है ये, मॉड्यूलेट और डीमॉड्यूलेट, जैसे एनालॉग और डिजिटल जो, अ, सिग्नल्स हैं उनको मॉड्यूलेट डीमॉड्यूलेट करता है जी।
हम्म, करता रहता है।
हाँ, तो ये आंसर ए आ गया आपका। चलिए अगला क्वेश्चन है, Anil has decided to use either a DVD RW मतलब रीड राइट, ओके, DVD R मतलब सिर्फ read. Which of the following statements are true about the storage devices? इनमें से क्या सही है? इन स्टेटमेंट्स में से क्या सही है बताओ भाई, बता भाई। 80 लाइक्स हो चुके हैं और 20 लाइक्स करने हैं आपको, तो हमारा सेंचुरी बन जाएगा। ठीक है, सेंचुरी बनाओ, सेंचुरी।
70 तक लेके नहीं जा रहे हैं सर,
सत्तर, सत्तर कॉन्करेंट व्यूअर्स चाहिए सीसी।
नहीं मुझे तो दिल खुश, दिल खुश नहीं।
लाइक्स 81 हो गए हैं, कुछ बच्चों ने अभी अभी लाइक किया है।
मैंने मराठी में भी बोल दिया सर, नहीं आ रहे। अब क्या तेलुगु में बोलना पड़ेगा सर?
तेलुगु, तमिल, तमिल काफी पुरानी लैंग्वेज है, उसमें ट्राई कीजिएगा सर। संस्कृत में बोले।
उड़िया में बोलूं क्या आएंगे?
82 लाइक्स आर देयर। चलो, जिन्होंने जिन्होंने लाइक नहीं किया है पहले तो लाइक कर लो भाई। तो क्या है इसमें से, क्या बोला है आप, क्या पूछा है? Which of the following are statements are true about the storage devices? Both DVD R and DVD RW are read only. क्या सिर्फ और सिर्फ ये रीड ओनली होते हैं? दोनों, दोनों रीड ओनली होते हैं सिर्फ? क्या ये ट्रू है? क्या ये ट्रू है? क्या ये ट्रू है? रीड और राइट मतलब आप रीड भी कर सकते हैं और राइट भी कर सकते हैं, उसमें आप कुछ इंटर भी कर सकते हैं, कुछ और रीड भी कर सकते हैं उसके बाद। इसे क्या बोला जाता है? रीड और राइट। और रीड मतलब क्या है? यहाँ पे सिर्फ एक बार आप रीड करेंगे और बार बार उसे सिर्फ, सॉरी, एक बार राइट कर देंगे तो उसके बाद आप उसे चेंज नहीं कर सकते हैं, उसके बाद आप सिर्फ उसमें से रीड कर सकते हैं। समझे नहीं समझे? समझना तो चाहिए था। ओके, अगला क्वेश्चन, अगला option, option B, DVD R can be written only once. Yes, इसे सिर्फ एक बार लिखा जा सकता है। Okay, DVD R W can be written to many times, ये, ये भी करेक्ट है क्योंकि रीड राइट है, बहुत बार इसे आप लिख सकते हैं। Okay, both DVD R and DVD R W can be written only once. तो ये जो रीड राइट है इसे आप बार बार लिख सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, तो क्या क्या बनेगा आंसर आपके? बी और शायद सी दोनों करेक्ट है, तो बी और सी दोनों करेक्ट है। Option B is correct, option 2 is correct. समझे नहीं समझे? 88 लाइक्स हो चुके हैं और 12 लाइक्स की जरूरत है, और 12 लाइक्स तो हमारी सेंचुरी हो जाएगी। ठीक है, फिर हम स्टॉप कर देंगे यहीं पे, ये सेशन फिर रुक जाएगा। तो ऑप्शन बी और सी यहाँ पे करेक्ट है। चलो इसका बताओ भाई, विच ऑफ द फॉलोइंग, हाँ आंसर है, हाँ बोनस है ये, ठीक है।
बोनस।
Which of the following broad function of an operating system in computer science, computer, okay, computer में ऑपरेटिंग सिस्टम के फंक्शंस क्या क्या, ब्रॉड फंक्शंस बताने हैं आपको। चलो, सो गए, दोपहर हो गई, खाना हो गया आपका, जेवण झालं का? हेलो, जेवण झालं का? सर उड़िया में बताइए कैसे पूछते हैं,
वो रील बहुत वायरल हुआ था ना सर, जेवण झाला का।
कौन सा? जेवण झालं का? हाँ हाँ।
ओ,
<laughs> सारों का आंसर प्रीति जी बोल रही है नहीं हुआ है, ठीक है, हमारा भी नहीं हुआ है, सुबह से लगे हुए हैं, हमारा भी नहीं हुआ है। तो फर्स्ट ऑप्शन है handling of files and folders. तो फाइल्स और फोल्डर्स हैंडल करना किसका काम है? ऑपरेटिंग सिस्टम का है, करेक्ट है, ठीक है। उसके बाद converting from high level language to low level language, ये किसका काम है, ये आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में बताएंगे। इसके लिए हम तीन सॉफ्टवेयर्स यूज करते हैं, ठीक है, उन तीनों सॉफ्टवेयर्स के आप नाम बताएंगे कमेंट सेक्शन में, और तीनों के काम क्या क्या है, मतलब कौन सा कैसे कन्वर्ट करता है ये बताना है, ठीक है। तीन हमारे पास ऐसे सॉफ्टवेयर्स होते हैं जो कि हमारी प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस जो है, अलग-अलग टाइप की कंप्यूटर लैंग्वेजेस है, इनको कन्वर्ट कराने के लिए हम यूज करते हैं, ठीक है। तो वो तीनों ही सॉफ्टवेयर्स आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताएंगे। चलो अगला, interfacing between the user and hardware. तो यूजर और हार्डवेयर इन दोनों के बीच में इंटरफेस का काम करता है ऑपरेटिंग सिस्टम, क्योंकि आप सभी को पता है कि हमारी लैंग्वेज हार्डवेयर को नहीं समझ आती है और हार्डवेयर की जो लैंग्वेज है जैसे कि बाइनरी लैंग्वेज है वो हमें नहीं समझ आती है। तो इसके लिए हमने क्या रखा है, एक इंटरफेस रखा है दोनों के बीच में, कंप्यूटर हार्डवेयर और यूजर्स के बीच में एक सॉफ्टवेयर होता है जिसका नाम है ऑपरेटिंग सिस्टम, जो सारे कामों को ऑपरेट करता है, इंटरफेस होता है दोनों के बीच में, राइट। तो ये दोनों का काम करता है, दोनों के बीच में इंटरफेस होता है, ये भी करेक्ट है। ए और सी करेक्ट है। डी के बारे में अगर बात करें तो helping to run application software, जैसे कि हमारे यूजर सॉफ्टवेयर्स हैं, यूजर एप्लीकेशंस हैं, कंपाइलर, इंटरप्रेटर, असेंबलर, इनका काम बताइए कौन सा किस लैंग्वेज से किस लैंग्वेज में कन्वर्ट कराता है, और कंपाइलर इंटरप्रेटर में फर्क क्या है ये भी बताइए, ठीक है। तो सारों को ही पता चल जाएगा, सारे ही फिर जो है आपको धन्यवाद देंगे, ठीक है। तो थर्ड है helping to run the application software. जैसे कि आपको पता है एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर, जैसे कि हमारा IFAS का ऐप है या फिर दूसरा कोई ऐप है, जैसे आपका मान लेते हैं आ, कौन सा ऐप है आपका, कैलकुलेटर आपने जो दूसरा वाला डाउनलोड कर रखा होता है, ठीक है, सारों को पता है। तो जैसे कि कोई अदर सॉफ्टवेयर है वो डायरेक्टली आपके हार्डवेयर से कम्युनिकेट नहीं कर पाता है, तो उसके लिए क्या चाहिए, ऑपरेटिंग सिस्टम चाहिए। ऑपरेटिंग सिस्टम क्या करता है, एज ए इंटरफेस वर्क करता है। जो आप दूसरे सॉफ्टवेयर डाउनलोड करते हैं ना, फ्रीवेयर हो चाहे आपके ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर हो, और इनके बीच और आपके हार्डवेयर के बीच, इन दोनों के बीच में कम्युनिकेशन कराने का काम इस ऑपरेटिंग सिस्टम का काम होता है, helping to run the एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर यानी कि एक इन्वायरमेंट प्रोवाइड करा देता है जिसमें कि आपके एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर वर्क कर सके। ठीक है वर्षा जी, आपने अभी तक कंपाइलर, इंटरप्रेटर और असेंबलर का काम नहीं बताया है। ठीक है, तो मैं बताता हूं। तो कंपाइलर क्या करता है? कंपाइलर क्या करता है? हाई लेवल लैंग्वेजेस का कोड बाइनरी लैंग्वेज में कन्वर्ट कराता है। अब आप पूछोगे sir high level language code क्या है और बाइनरी लैंग्वेज कोड क्या है? तो हाई लेवल लैंग्वेज कोड मतलब जैसे कि जावा, पाइथन, सी, सी प्लस प्लस हो गया, इनका कोड लो लेवल लैंग्वेज में कन्वर्ट कराने का काम किसका होता है? कंपाइलर का होता है। ठीक है, तो कंपाइलर यहां पे लिख रहा हूं मैं, compiler high level language to binary language. लेकिन यहां पे एक चीज है जो आपको बहुत ज्यादा जरूरी है जानना, कंपाइलर और इंटरप्रेटर के बारे में। तो कंपाइलर क्या करता है? पूरा का पूरा प्रोग्राम एक साथ ही बाइनरी लैंग्वेज में कन्वर्ट करा देता है। इंटरप्रेटर दूसरा होता है इंटरप्रेटर, ये जो है line by line, line by line convert कराता है हाई लेवल लैंग्वेज से बाइनरी कोड में। और तीसरा होता है असेंबलर। असेंबलर क्या करता है? असेंबली लैंग्वेज कोड को, असेंबली लैंग्वेज कोड को बाइनरी कोड में या मशीन कोड में कन्वर्ट कराता है। ठीक है, अगले क्वेश्चन पे जेवण झालं का? अगले क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। चलिए, इसका ये लास्ट क्वेश्चन रहेगा, काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। ईमेल के बारे में हर बार आपको क्वेश्चन पूछा जाता है। खाली दर्शवल्याप्रमाणे फील्ड सह ए पासून बी, सी, डी, ई आणि एफ वर ईमेल संदेश पाठवला गेला आहे। एक पासून, सॉरी ए पासून, ठीक है, यहाँ पे मराठी मत रीड कीजिए, यहाँ पे इंग्लिश रीड कीजिए। फ्रॉम ए, ए से आपने सेंड किया है, किसने सेंड किया है यहाँ पे? ए ने। किसको सेंड किया है? बी को। सी सी में कौन है? सी और डी है। और बी सी सी में कौन है? यहाँ पे ई और एफ है। ठीक है, टेंशन नको रे, किसको टेंशन आ रहा है भाई जी? इसका आंसर करो। ये नहीं आता है क्या? किसी का आंसर नहीं आ रहा है, या हम लेट चल रहे हैं? बंटी का इंटरनेट स्लो है शायद।
चलिए आई थिंक, uh, एक, uh, इसको मैंने एक समझाया था कि किस तरीके से आप टू सी सी बी सी सी को जान सकते हैं। इसका एक मैंने निमोनिक्स बताया था, किसी को याद है? किसी को याद है रेस्टोरेंट एंड बार वाला? रेस्टोरेंट एंड बार वाला किसी को याद है? वर्षा जो भी यहाँ पे क्लासेस देखे हैं, काजल, याद है आपको रेस्टोरेंट एंड बार वाला मैंने बताया था? जैसे ये एक रेस्टोरेंट है, अब ये क्या है? ये रेस्ट्रो भी है, रेस्ट्रो प्लस बार, ओके।
अब देखो रेस्टोरेंट प्लस बार है। अब देखो ये ये ट्रिक के जरिए आपको पूरा आज के बाद आपको कभी भूलोगे नहीं फ्रॉम सीसी बीसीसी क्या होता है। ओके, सीसी का फुल फॉर्म क्या है? Carbon copy. बीसीसी का फुल फॉर्म क्या है? ब्लाइंड कार्बन कॉपी। ये तो याद रखो। सीसी का मतलब फुल फॉर्म क्या है? Carbon copy. सीसी का फुल फॉर्म क्या है? Carbon copy. ओके, और बीसीसी का मतलब क्या है? बीसीसीसी का मतलब क्या है? Blind carbon copy, blind carbon copy. ये पहला चीज तो आपको ये फुल फॉर्म इसका याद रखना है। अब आते हैं हमारे कहानी में, अब आते हैं हमारे कहानी में आते हैं। ओके, कहानी क्या है? कहानी क्या है? कहानी ये है कि आप गए थे एक रेस्टोरेंट में खाने के लिए, बट वो रेस्टोरेंट कम बार था, रेस्टोरेंट भी था बार भी था। तो यहाँ पे बहुत सारे, यहाँ पे बहुत सारे टेबल पड़े हुए थे, टेबल थे यहाँ पे, तो ये टेबल थे यहाँ पे। फिर उसके बाद आप अगर रेस्टोरेंट में जाते हो तो बार का एक काउंटर होता है, यहाँ पे उनके लिए एक स्पेसिफिक, स्पेसिफिक रूम्स होते हैं, स्पेसिफिक रूम्स होते हैं, यहाँ पे वो बैठे रहते हैं, यहाँ पे वो बैठे रहते हैं। अब नेक्स्ट सवाल आता है इसके अंदर कौन होता है। अब देखो यहां पे जो इंसान होते हैं वो ब्लाइंड कार्बन कॉपी होते हैं। ओके, ब्लाइंड कार्बन कॉपी होते हैं जो कि अगर कहीं पे गलती हुआ तो सर बताना। ओके, ब्लाइंड कार्बन कॉपी होते हैं जो कि सबको देख पाएंगे।
हाँ हाँ।
कैसे देख पाएंगे? अगर मान लो ये यहां से निकल के जा रहे हैं, ऑब्वियसली बात है रास्ता एक ही है, रास्ता एक है, यहां से यहां से एंटर करेंगे। अब ये जब यहां से निकल के जाएंगे तो ये सबको देखेंगे, इनको भी देखेंगे, कहां से मैसेज आ रहा है उसको भी देखेंगे, किसके पास मैसेज जा रहा है इसको भी देखेंगे, टू से फ्रॉम सबको देखेंगे। ये होते हैं आपके blind carbon copy, blind carbon copy होते हैं। समझ आया? यहां तक सबको समझ आया? यहां तक सबको आया? तो याद रखो ब्लाइंड कार्बन कॉपी जो होते हैं, बीसीसी जो होते हैं, वो बार काउंटर के अंदर बैठे रहते हैं। ओके, वो सबको देख पा रहे हैं, वो फ्रॉम सीसी वालों को भी देख पा रहे हैं और टू वालों को भी देख पा रहे हैं। अब यहां पे जो सीसी वाले होते हैं, यहां पे जो बैठे रहते हैं, जो रेस्टोरेंट सिर्फ गए हैं, अब इस चैम्बर के अंदर वो क्या कर रहे हैं, कौन सा दारू पी रहे हैं, क्या कर रहे हैं, इसको ये देख नहीं पाएंगे। अब ये, ये तो गए ना खाना खाने के लिए, अब यहां पे ये जो बैठे हैं ये तो दारू पी रहे हैं, अब ये थोड़ी ना इनको देखेंगे, अब थोड़ी ना ये जाके यहाँ पे देखेंगे कि ये दारू पी रहे हैं कि क्या कर रहे हैं, समझ रहे हो ना? ये इनको नहीं देखेंगे, बट ये देख सकते हैं क्योंकि ये इधर से जाएंगे, समझ रहे हो नहीं? तो सीसी वाले किसको देखेंगे? सीसी वाले देखेंगे फ्रॉम और टू को देख सकते हैं, फ्रॉम और टू को देख सकते हैं, समझ आया कि नहीं? तो यही क्वेश्चन आपको पूछा है कि आपको बताना इनमें से कौन सा ट्रू है, कौन सा आपको ट्रू है ये बताना है। अब देखो यहां पे लिखा है F does not know that C was send the message. क्या एफ को पता नहीं है कि मैसेज सी को सी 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 को गया है? गलत ना, पता तो है ना, पता है, क्योंकि सीसी जो है, जो सीसी है, बीसीसी जो है, वो सबको देख रहा है, वो कौन क्या खा रहा है, कहां से मैसेज, कौन सा कहां से मैसेज आ रहा है, कौन सा लोग आ रहा है, ये बैठ के देख पा रहा है।
नेक्स्ट example for the CCTV.
फिर उसके बाद C does not know that D was sent the message. अब देखो C does not know, C, C को ये नहीं पता है कि D was sent the message. अब देखो सीसी में जो होते हैं, अब देखो सीसी वाले तो यहाँ पे, अब देखो टेबल यहाँ पे लगा है, यहाँ पे लगा है, यहाँ पे लगा है, यहाँ पे लगा है। जब आप रेस्टोरेंट में खाने जाते हो तो यहाँ पे बैठे रहते हो, तो यहाँ पे भी तो इस लोग, इस आदमी को भी देख पाते हो, इस आदमी को भी देख पाते हो, इस आदमी को भी देख पा रहे हो। तो C does not know that D was sent the message, ये भी गलत हो गया, ये भी आपका गलत हो गया, क्योंकि हमें क्वेश्चन पूछना, हमको बताना है सही क्या होगा। E does not know that F was sent the message, E को ये नहीं पता, क्या ई को पता नहीं कि एफ को मैसेज सेंड हुआ है? बीसीसी वाले जो होते हैं ना, अब देखो इनका एक सेपरेट चैम्बर बना है, इनका एक सेपरेट चैम्बर बना है। अब ये यहाँ पे दारू पी रहा है, अब ये यहाँ पे दारू पी रहा है, ये यहाँ पे दारू पी रहा है। अब ये क्या दारू पी रहा है इसको नहीं पता, अब ये कौन सा दारू पी रहा है इसको नहीं पता है, अब ये कौन सा दारू पी रहा है इसको नहीं पता, क्योंकि इनके लिए सेपरेट चैम्बर बना है। अब देखो बीसीसी वाले जो होते हैं ना वो एक दूसरे को नहीं देख सकते, बीसीसी वाले जो होते हैं एक दूसरे को नहीं देख सकते। तो E does not know that F was sent the message, तो ये बिल्कुल सही है। तो option number C is the right answer for this question. Is it clear to all of you? ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ईमेल से क्वेश्चन आता है, UGC NET में तो बहुत पूछा जाता है और सेट में भी पूछा जाएगा। क्या इस, इस कहानी से, इस स्टोरी से क्या आपको इसके बारे में पूरा का पूरा क्लियर हुआ? हाँ या ना, मुझे जल्दी से कमेंट करके बताइए। खूब चांद, ओके, समझ आया सभी को? समझ आया ना? ये रेस्टोरेंट और बार वाला एग्जांपल से कभी मत भूलना। रेस्टोरेंट में जब जाते हो तो आप सीसी वाले जो होते हैं सबको देख पाते हैं, बट बीसीसी वालों का अलग अलग चैम्बर बना रहता है। अब कौन से कौन से चैम्बर में कौन सा क्या, कौन दारू पी रहा है, क्या कर रहा है, कुछ पता नहीं है। समझ आया? चलिए, तो ये था हमारा देसी नुस्खा। मैं तो कंप्यूटर साइंस से बिलोंग नहीं करता हूं, ओके, ये मेरा देसी नुस्खा था। अब देसी एग्जाम्पल के जरिए मैं आपको एक्सप्लेन कर दिया। चलिए, तो सो और आगे कंटिन्यू करना है कि सेशन को एंड अप करें? जल्दी से बताइए, आपके ऊपर डिपेंड करता है कि अगर आपको और सेशन चाहिए तो हम रेडी हैं, हम तो पूरा मोटिवेशन के साथ पढ़ाने के लिए पूरा तैयार है।
हाँ,
अगर आपको शाम क्या सर रात भर भी पढ़ा देंगे, कोई टेंशन नहीं, बस हमें हमारा खाने का यहाँ पे प्रबंध हो जाएगा।
शाम तक पढ़ा देंगे। यस टाइम, हाँ हाँ,
अगर खाने का प्रबंध हो जाएगा तो यहीं खाते खाते हम पढ़ा देंगे।
खाते खाते पढ़ेंगे।
क्लियर है सभी को?
दस लाइक्स कम रह गए सर।
बस दस लाइक कम हो गया है,
लेकिन 70 नहीं देख पाया मैंने कंकरेंट भी।
कंकरेंट व्यूअर्स हम सत्तर नहीं देख पाए, दस, यस,
लाइक्स तो देख सकते हैं।
लाइक्स भी तो 100 सेंचुरी नहीं पूरा ना।
हाँ, वो तो वही बोल रहा हूँ कि
सोच रहे जाने से पहले 100 आपका हमारा कम से कम लाइक तो हो जाए।
चलिए कंटिन्यू कब बोल रहे हैं सर, कंटिन्यू कर दिया जाए?
कंटिन्यू कर दिया जाए।
नहीं नहीं नहीं, जाइए खाने के लिए जाइए, थोड़ा सा
खाओ खाओ सब।
हाँ।
एनर्जी भी चाहिए। ओके, और मॉक टेस्ट देना है आप सबको, मॉक टेस्ट भी लगाने हैं, खाना खाना है, अच्छे से एनर्जी बनाए रखिए एंड मॉक टेस्ट जरूर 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 देना और जरूर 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 आप अपना मॉक टेस्ट को शेयर करें हमारे साथ कि कितना आप स्कोर कर रहे हो।
मॉक टेस्ट भी तो लगाने हैं ना सर, जरूर जरूर से देना। Yes yes
रेस्पेक्टिव टेलीग्राम ग्रुप बना हुआ है हमारा,
yes yes
हाँ,
राइट? तो रेस्पेक्टिव टेलीग्राम ग्रुप में आपका जितना भी स्कोर आ रहा है PAPER1 के टेलीग्राम ग्रुप में शेयर कीजिए। ओके,
और कोई दिक्कत होती हो तो वो भी पूछ सकते हैं कि सर ये क्वेश्चन नहीं बन रहा है, ये भी पूछिए, ठीक है।
paper yes yes sure sure.
Thank you, thank you so much for joining.
देखिए और, और भी कुछ क्वेश्चंस बचे हुए हैं, ये आपके लिए होमवर्क क्वेश्चंस मैं यहाँ पे बता देता हूँ। ये होमवर्क क्वेश्चन है, ये होमवर्क क्वेश्चन आपको सॉल्व करना है। ये पीडीएफ आपको मिल जाएगा, पीडीएफ अभी अपलोडेड हो रहे हैं ऐप में। ओके, अभी ऐप में अपलोडेड हो रहे हैं, आप जा सकते हैं वहां पे, आप हमारा पीडीएफ को वहां से डाउनलोड करके जितने भी पहले के लेक्चर्स हो चुके हैं सारे के सारे लेक्चर्स को आप देख सकते हो। यूनिट ऑफ स्टोरेज निमोनिक्स बता दीजिए, स्टोरेज का निमोनिक, यूनिट्स ऑफ स्टोरेज क्या है? केबी एमबी जीबी वो वाला बात कर रहे हैं आप प्रीति? प्रीति आप किसका बात कर रहे हैं? केबी एमबी जीबी उसका बात कर रहे हैं?
इस पे हम ना एक शॉर्ट वीडियो बना के डाल देते हैं।
हाँ, सेवेंटी, सेवेंटी के नहीं, से-, सेवेंटी कंकरेंट व्यूअर्स के लिए नंगे पर मंदिर जाना पड़ेगा। यस, आपके लिए चंदन सर जाएँगे,
अरे हम जाएँगे ना, आप पहले सेवेंटी प्लस तो लाओ,
चंदन सर जलूल जलूल जाएँगे।
एकदम जाएँगे।
अब ऐसा नहीं कि नजदीक वाला मंदिर मत जाना सर,
अरे मेरा I F S का बगल में मंदिर है ना गणेश जी के।
नहीं नहीं नहीं, वो, वो थोड़ी ना होगा, आपको नंगे पांव दस किलोमीटर जाना पड़ेगा।
अरे सर तो ये लोग चाहते नहीं कि मैं दूर जाऊँ ना, इसीलिए तो सेवेंटी प्लस नहीं पुकारे।
याद रखो ये है निमोनिक्स। अब निमोनिक्स क्या है? बीबी, ओके, बीबी के मैनेजमेंट पे जेड वाई, बस इतना याद रखो। बीबी के, बीबी के मैनेजमेंट पे जेड वाई, बी पर byte, B sorry bits, bytes,
Bits पहला बीट
Byte K B M B
kilobytes, megabytes, gigabyte, terabyte, petabyte, hexabyte, zettabyte, yottabyte.
byte exabyte zettabyte yotta
हो गया खत्म आपका।
और एक, एक और ऐड कर दीजिए सर। पिछली बार एक, एक और क्वेश्चन आया था निब्बल के बारे में, तो यहाँ पे एक एन भी ऐड कर दो, एन बी एन, ठीक है, B N B, sorry B N B के मैनेजमेंट पे जेड वाई।
ये B N B, B N B
तो क्या है एन? एन है निब्बल, ये भूलना नहीं है क्योंकि लास्ट टाइम इसके ऊपर क्वेश्चन आया था, जो कि चार बीट का होता है। चार बीट का जो ग्रुप होता है उसको हम एक निब्बल बोलते हैं, ठीक है। Thank you so much Dar sir, Chandan sir, Saurabh sir, ठीक है
हाँ सौरभ सर को थैंक यू तो आप बोलना जब वो नंगे पांव दस किलोमीटर दूर से आपके लिए मन्नत मांग के आए।
सर। चंदन सर जाने वाले हैं ना, हाँ।
अरे हम तो रेडी है ना, दिल दिल्ली नहीं खुश किए ये लोग।
मैं, मैं वीडियो बनाऊंगा आपके लिए,
छह, छह लाइक्स बचे हैं, चंदन सर का वीडियो भी बनाएँगे हम, ठीक है चंदन
वीडियो भी बनाएंगे चंदन सर,
हम कैसे नंगे पैर जाएँगे ना, एक बार आप लोग सेवेंटी प्लस तो लाओ, देखो जाते हैं।
सर, हाँ अगर छह लाइक्स और आ गए तो चंदन सर, हाँ हाँ
नहीं लाइक्स पे नहीं जाऊँगा मैं, हंड्रेड लाइक्स पे नहीं जाने वाला। मैंने बोला था सेवेंटी कंकरेंट व्यूअर चाहिए हमें, देखिए
अच्छा
वो भी, वो भी आ जाएँगे सर, वो भी।
वो तो उन्होंने पूरे नहीं किए। अब ये हंड्रेड लाइक्स पे क्या करेंगे, यहाँ से उतर के IFAS के सामने वाला गणेश जी के मंदिर में जाएंगे नंगे पैर।
ठीक है, चलिए तो आज के लिए यहीं पे रुकते हैं।
<laughs> फिर कल से श्री गणेश
कार्यक्रम
हाँ
करेंगे।
हमारा कार्यक्रम यहीं पे समाप्त करते हैं। ओके, ये धारावाहिक चलते रहेगा, कल भी
देखिए,
यस यस टिल
चलेगा। तो आज का सेशन हम यहीं पे वाइंड अप करते हैं। Thank you very much everyone. इसी तरीके से पढ़ते रहिए, मेहनत करते रहिए, मोटिवेटेड रहिए, फोकस रहिए। एंड डेफिनेटली 6 तारीख को बहुत ही एक बड़ा धमाका, जहां पे हम प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस पूरा का पूरा महाराष्ट्र सेट के करेंगे, उसको तो जरूर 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 देखना। ओके,
यस गाइस,
ठीक है,
और वहां पे मेरे को पता है सर 100 सीसी तो जाएगा ही जाएगा, 100 बच्चे हमारे साथ जुड़ेंगे, बस 200-300 के 1000 जुड़ेंगे सर, आपके लिए 1000 आ जाएंगे बच्चे, 1000 बच्चे आएंगे।
सौ नहीं उस, अरे सर उसमें तो दो सौ चाहिए। <laughs> हाँ ऑब्वियसली।
एंड डेफिनेटली वो पीवाईक्यूज को महाराष्ट्र सेट का पीवाईक्यूज जरूर देखेंगे।
देखो देखो ये काजल जी क्या बोल रही है, कोई नहीं सर कल सिक्सटी नाइन मतलब सेवेंटी का टारगेट मेरा पूरा नहीं करेंगे।
हाँ, देखिए
कल भी एक एल एस लेके आएंगे, सिक्सटी नाइन ही चाहिए। अरे हमें सेवेंटी चाहिए, <laughs> हमें सिक्सटी नाइन नहीं।
ठीक है,
यस, सेवेंटी, सेवेंटी ले आओ, 70 ले आओ। और चंदन सर आपके लिए नंगे पांव 10 किलोमीटर दूर नंगे पांव जाने वाले हैं।
ऑब्वियसली।
ठीक आहे। तो या जेवायला, तो आम्ही आता रेस्टॉरंटमध्ये जाऊन जेवणार आहोत, जे की सिद्धार्थ सरनं सांगितलं होतं त्या रेस्टॉरंटमध्ये जाऊन जेवणार आहोत आम्ही।
<laughs>
ठीक आहे, thank you sir.
Okay guys, love you to all, see you tomorrow at the same time.
yes,
मिलते हैं
कल मिलते हैं, तब तक के लिए happy learning with IFAS।
IFAS। As well mock test जरूर लगाया सबके सब, कोई किसी किन्हीं को नहीं छोड़ने है मॉक टेस्ट लगाना। हो गया सर, दिन जवाब कर लिए।